मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। आप सभी को वर्ष 2024 की ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ। माता रानी आप सब पर मेहर करे, आप बेहतर इंसान बने, बेहतर छात्र बने और आप अपने लक्ष्य की ओर बहुत मेहनत से काम करते रहे। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आप सबकी रिक्वेस्ट पर average चैप्टर शूट किया है और ये जो क्लास है, आप इस average क्लास को तीन भागों में पढ़ रहे होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने पूरे average चैप्टर को लगभग 16 टाइप में बांटकर पढ़ाया है। मेरे दोस्तों, आज से कई साल पहले मैंने परसेंटेज चैप्टर यूट्यूब पर डाला था, जिसके सारे चैनलों में मिलाकर लगभग लगभग 12 करोड़ से ज़्यादा व्यू आ चुके हैं। मेरे ही खुद के चैनल पे मेरे बच्चों करोड़ों व्यू आ चुके हैं उस परसेंटेज वीडियो के। मेरे प्यारे बच्चों, मेरा ऐसा मानना रहा है कि अरिथमेटिक में बच्चे जब एसएससी की तैयारी करना शुरू करें, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना शुरू करें, तो उनके पास एक बेसिक आइडिया होना चाहिए कि पेपर में सवाल कैसे आते हैं, उन सवालों को कैसे टैकल करना है, पढ़ना कैसे है, किस तरीके से स्मार्ट अप्रोच से हमें तैयारी करनी है। मेरे प्यारे बच्चों, जब मैंने ये average चैप्टर आपके लिए तैयार किया है तो इस बात में इस बात को विशेष रूप से ध्यान रखा है कि अगर मैथ में 100 नंबर हर एक बच्चे को लाने हैं तो हम उन बच्चों की तैयारी करा रहे हैं जिनके इस समय 30 नंबर, 20 नंबर, 40 नंबर, 50 नंबर आते हैं। तो जिन बच्चों के 20-30% नंबर रहते हैं उनको 100% पे कैसे लाया जाए, इस बात को ध्यान में रखते हुए ये चैप्टर तैयार किया है आपके लिए। इसको तीन भागों में किया है। पहला भाग आज सोमवार को 1 जनवरी 2024 को मैं आप सबके साथ लेके आ रहा हूं। अगला भाग आने वाले तीन दिन में, उससे अगला भाग आने वाले अगले तीन दिन में। मेरे प्यारे बच्चों, मैं चाहूंगा कि जब आप इस वीडियो को देखें तो आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो कितनी देर आपने देखा वो कमेंट में टाइम नोट जरूर डालें। साथ में आप ये भी बताएं कि आपका फीडबैक क्या है इस वीडियो के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, मेरा पढ़ाने का तरीका ठीक लगा हो, तो आप मुझे सलाह दें, सुझाव दें या आदेश दें कि आपके लिए मैं अगला कौन सा चैप्टर ऐसा ही तैयार करके दूं ताकि आप बच्चों की मेहनत को और बेहतरीन रंगों में लाया जा सके और बेहतरीन रूप में लाया जा सके और आपके सिलेक्शन की जो संभावना है उसको शत प्रतिशत किया जा सके। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं ये उम्मीद करूंगा कि आप अपने फीडबैक हमें लगातार कमेंट के थ्रू बताते रहें। आप किन चैप्टरों का चाहते हैं कि हम इसी तरीके से विश्लेषण आपके साथ करें और आपको पूरा चैप्टर कॉन्सेप्चुअली समझाएं। मैंने बिल्कुल ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक एक एक चीज आपको समझाने की कोशिश की है बेसिक तरीके से। और मैं ये मानता हूं कि मेरी और आपकी मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी और माता रानी आप सबको आपका सिलेक्शन दिलाएगी। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने इसको लगभग 16 टाइप में पूरे चैप्टर को बांटा है और पहले जो टाइप है उस तरीके से इसी सीक्वेंस में आपको टाइप वाइज क्वेश्चन मिलेंगे, बिल्कुल लेवल वाइज, टाइप वाइज, बिल्कुल लेटेस्ट और अपडेटेड क्वेश्चन आपको यहाँ मिलेंगे। और आप देखेंगे कि उन लेटेस्ट और अपडेटेड क्वेश्चन को किस तरह सोल्व करना है। मैंने कहीं पर भी ऐसा काम नहीं किया कि डाटा की कैलकुलेशन को आसान किया या मुश्किल किया, नहीं, जो एग्जाम का लेवल है, जो एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं, उन्हीं क्वेश्चन को डायरेक्ट आपके साथ फेस टू फेस कराया। तो मेरे प्यारे बच्चों, आइए अब हम average पढ़ना स्टार्ट करते हैं और आप सभी को दोबारा से 2024 की नए साल की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। और मैं आपके फीडबैक के इंतजार में हूं। आप अपना टाइमिंग जरूर लिखें और जो बच्चा आखिरी तक इन सारी वीडियोस को देखे वो अगर अपना फोन नंबर भी दे तो कमेंट में जरूर छोड़ें, ताकि हम ये समझ पाएं उससे बात करके कि हमें बच्चों के लिए आगे और किस रूप में काम करना है और किस चैप्टर पर काम करना है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, औसतन आपने बार बार शब्द सुना होगा, औसतन चाल क्या है, औसतन धन कितना है, औसतन प्राइस क्या है। तो ये औसत है क्या, इसके बारे में समझते हैं। मेरे बच्चे, मान लीजिए दो भाई हैं, एक भाई के पास है बीस रुपया और एक भाई के पास है तीस रुपए। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि यार तुम दोनों के पास औसतन कितना पैसा है, यानी on on average how much amount you both have, औसतन कितना पैसा है, यानी average कितना मनी है आपके पास। तो औसतन का मतलब होता है एक ऐसा अमाउंट जो दोनों को बराबर बराबर बताया, बांटा जा सके, बनाया जा सके। तो आप जानते हैं कि औसत निकालने का जो तरीका होता है वो ये रहता है कि भाई जितनी भी ऑब्जर्वेशन है उन सारी ऑब्जर्वेशन का जोड़ कर लेना है और जितनी भी ऑब्जर्वेशन है उनका नंबर नीचे लिख देना है, यानी आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या, ये निकालता है मेरे प्यारे बच्चों औसत। ये मेरा फार्मूला है। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों मुझे बीस और तीस का औसत निकालना है तो मैं करूंगा बीस जमा तीस, भाई दो आंकड़े तो बीस और तीस को जोड़ लो और दो से मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों में भाग दे दूंगा। बीस और तीस का जोड़ पचास, पचास को दो से भाग दूंगा, उत्तर आएगा पच्चीस। तो मेरे प्यारे बच्चों ये पच्चीस क्या है? ये पच्चीस एक ऐसी वैल्यू है, ये पच्चीस एक ऐसी वैल्यू है जो दोनों में बराबर बराबर बांटी जा सकती है। औसत में खूबी यही होती है कि जिसके पास ज्यादा होता है उससे कुछ ले लेते हैं, कितना लिया पांच, और जिसके पास कम है उसे कुछ दे देते हैं, कितना दिया पांच। यानी औसत क्या करता है, चीजों को बराबर बराबर बांट देता है। जिसके पास ज्यादा उसे कुछ ले लो ताकि उसे नीचे लाया जा सके, और जिसके पास कुछ कम है उसे दे दो ताकि उसे बराबर उठाया जा सके, और फिर चीजों को बराबर बराबर बांट दिया जाए। जैसे हम कहते हैं कि देश में कमाई का औसतन वितरण होना चाहिए। औसतन वितरण होना चाहिए मतलब जिन लोगों के पास ज्यादा पैसा उससे कुछ ले लो और जिन पास कम है उनको कुछ दे दो ताकि बराबर आ जाए सभी जनता। तो ये औसतन का बेसिक कॉन्सेप्ट है। और मेरे भाई विश्वास मानिए आपका average चैप्टर खत्म है इस कॉन्सेप्ट में। अब तो बस सवालों की प्रैक्टिस है। आइए मेरे दोस्त, अगर मैं आपसे चर्चा करूं कि भाई मुझे टाइप वन बाद में पहले बेसिक समझाता हूं कि भाई बीस और तीस का औसत निकाल के बताइए, बीस और तीस का औसत निकाल के बताइए दो आंकड़ों का। तो आप कहेंगे कि सर औसत निकालना है तो आंकड़ों का जोड़ बटे आंकड़ों की संख्या। हाँ बिल्कुल ठीक है, वो तो पढ़े लिखों वाला तरीका और मुझे बताना अनपढ़ों वाला तरीका। अब उस पर चर्चा करते हैं। तो मेरे बच्चे कोई भी नंबर हो, आप अपनी मर्जी से कोई भी औसत मान लीजिए जो आपका मन कर रहा है। बीस और तीस के बीच के औसत निकालना तो कोई भी औसत मान लीजिए। आपको ये पता है कि वैसे औसतन अगर छोटी बुद्धि भी लगाएं तो बीस और तीस के बीच में ही होगी। हम मान लेते हैं तीस है औसत, पच्चीस है औसत, बाईस है औसत, तेईस है औसत, कुछ भी मान लीजिए जो आपका मन कर रहा है। मान लीजिए मैंने मान लिया तेईस है औसत, तो बस तेईस हमने माना है, दे नहीं रखा औसत, हमने माना है, ये माना है। मेरे बेटे एक से दो सवाल में टाइम लगेगा, उसके बाद average का जीवन में कोई सवाल गलत नहीं करोगे। मान लिया औसत तेईस है, तो भाई अगर औसत तेईस है अगर औसत तेईस है तो तेईस से ही कितना कम है? तीन। और ये मेरे बच्चे तेईस से कितना ज्यादा है? सात। अब सर औसत एक ऐसा वर्ड होता है जो बराबर करता है। अगर हम इससे सात उधार ले रहे हैं तो इसे तीन उधार दे रहे हैं, जबकि औसत कहता है कि जितना अमीरों से ले रहे हो ना, अगर सौ रुपए अमीरों से लिया है तो वो सौ रुपए का सौ रुपए गरीबों में बांट दो। यहां तो सात रुपए लिया और गरीबों में तीन ही बांटा, मतलब गड़बड़ कर रहे हैं। तो मतलब कितने की गड़बड़ अभी भी रह रही है सर? चार रुपए की गड़बड़ रह रही है। तो इसका मतलब ये चार रुपए कितने लोगों में बांटना था? एक और एक दो लोगों में। तो यानी औसत में दो का इंक्रीज हो गया। औसत में मेरे बच्चे दो का इंक्रीज हो गया, तो तेईस और दो पच्चीस, नया औसत हो गया पच्चीस। घबराना नहीं है, एक बार पढ़ेंगे जीवन भर average से मुक्ति, फिर नहीं पढ़ना। आप कहें जी समझ नहीं आया, आओ समझते हैं। मेरे भाई मैं कह रहा हूं कुछ और मान लेते हैं औसत, जो आपका मन करे। आप कह रहे हैं जी मैं तो तीस मानना चाहता हूं, आप तीस मान लीजिए। अगर मैं तीस औसत मानता हूं, ध्यान देना ये है नहीं, माना है, माना है तो भाई तीस से कितना कम है? दस, और ये तीस से कितना कम या ज्यादा? जीरो। जबकि औसत का मतलब है कि भाई गरीब को अगर हम दस दे रहे हैं तो अमीर से दस लेने भी थे, लेकिन यहां तो जीरो ही लिया। औसतन मतलब बड़े वाले से कुछ ले लो, छोटे वाले को दे दो ताकि बराबर आ जाए। यहां गड़बड़ हो रही है, यानी कितने की गड़बड़, हाँ कितने की गड़बड़ हो रही है भाई अभी भी? माइनस दस की। तो माइनस दस की गड़बड़ कितनों पे है? दो पे, क्योंकि दो आंकड़े हैं। तो औसतन में कितने की कमी करनी होगी? पांच की। यानी जो आपने माना उस हिसाब से औसत में पांच की कमी करो मेरे बच्चों, नया औसत पच्चीस होगा। ये मेरे प्यारे बच्चों आपका आंसर होगा। कतई नहीं घबराना और हमसे सीखना, जबरदस्त सिखा दूंगा। आप कहें जी हम औसत बीस और तीस दो आंकड़े, मुझे इनका औसत निकालना है, मैं तो बीस मानूंगा औसत, तो मेरे भाई आप बीस मान लो। तो ये बताइए कितना कम या ज्यादा? जीरो। ये कितना है? दस। तो अभी भी कितना ज्यादा बन रहा है मेरे बच्चे? दस ज्यादा। दस ज्यादा कितनों पे बन रहा है जी? दो पे। तो औसत में कितना वृद्धि? पांच। यानी नया औसत मेरे बच्चे बीस और पांच पच्चीस, नया औसत बीस और पांच पच्चीस हो गया। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत। यानी आप कुछ भी मानेंगे ना तो आपका औसत नहीं बदलेगा, औसत वही रहेगा। एक बात और ध्यान दीजिए, आप कुछ भी ले लीजिए, आप कहें जी मैं तो तूफान मचाऊंगा और मैं तो चालीस लूंगा, तो बेटे अनपढ़ वाला तरीका क्या होता है, वो हर जगह का यूनिवर्सल होता है, है ना। आओ तो चालीस से कितना कम है भाई? ये बीस कम है। मैंने औसत ले लिया चालीस, तो चालीस से कितना कम है? बीस। ये चालीस से कितना कम है? दस। सर इस हिसाब से तो तीस कम आ गया। तीस कम कितनों पे आ गया? एक और एक दो आंकड़ों पे, तो यानी पंद्रह की कमी करनी होगी औसत में। तो भैया चालीस में से पंद्रह घटा दो तो नया औसत आ जाएगा पच्चीस। यानी मेरे प्यारे बच्चों औसत में एक इतनी बेहतरीन खूबी होती है कि औसत में बड़ों वालों से जितना लेते हो ना उतनी ही चीजें छोटे वालों को बांटनी होती है। अगर यहां से जितना लिया और यहां जो दिया वो बराबर नहीं है तो औसत भी गलत निकल रहा है। समझ रहे मेरी बात? अब इसी तर्ज पर मेरे प्यारे बच्चों आपसे मैं लगातार सवालों पर चर्चा करूंगा। तीन चार सवाल मेरे खुद के हैं, उसके बाद सारे के सारे पेपर के क्वेश्चन हैं। आपको एक एक चीज का हैंड रिटन क्लास नोट्स भी इसी वीडियो के नीचे लिंक में मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना, आपको हैंड रिटन क्लास नोट्स लेना है, प्रिंट निकाल लीजिए या उसको ध्यान से समझिए और सीधा सीधा पढ़ना स्टार्ट करिए। बहुत कम समय में आप देखेंगे कि आपका average जीवन भर के लिए जबरदस्त हो जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों अब हम चल रहे हैं टाइप वन पे। टाइप वन क्या कहती है? टाइप वन कहती है कि भैया हमें average ऑफ रो डाटा लेना है।
यानी जो रो बिखरे हुए आंकड़े हैं उनका औसत हम कैसे निकालें, उस पर चर्चा करते हैं। आइए मेरे बच्चे, मैंने कहा कि भाई 20 और 28 का औसत ज्ञात करिए, तो आप क्या करेंगे, अपनी मर्जी से कुछ भी औसत मान लेंगे जो आपका मन कर रहा है। मैं मान लेता हूं 20 और 28 के बीच में कुछ भी जो आपका मन कर रहा है। मैंने मान लिया 24, आप तो कहो 24 तो है ही आंसर, कुछ और मानो, कुछ भी ले लो। मैंने ले लिया 25। तो बेटा ये 25 से कितना कम है, 5, और ये 25 से कितना ज्यादा है, 3। तो अभी भी कितने की गड़बड़ है, माइनस दो की। कितनों पे सुधारनी होगी, 2 पे। तो औसत में कितनी कमी, 1 के। तो 25 में 1 घटाया, नया औसत 24 आ गया, नया औसत 24 आ गया। यानी मेरे प्यारे बच्चों सही मायने में इस आंकड़ों, इन आंकड़ों का औसत 24 होना था। बहुत सुंदर। आइए, क्या था जी, 34 और 56 का औसत ज्ञात करें। मेरे भाई जो तुम्हारा दिल कर रहा है वो औसत मान लो, ये पेपर के सवाल नहीं मेरे सवाल है, ताकि मैं अपना कॉन्सेप्ट समझा दूं। तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों 34 और 56 का मुझे औसत निकालना है, तो मैं अपनी मर्जी से जो मेरा मन करे वो औसत मानूं। मैं 50 मान ले रहा हूं। आपके 50 के पीछे कोई कारण ना, कोई बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन एक छोटा कारण ये कि जब जीरो आखिर में मान लेते हैं तो उससे बड़ा या छोटा निकालना आसान होता है। तो 50 से कितना छोटा, 16, और ये 50 से कितना ज्यादा, 6। तो बाबू कितना छोटा अभी भी 10, क्योंकि ये माइनस सोलह छः, दस छोटा, और 10 छोटा मेरे बेटे कितने पे, एक और एक दो आंकड़ों पे, तो यानी 5 की कमी, यानी नया औसत 45 होगा। हाँ जी, क्या सर हम 34 मान सकते हैं? बिल्कुल, तब भी आंसर ये आएगा। क्या हम 36 मान ना 56 मान सकते हैं? तब भी यही। 36 मानोगे तब भी यही। कुछ भी मानोगे औसत में कभी गलती नहीं आएगी, क्योंकि हम तो पढ़ते ही अनपढ़ वाले तरीके से। हाँ जी, अब आइए 20 28 36 का औसत ज्ञात करें। अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो जो तुम्हारा दिल कर रहा है, जो मन कर रहा है। मैंने मान लिया जी 30 है, 30 से कितना कम है, 10, ये 30 से कितना कम है, 2, ये 30 से कितना ज्यादा, 6। अब देखो 12 कम 6 ज्यादा, तो 10 और 2 12 कम 6 ज्यादा, अभी भी 6 कम है। कितनों पे, 1 2 3 पे, तो यानी औसत में 2 की कमी। 30 में 2 गया, नया औसत 28। मेरे प्यारे बच्चों नया औसत हो गया 28। हाँ जी, बात समझ में आई? जो मैं कह रहा हूं उस तरीके से नहीं, आप कुछ और मान लो, ठीक है जी, 28 मान लो, 25 मान लो, 26 मान लो, 30 मान लो, जो मन करे वो मानो। बताइए जी इनका औसत क्या होगा? 40 48 50 62, जो मन करे मान लो। मेरा मन यार 50 मानने का है, आप कहें क्यों? क्योंकि इससे मेरे को डिफरेंस लेना आसान होगा। तो बेटे ये बताओ 50 से कितना कम, 10, ये कितना कम, 2, ये कितना कम ज्यादा, 0, ये कितना ज्यादा, 12। सर मजा ही नहीं आ गया। देखो 10 और 2 12 कम, 12 ज्यादा मतलब 0, 0 मतलब, मतलब इसके अंदर कोई परिवर्तन नहीं होगा, जो था वही औसत है। यानी जो आपने माना वो तुक्के से बिल्कुल सेट चीज मान ली और वही आपका औसत है। आप कुछ भी मान लो, मेरा मेथड सर्वोपरि रहेगा हर जगह। कुछ भी मान लीजिए वहीं से आपका काम बन जाएगा। क्या मेरी बात समझ पाए? आगे आइए। क्या जी इसका औसत बताइए, जो आपका दिल कर रहा है वो मानिए, घबराना ही नहीं है। आपने देखा 111 है, फिर एक सौ बावन है, तो क्यों ना अगर आपका मन माने तो क्यों ना 130 ले लें। आपको जो ठीक लगे वो करना है, 130 ले लीजिए। आपने कहा ले लो सर, तो 130 से कितना ज्यादा, 8 ज्यादा, ये 130 से कितना ज़्यादा? 22 ज़्यादा। ये 130 से कितना कम? 19 कम। ये 130 से कितना ज़्यादा? 10। देखो यार, ये जीरो वाली जो टर्म नंबर होता है मैं इसलिए मानता हूं क्योंकि इससे कम या ज़्यादा छांटना आसान होता है मेरे लिए। अब देखो 22 और 8 30, 30 और 10 40, यानी 40 ज़्यादा 19 कम, 40 ज़्यादा 19 कम मतलब 21 अभी भी ज़्यादा बन रहा है। कितने आंकड़ों पे? 1 2 3 4, चार आंकड़ों पे 21 ज़्यादा। तो चार पाँच बीस, अब एक आया, चार दूनी आठ, चार पाँच बीस, पाँच पॉइंट दो पाँच, यानी जो औसत होगा मेरे बच्चे वो पाँच पॉइंट दो पाँच ज़्यादा लेना होगा। तो पाँच दो पाँच तीन एक, एक सौ पैंतीस पॉइंट दो पाँच। मेरे प्यारे बच्चों आपका आंसर आ गया। क्या मेरी बात समझ पाए? बहुत बढ़िया, आराम से हर चीज समझेंगे। बताइए, ये मेरे डाटा है। आप कहेंगे जी 200 मान लें, वैसे मेरा मन तो 220 मानने का है या 210 मानने का है, जो मन करे वो मान लो। अगर आपने 200 भी मान लिया तो कोई तबाही नहीं मचा दोगे आप, लेकिन यहाँ थोड़ा टाइम लग जाएगा आपका। उनतालीस ज़्यादा, ये एक कम और ये 16 ज़्यादा, ये मैं कहना चाह रहा था। इसलिए मानो वो धीरे धीरे प्रैक्टिस में आपको अनुभव हो जाएगा कि कौन सा मानना उचित है जिससे ये कैलकुलेशन आसान हो, क्योंकि हम अनपढ़ का तरीका इसीलिए लगा रहे हैं ताकि ये कैलकुलेशन कम से कम आए। इसलिए जब भी औसत माननी हो तो ऐसा नंबर लो जो कैलकुलेशन कम करे। तो मेरे हिसाब से 220 या 210 मुझे उठाना था, क्योंकि 200 से बस यही कम था, बाकी तो बहुत ज़्यादा थे। तो मेरे हिसाब से 220 ले लो, कोई गुनाह नहीं है उसमें। 220 लोगे तो ये कितना ज़्यादा है? 19। ये 220 से कितना कम है? 21। और ये 220 से कितना कम है? 4। सर बिल्कुल ठीक है। तो सर 21 और 4 कितना हो गया? 25। 25 में से 19 घटाएंगे तो बचेगा सर 6। 6, 21 4 25 में 19 गया 6। अब 1 2 3 आंकड़े थे, तो यानी 6 की कमी 3 पर, तो मतलब औसत जो आपने माना उससे 2 कम करना होगा। 2 कम करोगे तो औसत आएगा 218। Option B is your right answer. मेरी बात समझे? बस करते रहना, रुकना नहीं, थकना नहीं। करिए मेरे भाई। अब यहां 5 आंकड़े ले लिए, बताइए औसत। अपनी मर्जी से कुछ भी मान लीजिए और थोड़ा फास्ट मन ही मन में मान लीजिए। मैंने मान लिया जी 138 से 140 है, मैं 140 ही ले लेता हूँ यार। 140 से कितना कम है भाई? 2 कम है। ये 140 से कितना कम है जी? ना ज़्यादा है, 12 ज़्यादा है। ये 140 से कितना कम है भैया? ये तूफान मचाएगा, 29 कम है। ये 0 है और ये 21 ज़्यादा है। कोई दिक्कत नहीं। अब जरा ध्यान देना मेरे बेटे, अब ये बताओ ये 2 और 29 कितना हो गया? 31 कम, यानी सर जी 31 कम है। और 12 और 21 कितना हो गया सर? 33, 33 ज़्यादा। सर 33 ज़्यादा 31 कम, अभी भी 3 नहीं 2 ज़्यादा, माफ करिएगा 2 ज़्यादा। तो 2 ज़्यादा कितने आंकड़ों पर है? क्योंकि 33 ज़्यादा 31 कम। देखो 12 और 21 प्लस प्लस के 33, 29 और 2 31। अब 2 ज़्यादा कितनों पे सर? 1 2 3 4 5 आंकड़ों पे। तो 2 को 5 से भाग देंगे, पाँच चौक बीस, जीरो दशमलव चार। इसका मतलब सर जो भी मेरा आंसर होगा वो 0.4 होगा, जो मैंने उससे माना था, जो मैंने औसत माना था उससे ज़्यादा, तो 140.4।
ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही आंसर होगा, एक सौ चालीस दशमलव चार। हाँ जी, अब आगे आते हैं, अब आइए आगे। ये पेपर का क्वेश्चन है एमटीएस का, तिरपन तिरपन अट्ठावन अट्ठावन अट्ठावन, क्या माने बताओ? आप कहोगे सर काहे नहीं परेशान हो रहे हो, पचपन मान लो, तो पचपन से कितना कम, दो कम, दो कम, तीन ज़्यादा, तीन ज़्यादा, तीन ज़्यादा, तो भैया तीन तीन छः तीन नौ और दो और दो चार, यानी अभी भी पाँच ज़्यादा, और पाँच बाबू कितने आंकड़ों पे ज़्यादा, एक दो तीन चार पाँच, यानी वो average पे एक ज़्यादा, तो पचपन और एक छप्पन, नया average छप्पन होगा मेरे भाई, ऑप्शन डी। क्या आप सहमत हैं इस बात से? किसी भाई को कोई दिक्कत नहीं? बेहद आसान चीज़ है। देखिए मेरे बच्चे, ये सवाल है पेपर का भी का, आपको करना है खुद से इस सवाल को। सवाल में कह रहा है at a carrier shop the weight of eight parcel were found to be 1.5 kilogram, 1.25 kilogram, 1.35, 750, 950, 0.7 kilo, 0.4 kilogram and 0.5 kilogram. Find their average weight. तो कहता है सभी का औसत वजन ज्ञात करिए। देखिए मेरे बच्चे, मैं इन्हीं वेट को अलग से लिख रहा हूं बाहर ताकि आपको समझ आए। ये वेट है और मुझे इनका औसत बताना है। अगर आप थोड़ा ध्यान दें तो मुझे इन सबका औसत निकालना है। आप कहेंगे ओके रिपोर्ट है सर, तो सर सबको मैं जोड़ूं, सबको मैं जोड़ूं और जोड़ के फिर मैं आठ से भाग दूं, बहुत लंबा टाइम लग जाएगा। आसान चीज क्या है, मैं अनपढ़ वाला तरीका लगाऊं। कौन सा मेरे बेटे? अनपढ़ वाला तरीका। अपनी मर्जी से कोई वेट मान लो। मैं मान लेता हूँ पाँच सौ, पंद्रह सौ, हज़ार मान लेता हूँ। मैं मान ले रहा हूँ औसत है हज़ार ग्राम। तो मेरे बेटे थोड़ा थोड़ा दिमाग दौड़ाना और लिखना नहीं बहुत ज़्यादा। ये हज़ार से कितना ज़्यादा? पाँच सौ, और ये हज़ार से कितना कम? पाँच सौ। तो ये दोनों तो खत्म हो गए। आपका कैसे खत्म कर दिए सर जी ऐसे? तो देखो बेटे लिखने की जरूरत नहीं, ये हज़ार से कितना ज़्यादा था? पाँच सौ ज़्यादा था, और ये हज़ार से कितना कम था? पाँच सौ। तो सेट नहीं हो गए, प्लस पाँच सौ माइनस पाँच सौ कट नहीं गए। तो ये मन ही मन में करो बेटे, क्योंकि अभी तक कॉन्सेप्ट सीख रहे थे, अब उसका इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं। तो मन ही मन में हमने ये किया कि इसको इससे काट दिया, अब आ गया ये। अब मेरे बच्चे इससे आगे की कहानी पकड़ता है। भाई ये बताओ ये कितना ज्यादा है हज़ार से? तो आप कहेंगे ढाई सौ। देखो ढाई सौ कोई कम है? हाँ सर, ये हज़ार से ढाई सौ ज्यादा और ये हज़ार से ढाई सौ कम, ये भी निमट गया सर, बहुत बढ़िया सर। अब सर ये हज़ार से कितना ज्यादा? तीन सौ पचास। ये हज़ार से कितना कम है सर? पाँच सौ पचास। ये हज़ार से कितना कम है? तीन सौ। और ये हज़ार से कितना कम है सर? छः सौ। अब भाई सेटल करने जाओगे तो तीन सौ पचास, तीन सौ पचास खत्म, बचा कितना? छः सौ। यानी जो भी औसत होगा वो छः सौ कम होगा। छः सौ कम कितने आंकड़ों पे? आठ पे। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों आठ पे निकालना है, कैसे घटाएंगे? आठ से भाग दो, आठू सातू छप्पन, कितना बचा मेरे बच्चे? चार, आठ पंजे चालीस। यानी जो भी आपका औसत होगा मेरे बच्चे वो हज़ार से पिचहत्तर ग्राम कम होगा, हज़ार से पिचहत्तर कम होगा। हज़ार से पिचहत्तर कम करोगे तो आंसर आएगा नौ सौ पच्चीस ग्राम, नौ सौ पच्चीस ग्राम। अब सवाल ने पूछा इसका औसत वजन बताओ, अगर ग्राम में पूछ रहा है तो नौ सौ पच्चीस ग्राम, और अगर मेरे प्यारे बच्चों सवाल ने पूछा कि भैया किलोग्राम में बताओ तो zero point nine two five gram, ये मेरा आंसर होगा। Zero point nine two five gram मेरा आंसर होगा।
मेरे प्यारे बच्चों आइए, ये अपने आप में बेहतरीन क्वेश्चन है, आइए समझिए। इसी टाइप का क्वेश्चन है, एग्जाम का सवाल है, मेरा सवाल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ भाषाओं में लपेटा हुआ और कुछ नहीं। सवाल में कह रहा है according to Raghav his weight is more than 64 kilogram but less than 74 kilogram. कहता है राघव के मुताबिक उसका वजन 64 किलो से ज्यादा है, 64 नहीं है, 64 से ज्यादा, लेकिन 74 किलो नहीं है, 74 से कम है। मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं राघव की बात करूं, आर माने राघव, राघव की बात करूं तो वो कह रहा भैया मेरा वजन 64 से ज्यादा, 64 से ज्यादा मतलब 65, 66 और कहां तक जाएगा लास्ट, 73 तक। ऐसा ही कह रहा है, कह रहा है मेरा वजन 64 से ज्यादा है और 74 से कम है। राघव ने अपनी बात यह कही। अब आ गई जी उसकी बहन, His sister does not agree with Raghav, वो राघव से एग्री नहीं है, and she thinks that his weight is more than 60 kilogram but less than 69 kilogram. क्या उसने कहा कि भाई इसका जो वजन है वो 60 से ज्यादा है और 69 से कम है। अब मेरे बच्चों जो इसकी सिस्टर है, ध्यान से समझना, ये कह रही कि भैया मेरा जो वेट है मेरे हिसाब से तेरा वजन 60 से ज्यादा 69 से कम है, यानी इसकी सिस्टर के अकॉर्डिंग 61 से लेके 68 तक की कहानी सेट हो रही है। अब और आगे आते हैं, अगली लाइन में कह रहा है his mother's view is that his weight can not be more than 68 kilogram, और उसकी मां जो है उसका मानना है कि उसका वजन 68 किलोग्राम से ज्यादा नहीं हो सकता है, यानी उसकी जो माता है एम है यानी मदर है, वो कह रही है यार इसका वजन 68 से ज्यादा नहीं हो सकता, मतलब 68 से तो कम ही रहेगा इसका वजन। उससे अगली लाइन में कह रहा है क्या, more than 68 kilogram, his father view, his father's view is that his weight can not be more than 67 kilogram. और कहता है उस, उसके पिता का, उनके पिता का मानना, उनका मतलब उस लड़के के पिता का मानना है कि उसका वजन, उनका नहीं उसका वजन, यानी उस लड़के का जो वजन है वो 67 किलो से ज्यादा नहीं हो सकता। कहता है इसका पिता कह रहा है कि भैया इसका वजन 67 किलो से ज्यादा नहीं हो सकता। अब सवाल में ये कह रहा है कि सभी अपने अनुमान में सही है, सभी ने अपने अनुमान में चीजों को सही माना कि भाई मेरे अनुमान में ये सही है, तेरे अनुमान से ये सही है, उसके अनुमान से ये सही। तो बताओ राघव के मापे गए विभिन्न संभावित वजनों की औसत संख्या क्या है? तो कह रहा है भाई ये बताओ फिर राघव का जो average वेट होगा वो क्या होगा मेजर, अगर इन चारों के विचारों को कंसीडरेशन में किया जाए। तो मेरे बच्चों चारों के विचारों में अगर हम कंसीडर कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हमें वो रेंज लेनी है जो चारों में एग्री की जाए। तो भैया राघव ने कहा कि भाई मेरा वजन 65 से चालू होगा, जबकि ये उसकी सिस्टर कह रही 61 से चालू होगा। तो भैया इसका मतलब 65 तो ये भी इसकी सिस्टर भी कह रही है, क्योंकि वो कह रही है 61 से 68, मतलब 65 भी आएगा, यानी 65 में सिस्टर भी एग्री है और राघव भी एग्री है। 66 भी चलेगा, 67 भी चलेगा, 68 भी चलेगा। यानी मेरे प्यारे बच्चों अगर राघव और उनकी सिस्टर के बीच में ही कॉम्बिनेशन सेट करें तो राघव कह रहा था 65 से 73, उसकी बहन कह रही थी 61 से 68, तो इनमें जो कॉमन है वो आएगा 65, 66, 67, 68। अब आते हैं उसकी मां की मेजरमेंट में या उसके अनुमान में, तो उसकी माता कह रही है कि भैया 68 से ज्यादा नहीं हो सकता, यानी उसकी मां कह रही है 68 हो सकता है, चलेगा जी। लेकिन उसके फादर कह रहे हैं कि भैया 67 से ज्यादा नहीं हो सकता, मतलब उसके फादर कह रहे हैं कि 68 भी नहीं होगा। तो भैया फिर तीनों में कॉमन क्या आ रहा है मेरे बच्चे, 65, 66, 67।
तीनों में जो वेट कॉमन आ रहा है, यानी चारों में, माफ करिए, राघव में, उसकी सिस्टर में, उसकी माता में और उसके पिता में, चारों में जो कॉमन वेट आ रहा है वो कितना, कौन सा आ रहा है मेरे बच्चे, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ। तो इस सवाल का कहने का मतलब यहां यही है कि चारों के अनुमान के हिसाब से कौन सा करेक्ट वेट बैठेगा। सभी अपने अनुमानों में सही है, यानी सबको अपना अपने हिसाब से ठीक लगता है, लेकिन हमें देखना कि सभी के मानों में सेट कौन सा डाटा बैठेगा। तो कह रहा है सभी अपने अनुमान में सही है, तो राघव के मापे गए विभिन्न संभावित वजनों का औसत क्या होगा। तो देखो भाई, इस हिसाब से देखें तो पैंसठ, छियासठ, सड़सठ का औसत निकालना है। तो मेरे बच्चे अपनी तरफ से कोई भी औसत ले लो। आप कहेंगे वैसे तो ये लगातार संख्या तो छियासठ ही होगा, लेकिन आप कुछ भी लेंगे तो मान लो छियासठ ही ले लेते हैं, तो छियासठ से ये एक कम, ये जीरो कम, ये एक ज्यादा, तो बैलेंस क्या हो गया, जीरो, जीरो हो गया, तो मतलब छियासठ औसत है। और यही मेरे प्यारे बच्चों मेरे सवाल का सही उत्तर है, यही मेरे सवाल का सही उत्तर है। यहां आपको केवल यही देखना था मेरे प्यारे बच्चों कि इन्होंने जो जो एजम्पशन ली है उन चारों की एजम्पशन में कौन सा हिस्सा कॉमन आ रहा है, उस कॉमन को हम सही मानते हुए उसका average निकालना था, समझे। अब आते हैं मेरे प्यारे बच्चों टाइप टू पे। टाइप टू में हम क्या करें, अभी तक जो हम रो डाटा पे बात कर रहे थे, अब हम बात करेंगे ग्रुप की। ग्रुप के डाटा दे रखे होंगे, है ना, समूह के आंकड़े दे रखे होंगे संयुक्त रूप से, और उनका औसत निकालना मेरे प्यारे बच्चों हम सीखेंगे। आइए, सवाल में कह रहा है the average of three number is 137 and the average of two number is 152, then find the average of all the number. कहता है भैया तीन संख्याओं का, तीन नंबर का जो औसत है वो एक सौ सैंतीस है, तीन संख्याओं का औसत एक सौ सैंतीस है, और दो संख्याओं का जो औसत है वो एक सौ बावन। तो सवाल में कह रहा है कि भाई सभी नंबर का संयुक्त औसत मेरे प्यारे बच्चों आपने बताना है क्या होगा। तो देखिए क्या तरीका है, आप जानते हैं कि average निकालने का एक सूत्र मैंने बताया कि औसत जो होगा उसका फार्मूला होगा sum of all data upon में नंबर ऑफ डाटा। और अगर आपको कभी सम की जरूरत है तो फिर आप क्या करेंगे, average इनटू नंबर, average को नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चों मेरा सम। अब यहां जरा दिमाग दौड़ाइए, आंकड़े कितने हैं, तीन, औसत कितना है एक सौ सैंतीस। अगर मुझे डिटेल करना हो तो औसत को मैं आंकड़ों की संख्या से गुना कर दूंगा तो यह आएगा योग, बिल्कुल ठीक है। ऐसे ये औसत है, ये आंकड़े हैं, तो औसत को मैं आंकड़ों से गुना कर दूंगा तो यह आ जाएगा इन आंकड़ों का योग। तो मेरे बच्चे इन सारे पांचों आंकड़ों का योग हो गया ये जमा ये, और बटे में भाग दे देंगे किससे, टोटल आंकड़े। आंकड़े कितने, तीन जमा दो यानी पांच। इसे सोल्व कर देंगे मेरे प्यारे बच्चों, वो आएगा मेरा आंसर। क्लियर है? लेकिन हमें पेपर में ऐसा कुछ नहीं करना, डिटेल चीजें तो बहुत दूर की बात, हम तो शॉर्ट में भी आग लगाने वाले हैं। आइए अब कैसे समझें, ध्यान से देखिए मेरे बच्चों, जब भी average निकालना हो तो आसान तरीका क्या होगा, अपनी तरफ से कोई भी औसत मान लें जो आपका मन कर रहा है। जैसे मेरा मन कर रहा है कि भाई मैं 150 मानूं, 130 मानूं, 140 मानूं, जो मर्जी मान लो, ठीक है जी। अगर मैं 140 मानता हूं मेरे दोस्त, तो 140 से कितना कम है, आप कहेंगे तीन, और तीन लेकिन कितने आंकड़ों पे कम है, तीन आंकड़ों पे, तो तीन तीन नौ, हाँ जी।
यहाँ मेरे प्यारे बच्चों ध्यान देना, ये 140 से कितना ज़्यादा है? 12 ज़्यादा है। और 12 ज़्यादा कितनों पे है? दो पे, तो यहाँ 24 ज़्यादा है। तो मेरे बेटे 24 ज़्यादा है, 9 कम है, तो 24 से 9 घटाओगे तो बचेगा कितना? 15, यानी अभी भी 15 ज़्यादा है। और 15 ज़्यादा कितनों पे? 3 और 2 5 आंकड़ों पे। तो इसका मतलब औसत में कितना इंक्रीज करना होगा? 3 का, यानी नया औसत आपका 140 जमा 3 143 का हो जाएगा। ये मेरे प्यारे बच्चों आपकी सही आंसर होगा स्टेटमेंट। जो मैं मान रहा हूँ वो मानने की जरूरत नहीं, आप कुछ भी मानिए, हर एक से आंसर आएगा। अगर मेरा मन कर रहा है कि मैं सर यहाँ औसत ही 150 मान लूँ तो आप उससे मानिए, है ना, जो मन करे मान लीजिए। ज़्यादा मन है तो एक मान लो, कौन मना कर रहा है? तो उससे फायदा ही होगा, ये तो जीरो हो गया, जीरो को तीन से गुना करोगे तब भी जीरो। ये एक से कितना ज़्यादा है सर? पंद्रह ज़्यादा, कितनों पे? दो पे, तो सर ये तीस ज़्यादा, तो यहाँ जीरो ज़्यादा या तीस ज़्यादा, तो ऑन ऑन average अभी भी तीस ज़्यादा, और कितने आंकड़ों पे सर? तीन और दो पाँच आंकड़ों पे, तो अभी छः ज़्यादा है, तो छः जोड़ देंगे, एक सौ सैंतीस और छः आएगा एक सौ तैंतालीस, यानी मेरे प्यारे बच्चों सभी का जो औसत आएगा वो एक सौ तैंतालीस आएगा। क्या आप समझे या नहीं? क्या मेरी बात समझे या नहीं समझे मेरे प्यारे बच्चों? क्लियर है? अब आ गई। कहता है Rita buys five sari at an average cost of rupees this. कहता है भैया पांच साड़ियां खरीदी उसने बाईस सौ पचास रुपए की, और तीन साड़ियां मेरे प्यारे बच्चों उसने खरीदी हैं सत्ताईस सौ पचास की। तीन साड़ियां खरीदी मेरे प्यारे बच्चों सत्ताईस सौ पचास रुपए की। बहुत ध्यान से समझो, जल्दबाजी नहीं करनी। पांच साड़ियां बाईस सौ पचास की, तीन साड़ियां सत्ताईस सौ पचास की। अब कह रहा है जी सभी का औसत बताओ। आप अपनी मर्जी से कुछ भी औसत मान लें जो आपका दिल कर रहा है, जो मन कर रहा है वो मान लीजिए, बिल्कुल अनपढ़ वाला तरीका। आपका मन पच्चीस सौ कर रहा है, पच्चीस सौ मान लीजिए। अगर मेरा मन पच्चीस सौ करेगा, अगर मेरा मन पच्चीस सौ करेगा मेरे बच्चे, तो ये पच्चीस सौ से कितना कम है? तो आप कहेंगे ढाई सौ कम है। और ढाई सौ की कमी कितनों पे? पाँच पे, तो ये आएगा बारह सौ पचास का बन रहा है। ये पच्चीस सौ से कितना ज़्यादा है सर? ढाई सौ ज़्यादा। कितने पे? तीन पे, तो भैया साढ़े सात सौ ज़्यादा। तो साढ़े सात सौ ज़्यादा बारह सौ पचास कम, यानी अभी भी पाँच सौ की कमी है। और पाँच सौ की कमी कितनों पे है? पाँच और तीन आठ आंकड़ों पे, तो आठ से भाग देंगे भैया, आठ छिंग अड़तालीस, बचा कितना सर? दो, आठ छिंग अड़तालीस। मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? आठ छिंग अड़तालीस, बिल्कुल ठीक है सर। और बचे कितना? दो, आठ दूनी सोलह, बिल्कुल ठीक है। आठ पंजे चालीस, चार बचा था, बासठ पॉइंट पाँच, यानी औसत में बासठ पॉइंट पाँच की कमी होगी। घटाओगे दस में पाँच गया पाँच, नौ में दो गया सात, और नौ में छः गया तीन, चार, दो, चौबीस सौ सैंतीस पॉइंट पाँच मेरा आंसर। लेकिन अगर कोई मेरा प्यारा बच्चा होगा तो वो ऐसे नहीं करेगा, वो कहेगा सर मुझे घटाना है फिर जोड़ना है। अच्छा यहाँ पे भी आप सीधा कर सकते थे, यहाँ ढाई सौ गुना पाँच था, यहाँ ढाई सौ गुना तीन था, यानी ढाई सौ गुना दो अभी भी कम था, यानी पाँच सौ कम था। अच्छा बच्चा क्या करेगा, सर पच्चीस सौ मत मानो ना, आप मानो ही बाईस सौ पचास, क्यों लड़ाई करनी है आपने, बाईस सौ पचास मान लो। तो ये हो गया जीरो, जीरो को पाँच से गुना करोगे तब भी यही जीरो। अब ये बाईस सौ पचास से कितना ज़्यादा है सर, ये पाँच सौ ज़्यादा है, तीन पे पंद्रह सौ ज़्यादा, भाई पाँच सौ गुना तीन पंद्रह सौ। देखो हमने माना औसत बाईस सौ पचास, तो ये बाईस सौ पचास से कितना ज़्यादा, पाँच सौ, पाँच सौ थी पंद्रह सौ, ये पंद्रह सौ ज़्यादा, ये जीरो कम, तो यानी अभी भी पंद्रह सौ ज़्यादा है।
पंद्रह सौ ज़्यादा मेरे प्यारे बच्चों कितने आंकड़ों पे? पाँच और तीन आठ पे। तो आठ से भाग देंगे, आठ से भाग देना है तो भैया आठ एकम आठ बचा कितना? सात, आठ आठ चौंसठ, देखो आठ एकम आठ बचा कितना? सात, फिर आठ आठ चौंसठ बचा कितना? चार, आठ पंजे चालीस, सॉरी आठ एकम आठ बचा कितना? सात, आठ आठ चौंसठ, फिर आठ आठ सात छप्पन, चार आठ पंजे चालीस, सतासी पॉइंट पाँच, यानी इसमें एक सौ सतासी पॉइंट पाँच आपने जोड़ना है, क्योंकि कितना ज़्यादा बनना है, तो पाँच सात आठ पाँच तेरह, दो और एक तीन और एक चार, चौबीस सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, ये मेरा आंसर आ जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों जिस वक्त आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन लगे average में, वापसी जाइए, शुरुआत से फिर रिवाइज करिए, फिर वापसी जाइए, फिर रिवाइज करिए, टू एक्स की स्पीड पे लगातार देखिए उसको, क्योंकि जितना आप उसे समझेंगे ना, बार बार देखेंगे, कॉन्सेप्ट एक बार बिल्ड हो गया फिर दिक्कत नहीं है। समझे मेरी बात? अब और आगे बढ़ते हैं। कहता है, और ये आप सारे के सारे पेपर के क्वेश्चन, मेरा एक भी सवाल नहीं है। महेश ने बारह सौ पचास रुपए के औसत मूल्य पर तीन शर्ट खरीदी। कहता है तीन शर्ट बारह सौ पचास रुपए के मूल्य पर खरीदी। उसने दो और शर्ट ले ली चौदह सौ पचास रुपए के मूल्य पर। सभी पांचों शर्टों का औसत मूल्य बताना क्या होगा? तो भाई मान लो अपनी मर्जी से, जो आपका मन करे वो मान लो, और मन मन में करो। मान लो बारह सौ पचास ये जीरो, बारह सौ से ये ढाई दो सौ ज्यादा, दो सौ दूनी चार सौ ज्यादा, चार सौ को तीन और दो पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, अस्सी ज्यादा, बारह सौ पचास जमा अस्सी कितना हो गया मेरे बच्चे? तेरह सौ तीस। मेरा सीधा आंसर आ गया। मुझे क्यों इतनी मेहनत करनी है? धीरे धीरे वर्बली उड़ा दो, लेकिन अभी शुरुआत है तो सीखो। जो मन कर रहा हो औसत मान लो। मैंने मान लिया बारह सौ पचास। आप कहें सर क्यों मान रहे हैं? क्योंकि एक तो मेरा यहाँ जीरो हो जाएगा, दूसरा बारह सौ पचास से कितना बढ़ा है? दो सौ बढ़ा, ये आसानी से निकल रहा है। अगर थोड़ी भी मुझे दिक्कत होगी मैं तेरह सौ मान जाऊंगा, मुझे क्या आपत्ति है। दो सौ बढ़ा कितने पे? दो पे, तो चार सौ बढ़ा, तो चार सौ बढ़ा जीरो, यानी चार सौ बढ़ा, और कुल मिला के चार सौ बढ़ा है कितने आंकड़ों पे? तीन और दो पांच आंकड़ों पे। तो बाबू पाँच अट्ठे चालीस, जीरो, अस्सी ज़्यादा, अस्सी ज़्यादा, जीरो आठ पाँच तेरह, दो एक तीन, तेरह सौ तीस ज़्यादा। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही आंसर, तेरह सौ तीस ज़्यादा है, तेरह सौ तीस मेरे भाइयों मेरा बिल्कुल ठीक आंसर है। हाँ जी, अब आ गया ये। कहता है भाई ये क्लास एक्स है, उसके बयालीस बच्चे हैं, बयालीस बच्चे क्लास एक्स के बच्चे, बच्चे माने स्टूडेंट, बयालीस बच्चे हैं, और कहते हैं इन बयालीस बच्चों के औसत अंक एक सौ सैंतीस है। ठीक है जी, जबकि कक्षा वाई है, वाई में नंबर ऑफ स्टूडेंट है अट्ठाईस, और इनका जो औसत है वो एक सौ बावन है। तो कहता है पूरी क्लास का कंबाइंड average निकालिए क्या होगा, पूरी क्लास का कंबाइंड average बताइए मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा, ये आपका सवाल है। तो कैसे करें, ध्यान से समझें मेरे बच्चों, एक बेसिक डाटा सिखा रहा हूं। मान लीजिए मैंने कहा कि भाई बारह आंकड़े हैं, बारह स्टूडेंट हैं एक क्लास में, बारह लड़के हैं, आराम से समझना, बारह लड़कों के औसत अंक है एक्स, एक्स मार्क्स पर स्टूडेंट है। चौबीस लड़कियां हैं, चौबीस गर्ल्स हैं, इनके औसत मार्क्स हैं वाई मार्क्स पर स्टूडेंट। तो सभी का संयुक्त औसत ज्ञात करिए क्या आएगा। और हमसे सिर्फ समझने की कोशिश करना, मैं कहना क्या चाहता हूँ, मेरे मन की बात समझो। मैंने परसेंटेज पढ़ाया था, आज भी सब उसी तर्ज पर है। average आज पढ़ा रहे हैं, इसी तर्ज पर सब चलेंगे, बस आप सीख लो, आप सबसे आगे होंगे फिर। देखिए मेरे दोस्त, अब आप ये देखिए कि भाई बारह बच्चों के औसत एक्स है तो टोटल क्या होंगे, तो सम निकालने का फार्मूला होगा number of student into average, तो x into number of student हो गया बारह। ये हो गया इन बारह बच्चों के टोटल नंबर। या चौबीस लड़कियों के वाई नंबर के हिसाब से टोटल नंबर कितने होंगे, वाई गुना चौबीस। ये मेरे प्यारे बच्चों लड़कियों के टोटल नंबर है, ये लड़कों के टोटल नंबर है। यह आ गया सम ऑफ मार्क्स, कुल नंबर आ गया। टोटल बच्चे कितने हैं, बारह जमा चौबीस, बारह जमा चौबीस। अब मेरे बेटे ये आ गया आपका नया average. मैं आपको कहना क्या चाहता हूँ समझे, मैं आपको कहना ये चाह रहा हूँ मेरे बेटे, अगर ध्यान से देखोगे तो चौबीस और बारह में कुछ कॉमन आ रहा है, आप कहेंगे हाँ सर बारह कॉमन आ रहा है, तो यहाँ क्या बचा एक्स इंटू वन, यहाँ क्या बचा वाई इंटू टू, बिल्कुल ठीक है। और सर नीचे से भी बारह कॉमन आ रहा है, हाँ सर आ रहा है, तो यहाँ क्या बचा एक और यहाँ क्या बचा दो। तो मेरे बेटे मैं आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ कि नंबर ऑफ स्टूडेंट में, यानी आंकड़ों की संख्या में अगर कुछ कॉमन आता है ना तो काट लो, क्योंकि सवाल में आखिर में वो कट ही जाना है। तो आप यहाँ एक लड़का मानो और दो लड़कियाँ मानो और फिर औसत निकालो, तब भी आपका आंसर वही होगा। आप सौ लड़के ले लो और दो सौ लड़कियाँ ले लो मेरे बेटे, तब भी आपका आंसर वही होगा जो आंसर अब है। तो कान खोल के ध्यान से सुनेंगे कि जब भी हमें औसत निकालना है तो वहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का हम रेशियो ले सकते हैं, एक्चुअल डाटा के साथ उलझने की जरूरत नहीं है। एक्चुअल डाटा के साथ मूर्ख उलझते हैं, क्योंकि अगर आप नहीं भी लोगे तब भी आखिर में वो रेशियो में कट जाना है। तो ऐसे ही यहाँ पे कॉन्सेप्ट दौड़ाना आपने क्या कि इसे देखो भाग हो रहा है किसी से, हाँ सर चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तीन बयालीस, यानी आपके लिए मेरे बच्चे क्लास एक्स में तीन बच्चे हैं तो क्लास वाई में दो बच्चे, अट्ठाईस और बयालीस से आपका वास्ता दूर दूर तक नहीं होना चाहिए। अब भैया अपनी तरफ से औसत मान लो, क्या माना जाए जी, आपका मन करे वो मान ले, एक सौ सैंतीस ले लो, मैं तो एक सौ सैंतीस लेना चाहूँगा, आप एक सौ चालीस ले लें, जो मर्जी ले लें, देखो जो दिल करे वो ले लो। पिछला ही सवाल है, एक सौ चालीस से कितना कम है, तीन, तीन तीन पे नौ की कमी होगी। एक सौ चालीस से कितना ज्यादा है, बारह, कितनों पे, दो पे, तो चौबीस ज्यादा, तो भैया चौबीस ज्यादा नौ कम, यानी अभी भी पंद्रह ज्यादा, और पंद्रह ज्यादा कितनों पे, तीन और दो पांच पे, तो औसत अभी तीन ज्यादा, औसत अभी तीन ज्यादा, तो एक सौ चालीस में तीन जोड़ा एक सौ तैंतालीस, नया औसत मेरे भाई एक सौ तैंतालीस हो। हाँ जी, आप कुछ भी मान के करें, बस आंकड़ों की संख्या का अनुपात ले लेना और कुछ नहीं करना। डन, बहुत बढ़िया। आइए, एक एक बात आपको बताई जाएगी, पूरी सटीकता के साथ बताई जाएगी, आपको उसके पीछे का लॉजिक बताया जाएगा। आइए मेरे भाई, सवाल में कह रहा है in a class the average marks of thirty nine girls is one hundred thirteen. कहता है एक क्लास की उनतालीस कन्याएँ हैं, उनतालीस लड़कियाँ हैं जिनके औसत अंक है एक सौ तेरह, और कह रहा है इसी क्लास के छब्बीस लड़के हैं, इनके औसत अंक है एट्टी नाइन।
सभी का कंबाइंड average आपको बयां करना क्या होगा। देखिए यार, तेरह थी उनतालीस, तेरह दूनी छब्बीस, तीन अनुपात दो, आंकड़ों का अनुपात लेना है। अब मेरे बच्चे आप अपनी तरफ से कुछ भी कर लीजिए। अगर मैं मान लूं इन सभी का औसत सौ, तो इस सौ से कितना जाता? तेरह, तीन पे उनतालीस ज्यादा, ये सौ से कितना कम? ग्यारह, दो पे बाईस कम। मेरे बेटे उनतालीस ज्यादा बाईस कम, उनतालीस ज्यादा बाईस कम, अभी भी कितना ज्यादा बन रहा है? सात, सत्रह। तो सत्रह ज्यादा बन रहा है मेरे बेटे, लेकिन कितनों पे? तीन और दो पांच आंकड़ों पे। तो पांच तीन पंद्रह, पांच चौबीस, तीन पॉइंट चार ज्यादा। तो सौ था, तीन पॉइंट चार और जोड़ देंगे, नया औसत आ जाएगा एक सौ तीन पॉइंट चार। मेरे बच्चों आपको यहाँ करना और कुछ नहीं है, बस कॉन्सेप्ट समझना है और इस कॉन्सेप्ट पे फिर खटाखट खटाखट जल्दी जल्दी से अगले सवालों के आंसर आपने खुद बयां करने, मेरा वेट नहीं करना, आपने उत्तर देना। जैसे बताइए इस सवाल का उत्तर। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ही प्यारा सवाल है, ध्यान से देखिए। अब कोशिश करके यही करने की कोशिश करिए, बोर्ड पे ही सवाल करना है। कैसे, देखिए ध्यान से। कहता है भाई तीस लड़कियों के औसत है अट्ठावन, बीस लड़कों का औसत है तिरपन। रेशियो ले लो नंबर ऑफ गाइस का, गाइस माने लड़के लड़की का तीन दो आ गया, तीन का औसत अट्ठावन है, दो का तिरपन है, सबका बताओ जो मर्जी मान लो, मैंने मान लिया अट्ठावन ही औसत है, तो भाई अट्ठावन औसत है तो इसका रिजल्ट तो जीरो आ गया। ये अट्ठावन से कितना कम है? पांच, कितनों पे? दो पे, तो दस ज्यादा। अब दस ज्यादा जीरो कम, यानी कुल मिला के दस ज्यादा, और दस ज्यादा कितने बच्चों पे? तीन और दो पांच पे, तो इसका मतलब मेरे भाई, मतलब सॉरी कम है, दस कम है, माफ करिए दस कम हो गया। तो यहाँ पे भाई दस कम है पांच पे, तो यानी दो की कमी, तो नया औसत जो होगा दो कम होगा, मतलब कितना हो जाएगा? छप्पन। कितना हो जाएगा? छप्पन। हाँ जी, मैं अभी से डिटेल भी समझा रहा हूँ लिख के, मन मन में सीधे सीधे, क्योंकि आपको ऑनलाइन एग्जाम देना, सीधा सीधा यहीं से उड़ाने की प्रैक्टिस करनी है मेरे साथ। भाई तीस लड़कियां हैं, बीस लड़के, तीस लड़कियों का औसत अट्ठावन है, बीस का औसत तिरपन है। बताओ जी औसत। तो सबसे पहला काम हमारा ये होना चाहिए कि सर आंकड़ों की संख्या का अनुपात तीन अनुपात दो, औसत अट्ठावन ही टेक लेते हैं, तो यहाँ जीरो, ये अट्ठावन से कितना कम? पाँच, कितनों पे? दो पे, तो दस की कमी, तो दस की कमी कितनों पे भाई? टोटल पे, तीन और दो पाँच है, तो औसत में दो की कमी, तो अट्ठावन में से दो घटाओगे मेरे भाई तो आएगा छप्पन, नया औसत आपका छप्पन हो जाएगा। समझे? जितना ज्यादा हो सके वर्बली सवाल करिए, प्रैक्टिस करिए। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ही बेहतरीन सवाल है, मींस का क्वेश्चन है। कहता है the ratio of the ratio of the number of players in the three teams A, B and C is this, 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 this. If the average number of runs scored per player for each of the three team is this, this, this. What is the average number of runs scored per player across all the three, three teams collectively? मतलब तीन टीमें हैं, उनके खिलाड़ियों की संख्या दे रखी है, तीन टीमों के खिलाड़ियों की संख्या के साथ साथ उनके खिलाड़ियों का औसत रन भी दे रखे हैं। कह रहा तीनों टीमों का कंबाइंड average बताइए क्या होगा। देखिए मेरे दोस्त, अब जरा ध्यान से देखिए, ये नंबर ऑफ प्लेयर्स है, ये औसत है। अपनी तरफ से कुछ भी औसत मान लीजिए जो आपका मन करे। मैं कहूंगा यार पच्चीस ही मान लो, दे तो रखा ही है, वरना बीस लोगे, तीस लो, कुछ तो लो, जो मन कर रहा है वो कर लो। अगर पच्चीस मान रही है तो जीरो बैठा दिया आपने, पच्चीस से कितना कम है, आठ, आठ पंजे चालीस कम, ये पच्चीस से पाँच ज़्यादा, दो पे दस ज़्यादा, तो बेटे दस ज़्यादा चालीस कम, अभी भी तीस कम है, लेकिन तीस कम कितने आंकड़ों पे बांटोगे, पाँच और दो, मतलब दो और पाँच सात, सात और तीन दस पे, यानी औसत में मेरे बेटे तीन की कमी। <coughs> यानी मेरे प्यारे बच्चों नया औसत बाईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बाईस। बहुत आसान आसान सवाल है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों सवाल में क्या करा है, कक्षा एक्स वाई तथा जेड के औसत अंक क्रम से तिरासी, छिहत्तर और पिचासी। एक क्लास एक्स है, एक क्लास वाई है और एक क्लास जेड। कहता है जी इनके औसत अंक दे रखे हैं तिरासी, छिहत्तर, पिचासी, eighty three, seventy six, eighty five, ठीक है जी। और छात्रों की संख्या का जो अनुपात है, <coughs> सॉरी छात्रों की संख्या सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, ये छात्रों की संख्या है, नंबर है। और मेरे बेटे मैंने आपको ये कहा था कि ऐसे में आपने क्या करना है, रेशियो ले लेना। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का रेशियो लोगे तो नौ तीन सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पाँच पैंतालीस, तीन चार पाँच। अब क्या करें जी, अब अपनी तरफ से कुछ भी औसत मान लीजिए, क्योंकि ये तो औसत दे ही रखा है ना, ये तो औसत दे ही रखा है, तो जो मन कर रहा औसत मान लो, पिचासी मान लो, तिरासी मान लो, छिहत्तर, जो मर्जी मान लीजिए। मैं क्या करता हूँ, पिचासी मान लेता हूँ। फायदा, फायदा कुछ नहीं सर, ये जीरो हो जाता। अब ये पिचासी से नौ कम, नौ चौक छत्तीस कम, भाई ये पिचासी हमने औसत माना है तो नौ, पिचासी से कितना कम था, नौ कम था, चार पे छत्तीस कम। ये पिचासी था, तिरासी है, दो कम, दो दो तीन छह कम, यानी <coughs> छत्तीस और छह बयालीस कम। लेकिन मेरे बेटे बयालीस कम कितनों पे, तीन और चार सात और पांच बारह। अब देखो यार छह दूनी बारह, छह सात बयालीस, सात बटे दो का मतलब तीन पॉइंट पाँच, यानी औसत में तीन पॉइंट पाँच की कमी आएगी। तीन पॉइंट पाँच की कमी आएगी तो नया औसत होगा इक्यासी पॉइंट पाँच, ऑप्शन ए। इस सवाल में देखो मेरे भाई ध्यान से, the average run scored by a batsman in seven matches is forty nine. कहते हैं एक बल्लेबाज द्वारा सात मैचों में जो average स्कोर बना वो उनचास रन बना, जबकि अगले नौ मैचों में उसका औसत रन सत्ताईस है। हाँ जी, और कुल मिला के सोलह मैच खेल लिए, तो क्या सोलह मैचों का टोटल average बताओ भाई क्या होगा। तो मेरे बच्चों फिर आप क्या करिए, अपनी तरफ से कुछ भी औसत मान लीजिए। क्या माना जाए भाई, उनचास और सत्ताईस के बीच में चालीस ले लूं अगर आपको ठीक लगे। अगर चालीस ले ले तो भाई चालीस से नौ बड़ा, नौ सात तिरसठ बड़ा, मन ही मन क्या करो। ये चालीस से कितना कम, तेरह, तेरह नहीं में एक सौ सत्रह उत्तरी, तो बाबू एक सौ सत्रह कम तिरसठ ज्यादा, अभी भी कितना कम बन रहा है, सात में तीन गया चार, ग्यारह में छह गया पांच, चौवन कम। अब चौवन कम मेरे भाई कितने डाटा पे बनेगा, तो आप कहेंगे सर नौ सात सोलह पे, सोलह पे चौवन कम। अब बाबू दो से भाग दोगे तो ये आएगा सत्ताईस बटे आठ, तो आठ तिया चौबीस, बचा कितना भाई, तीन से भाग देंगे आठ या चौबीस, देखो ऑप्शन से लड़ाना हो तो तीन से लड़ जाएगा, चालीस में से तीन नहीं चार घटा दो, कितना आएगा छत्तीस, तो छत्तीस पॉइंट छह दो पांच आपका आंसर है। लेकिन अभी आप सोचो आठ तिया चौबीस कितना बचा तीन, फिर आठ तिया चौबीस छह बचा, आठों सातों छप्पन और आठ पांच चालीस, तो तीन दशमलव तीन सात पांच आपको घटाना है। तो चालीस में से मेरे प्यारे बच्चों तीन दशमलव तीन सात पांच घटाना होगा और घटाओगे तो नया औसत बैठेगा छत्तीस पॉइंट छह दो पांच। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर होगा, समझे? हाँ जी। अब आगे सवाल में कह रहा है in an examination of seven paper, कहता है सात पेपर है, हर एक पेपर में सौ सौ नंबर मैक्सिमम है। कहता है मैथ के तीन पेपर है, जो मैथ सब्जेक्ट है उसके तीन पेपर है, अंग्रेजी के दो पेपर, इंग्लिश के दो पेपर है, और भाई दो ही पेपर हिंदी के हैं, हिंदी के भी मेरे भाई दो ही पेपर है। और कह रहा है कि इनके जो औसत अंक है वो पैंतालीस, पचपन और साठ, पैंतालीस, पचपन और साठ। कह रहा है भाई कुल मिला के सभी के औसत बताने कितने बैठेंगे सारे पेपरों के। तो ऐसे देखो यार औसत पैंतालीस, पचपन, साठ है, जो मन कर रहा है वो मान लीजिए। आप कहें जी पचपन मान ले, मान लीजिए पचपन से कितना कम है दस, दस तीस, तीस कम, फायदा ही हुआ ये जीरो हो गया। ये पचपन से कितना ज्यादा पांच, दो पे दस, तो मेरे बेटे दस कम ना दस ज्यादा माफ करिए तीस कम, अभी भी बीस कम बन रहा है, और बीस कितनों पे कम बन रहा है तीन और दो पांच और दो सात पे। अब भाई आप जानते हैं सात से जब भी किसी नंबर को भाग देते हैं तो एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा, यानी non terminating non sorry non terminating repeating decimal आता है। तो यानी बीस बटे सात की कमी करनी होगी, तो सात दूनी चौदह, छह बचा और छह बचा तो सात आठ छप्पन, यानी लगभग मैं ये कहूंगा दो पॉइंट आठ घटाना हमने, लगभग दो पॉइंट आठ। तो पचपन से दो पॉइंट आठ घटाएंगे तो भाई यहाँ डेसिमल दस में आठ गया दो, हाँ जी, और मेरे बच्चे यहाँ चार में दो गया दो, यानी बावन पॉइंट दो के आसपास मेरा आंसर आएगा। तो बावन पॉइंट दो के आसपास मेरा ये आंसर, क्योंकि सात से भाग देंगे तो ये डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग होगा, खत्म ही नहीं होगा, चलता रहेगा चलता रहेगा। तो उन्होंने एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू लेके आंसर निकाला। ये सारे के सारे अभी के करंट के एग्जाम के क्वेश्चन है मेरे भाई। अच्छा, मुझे इस सवाल से पहले एक बात आपसे जाननी है, जो अगला क्वेश्चन है अभी के करंट के एग्जाम का बहुत अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको कहूं कि कुछ डाटा इनका औसत बताइए, एक्स माइनस चार, एक्स प्लस पांच, एक्स, एक्स माइनस आठ, इनका औसत बताइए क्या होगा। चार आंकड़े, चार डाटा, इनका average निकाल के बताइए मेरे बच्चे क्या होगा। तो आपका जवाब होगा कि सर आपने तो सिखाया है, मूर्ख वाला तरीका, अनपढ़ वाला तरीका, कोई भी औसत मान लो जो आपका मन करे। एक्स मान लेते हैं आप, एक्स से कितना कम चार, ये एक्स से कितना ज्यादा पांच, ये जीरो, ये आठ, तो मेरे बेटे आठ और चार बारह, बारह कम और पांच ज्यादा, तो बारह में पांच गया सात कम अभी, तो सात को बांटो कितने आंकड़ों पे, एक दो तीन चार पे, तो चार एकम चार बचा तीन, चार सात अट्ठाईस, चार पांच बीस, यानी औसत में एक पॉइंट सात पांच की कमी होगी, यानी एक्चुअल औसत ही होगा। अब इसी बात पे सवाल बना के मेंस में डाल दिया, ध्यान से समझना सवाल।
सवाल में कह रहा है कि भाई छह लड़कियाँ हैं और छह लड़कियों का औसत एक्स है। छह लड़कियों का मेरे प्यारे बच्चों औसत है एक्स। अब कह रहा है भाई चार लड़कियाँ और शामिल कर दी जिनके नंबर इतने इतने और इतने थे। चार लड़कियाँ शामिल और कर दी जिनके नंबर इतने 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 थे, यानी <clears throat> एक का नंबर एक्स माइनस दो था, एक का एक्स प्लस चार था, एक का एक्स प्लस आठ था और एक का मेरे बच्चे एक्स प्लस दस था। ये तो सिर्फ सवाल लिखा है, जो कह रहा था वो लिखा। चार नई लड़कियाँ शामिल हो गई तो कह रहा जी पूरी क्लास की average बतानी है मेरे प्यारे बच्चों क्या होगी। बेहतरीन तरीका एक्सप्लेन कर रहा हूं, आओ भाई कुल मिला के छह और एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, यानी दस बच्चे हो गए, छह चार दस बच्चे हो गए, सभी का औसत बताना। तो मेरे बेटे औसत कैसे निकालेंगे? आप कहेंगे सर अपनी तरफ से कुछ भी मान लेते, क्या माने, एक्स मान लेते हैं, मान लिया जी, ये जीरो है, ये दो कम है, ये चार ज्यादा है, ये आठ ज्यादा है, ये दस ज्यादा है, ठीक है सर। अब क्या करें, देखो यार दस और आठ अठारह, अठारह और चार बाईस, बाईस में से दो गया बीस, यानी अभी भी कुल मिला के बीस ज्यादा है। और बीस ज्यादा कितने आंकड़ों पे बन रहा है, छह और एक सात आठ नौ दस आंकड़ों पे बीस ज्यादा, तो औसतन दो ज्यादा होगा, तो नया औसत एक्स प्लस टू होगा। बस कुछ है ही नहीं मेरे बेटे, बेहद ही आसान आसान सवाल मीन्स में आ रहे हैं, बस कॉन्सेप्ट ध्यान से सीखने की कोशिश करिए, सब कुछ वहीं से आना है। आइए मेरे दोस्तों देखिए, बहुत ही प्यारा सवाल है। कहता है average of the height of 286 students of school is 50। कहता है एक स्कूल के सारे के सारे 286 बच्चों की average हाइट 50 है। अब कह रहा है कि इसी स्कूल में भाई लड़के होंगे और कुछ लड़कियाँ होंगी, तो कहता है लड़के लड़कियों की हाइट जो है इनका average है तिरपन यूनिट, सारे लड़कों की हाइट का average है तिरपन, जबकि सारी लड़कियों की average हाइट है इकतीस। मेरे बच्चे इन सवालों को करने में नानी याद आ जाती बच्चों के, और आप देखो कैसे चुटकियों में उठाएँगे, ध्यान से समझ। भाई ये बताओ कि इस बार average दे रखा है कि निकालना है? आप कहेंगे सर दे रखा है। उसने कहा कि भाई सारे बच्चों का कुल मिला के औसत है पचास, निकालना नहीं है सर, दे रखा है पचास, तो औसत है मेरे बच्चे पचास। कितना है मेरे बच्चे पचास, मुझे निकालना नहीं, दे रखा है, लेकिन मुझे लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात नहीं दे रखा, निकालते हैं सर आइए। अब ये बताओ मेरे प्यारे बच्चों, अगर सभी का औसत पचास है, जबकि सवाल में कह रहा है कि सभी लड़कों का औसत तिरपन है और सभी लड़कियों का औसत जो है वो इकतीस है, तो सवाल में पूछ रहा है what will be the ratio of the total heights of boy and total heights of girls. तो हमें सबसे पहले ये देखना है कि बॉय और गर्ल की संख्या का अनुपात क्या होगा। तो देखो मेरे बच्चे ध्यान से, भाई बताओ सभी का औसत होना चाहिए था पचास, इस बार हम मान नहीं रहे हैं मेरे बेटे, इस बार ठीक है, दे रखा है पचास। अगर पचास है तो ये कितना ज्यादा है? तीन ज्यादा। कितने लड़कों पे है? बी लड़कों, मान लेते हैं बी लड़के, इतना ज्यादा होना चाहिए। पचास है कितना? उन्नीस कम। उन्नीस कम कितनी लड़कियों पे? जी लड़कियों पे। मेरे बेटे मैंने आपको कहा था कि औसत एक ऐसा नंबर होता है जो सब में बराबर बराबर बांट देता है। ज्यादा वाले से कुछ ले लेना, कम वाले को कुछ दे देना, बराबर कर देना, दैट इज योर average. तो इस बार हमने निकालना नहीं है, औसत दे रखा है पचास, तो ये पचास से इतना ज्यादा, ये पचास से इतना कम, तो जितना यहां ज्यादा होगा उतना ही यहां कम होगा। यही कहानी तो हम समझे थे मेरे बेटे, average कहते हैं इसी को। तो यहां से मेरे बेटा ये बात समझ में आई कि बॉय इज टू गर्ल का रेशियो अगर आप निकालोगे, जी नीचे ले आओगे तो आएगा उन्नीस बटे तीन, यानी लड़कों की संख्या उन्नीस है मेरे बेटे, तो लड़कियों की संख्या आ गई तीन। यानी लड़के उन्नीस हैं तो लड़कियां हैं तीन, लड़के उन्नीस हैं तो लड़कियां हैं तीन, मतलब अगर लड़के उन्नीस हैं तो लड़कियां हैं तीन। आपने कहा जी ओके रिपोर्ट है। अब कह रहे हैं लड़कों की टोटल हाइट बताओ, तो भाई लड़कों की average हाइट कितनी है? तिरपन, तो उन्नीस लड़कों की टोटल हाइट उन्नीस गुना तिरपन। और कह रहे हैं लड़कियों की average हाइट कितनी? इकतीस, तो तीन लड़कियों की टोटल हाइट कितनी होगी? तीन गुना इकतीस। ये रेशियो पूछ रहा है। आप कहें कि क्या सर हमें एग्जैक्ट वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमसे पूछा क्या है? रेशियो पूछा है। और रेशियो निकालने के लिए हमें 286 स्टूडेंट की जरूरत नहीं है, हमें तो लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात चाहिए, वो हमें मिल गया उन्नीस अनुपात तीन। अब ये हो गया लड़कों की टोटल हाइट का अनुपात और ये हो गया लड़कियों की टोटल हाइट। अब आप कहें सर हाँ पेपर में कैसे करें? मत करो भाई, तुम तो सिर्फ थोड़ा दिमाग दौड़ाओ। क्या इन दोनों रेशियो में कुछ कॉमन आ रहा है? भाई उन्नीस तीन या इकतीस से घट रहा नहीं, तिरपन तीन या इकतीस से घट रहा नहीं, तो इसका मतलब लड़कियों की जो हाइट होगी इकतीस तीन तिरानवे होगी। तो जो भी ऑप्शन तिरानवे दे रहा है लड़कियों की हाइट, वो मेरा आंसर। ये इक्यानवे दे रहा है नहीं है, ये इकतीस दे रहा है नहीं है, ये बासठ दे रहा है नहीं है, तो मेरे बच्चे मेरा ऑप्शन सी ठीक होगा, एक हजार सात अनुपात तिरानवे, एक हजार सात अनुपात तिरानवे। मेरी बात समझे? मैं फिर से आपको एक्सप्लेन करता हूं, ध्यान दें। भाई सवाल में कह रहा है कुछ लड़के हैं बाकी लड़कियां हैं, टोटल बच्चे जितने भी उसकी हमें जरूरत नहीं है। लड़कों का औसत तिरपन है, लड़कियों का औसत इकतीस है, सभी का औसत पचास है। देखो मेरे बेटे, इससे पहले हम औसत मानते थे, इस बार औसत दिया हुआ है। तो भाई औसत का मतलब होता है ये औसत से जितना ज्यादा है और ये औसत से जितना कम होगा, तो जितना ज्यादा वाले से लोगे मेरे बेटे उतना ही तो कम वाले को दोगे। तो यहां से जितना लोगे उतना ही कम वाले को दोगे। तो यहां हर एक लड़, यहां भाई औसत तीन ज्यादा है, कितनों पे? बी लड़कों पे। तो यानी बी लड़कों में कुल मिला के इतना दिया, इतना ले लिया हमने, वो इतने ज्यादा थे। और यहां लड़कियां कितनी कम है? उन्नीस औसत से। कितनी लड़कियां? जी लड़कियां, तो इतना लड़कियों में बांट दिया, तो दोनों ही वैल्यू बराबर होगी। रेशियो लेंगे तो बॉय गर्ल का रेशियो आ गया उन्नीस तीन। इसका मतलब मेरे बेटे ये आ गया कि मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, लड़के उन्नीस हैं तो लड़कियां तीन है, लड़के उन्नीस हैं तो लड़कियां तीन है। अब बेटे एक बात बताओ, अगर लड़के उन्नीस है और लड़कों का औसत तिरपन है तो टोटल हाइट उन्नीस गुना तिरपन होगी। लड़कियां तीन है और लड़कियों की हाइट तीन है, इकतीस average हाइट, तो तीन लड़कियों की टोटल हाइट इतनी हो गई, इनकी इतनी। अब मुझसे रेशियो पूछ रहा है तो मैंने रेशियो निकाल दिया। आप कहें सर टू एटी सिक्स की जरूरत क्यों नहीं है? क्योंकि अगर दो सौ छियासी को उन्नीस अनुपात तीन में आप बांटोगे भी, उन्नीस अनुपात तीन में बांटोगे भी, तो ये उन्नीस और तीन बाईस, बाईस से कम बाईस, बाईस तीन छियासठ, तो ये आएगा तेरह, तो ये वैल्यू आएगी उन्नीस गुना तेरह और ये आएगा तीन गुना तेरह। ये टोटल लड़कियाँ होंगी और ये टोटल लड़के होंगे, समझ रहे हैं? अब यहाँ उन्नीस गुना तेरह करेंगे या तीन गुना तेरह तो रेशियो निकालते तेरह से तेरह कट जाएगा, इसलिए उस चीज की मेरे प्यारे बच्चों जरूरत नहीं है। अभी की करंट का मींस का क्वेश्चन बहुत प्यारा सवाल है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये भी अभी के पेपर के क्वेश्चन है। देखिए बहुत सारे सवाल average के मिश्रण से भी जल्दी से किए जा सकते हैं, लेकिन चूँकि मैं पढ़ा ही यहाँ पे आपको average रहा हूँ तो इसलिए मेरी कोशिश होगी हर कॉन्सेप्ट average के थ्रू आपको क्लियर कराऊं। इस सवाल में कह रहा है कि during school excursion each student of junior school was charge rupees three twenty five. कहता है जूनियर स्कूल जो है उससे हर बच्चे से तीन सौ पच्चीस रुपए चार्ज किया गया है, और भैया एक सीनियर स्कूल है उससे हर बच्चे से चार सौ रुपए चार्ज किया गया है। और कह रहा है जूनियर स्कूल के अस्सी बच्चे हैं, सीनियर स्कूल के बच्चों की संख्या हमें बतानी है, और कह रहा है सभी का ऑन ऑन average तीन सौ बावन आया। यानी मेरे प्यारे बच्चों average निकालना नहीं है, दे रखा है, तीन सौ बावन average दिया हुआ है। अगर तीन सौ बावन मुझे average दे रखा है तो यानी average एक ऐसा नंबर होगा जो दोनों को बैलेंस कर रहा होगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो दोनों को बैलेंस करने वाला नंबर चाहिए। आइए अब आप ऐसे सोचिए, होना चाहिए तीन सौ बावन, तीन सौ बावन से कितना कम है तो आप कहेंगे सत्ताईस कम, तो सत्ताईस कम है कितने बच्चों पे? जे बच्चों पे, तो इतने की कमी। ये तीन सौ बावन से कितना ज्यादा है? अड़तालीस ज्यादा। कितने बच्चों पे? एस बच्चों पे। तो यानी यहाँ एस बच्चों से अड़तालीस के हिसाब से इतने नंबर लिए और इन बच्चों को सत्ताईस के हिसाब से जे बच्चों को इतने नंबर दिए, और ये जितने यहाँ से दे रहे, दे रहे हैं उतने यहाँ से लेंगे, यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट बराबर होगा। तो काटेंगे तीन नीम सत्ताईस, तीन सोलह अड़तालीस, तो यहाँ से रेशियो आएगा जूनियर अपॉन सीनियर, रेशियो आएगा मेरे बच्चे सोलह यहीं और नौ बटे में। यानी जूनियर स्कूल में सोलह बच्चे थे तो सीनियर स्कूल में नौ बच्चे थे। फिर से समझाता हूँ, देखिए पीछे average दे रखा होता था ना, निकालना होता था, यहां average दे दिया, नंबर में गेम घुमा रहा है। बात तो एक ही है भाई, तीन सौ बावन average दिया है, <coughs> ये तीन सौ बावन से कितना कम था? सत्ताईस, तो यानी हर नंबर से सत्ताईस घटेगा, मतलब सत्ताईस कम है औसत से, तो जे बच्चों पे कितने की कमी है? इतने की। और यहाँ हर नंबर औसत से अड़तालीस ज्यादा, तो एस बच्चों पे इतने ज्यादा हो गए, तो ये जितना ज्यादा उतना ये कम, दोनों बराबर होगा, रेशियो निकाल दिया। यानी मेरे भाई जूनियर स्कूल में अगर सोलह यूनिट बच्चे हैं तो सीनियर स्कूल में नौ यूनिट बच्चे, जबकि सवाल में कह रहा है जूनियर में जो बच्चे हैं वो अस्सी, तो सोलह यूनिट अस्सी है तो एक यूनिट की वैल्यू पांच है, तो नौ यूनिट की वैल्यू नौ पांच पैंतालीस, यानी सीनियर स्कूल में पैंतालीस बच्चे हैं। सीनियर स्कूल में मेरे प्यारे बच्चों कितने बच्चे हैं? पैंतालीस बच्चे। सिंपल बात, कुछ नहीं, हम इसे मिश्रण से भी कर सकते हैं। मिक्सचर एंड एलिगेशन जो है वो average के बाद ही बना है, average बड़ी चीज है। <coughs> देखिए मेरे भाई, देखो अभी तक जो सवाल थे वो ऐसे थे कि भाई तीन लड़के हैं, तीन लड़कों के औसत अठहत्तर है, दो लड़कियाँ हैं, दो लड़कियों के औसत पचास है। आपसे सवाल में पूछ रहा है कि भाई सभी का कंबाइंड average बताइए। तो यहाँ आप क्या करते थे, अपनी तरफ से औसत मान लेते थे। कैसे मानते थे सर? देखो औसत मानते थे तो आप मान लेते थे अपनी तरफ से, मान लिया जी साठ मान लिया मैंने, सत्तर मान लिया, जो मर्जी मान लो, मैंने सत्तर मान लिया मान लीजिए। अगर मैंने सत्तर मान लिया तो आठ ज़्यादा सत्तर से, तीन पे कितना ज़्यादा चौबीस। ये माना हुआ था, दे नहीं रखा था, माना हुआ था, बिल्कुल ठीक है। और ये सत्तर से कितना कम है बीस, तो दो पे चालीस कम, तो बेटे चालीस कम चौबीस ज़्यादा, अभी भी कितना कम है सोलह कम। अब सोलह की कमी कितनों पे बटेगी सर? बटेगी तीन और दो पाँच पे, तो ये आएगा तीन पॉइंट दो, यानी तीन पॉइंट दो की कमी। तीन पॉइंट दो की कमी सत्तर पे, तो ये आएगा कितना छियासठ पॉइंट आठ, यानी नया औसत छियासठ पॉइंट आठ होगा। समझ रहे हैं? अब ध्यान से समझना मेरी बात है। अब मैं आपको सवाल में ये कह रहा हूं कि भाई औसत छियासठ पॉइंट आठ, औसत छियासठ पॉइंट आठ, तो औसत छियासठ पॉइंट आठ है तो ये बताओ छियासठ पॉइंट आठ से कितना बड़ा है? छियासठ पॉइंट आठ से कितना बड़ा है? तो आप कहेंगे ग्यारह पॉइंट दो बड़ा है। कितनों पे जी? तीन पे। तो कितना बड़ा हो गया? तैंतीस पॉइंट छह बड़ा हो गया, यानी औसत से ये इतना ज्यादा है। ये छियासठ पॉइंट आठ से कितना कम है जी? सोलह पॉइंट आठ कम है। कितनों पे? दो पे। तो कितने की कमी है? दो आठ सोलह, दो छह बारह और एक तेरह, दो एकम दो एक तीन, तैंतीस पॉइंट छह। तो मेरे बच्चे आप ये देखेंगे कि यहाँ से तैंतीस पॉइंट छह ये ज्यादा है तो इससे ले लेंगे, और यहाँ तैंतीस पॉइंट छह था कम था तो इससे इसको दे दिया, यानी जितना हमने इससे लिया है उतना ही हम इसको देंगे, यही तो average है। तो या तो आपको average दे रखा होगा, अगर दे देगा तो फिर आपसे इनका रेशियो पूछ लेगा, समझ रहे हैं? या फिर क्या होगा, ये नंबर दे देगा और average पूछ लेगा। अगर इसी सवाल में मान लीजिए मैं आपसे पूछता कि भाई ये बताओ लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात क्या होगा, आपको मान लो ये नहीं दे रखा होता, फिर आप क्या करते, फिर आप ये कहते हैं कि यार ग्यारह पॉइंट दो ज्यादा कितनों पे, बी लड़कों पे, और यहां मेरे भाई सोलह पॉइंट आठ कम कितनों पे, जी पे, तो ये वैल्यू बराबर होगी। अब बी अपॉन जी, ये सोलह पॉइंट आठ बटे ग्यारह पॉइंट दो, देखो डेसिमल से डेसिमल उड़ जाता, हाँ जी, बाकी से काट देते, काटते तो मेरे बच्चे रेशियो आ जाता तीन अनुपात दो, छप्पन तीन एक सौ अड़सठ होता, छप्पन दूनी एक सौ बारह, यानी लड़के लड़कियों की संख्या का अनुपात वही तीन अनुपात दो आ जाता। तो बात को कई बार सीधा पूछ लेता है या फिर बात को घुमा के उल्टा पूछ लेगा, काम उसका यही है। मेरी बात समझ रहे हो? हाँ या ना? किसी भाई को कोई दिक्कत है यहां तक? नहीं। अब सवाल को आगे पूछ रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं भाई तीन लड़के, तीन लड़के मेरे बच्चों ध्यान देना, इनके औसत है एक्स मार्क्स पर स्टूडेंट, दो लड़कियां हैं, इनके औसत है वाई मार्क्स पर स्टूडेंट। आपने कहा ओके। अब साथ में ये कह रहा है कि यार एक्चुअल में ना इन सभी का औसत 50 मार्क्स पर स्टूडेंट दिया हुआ है, ये average है, ये इन सभी का औसत और ये दिया है।
ये औसत मेरे प्यारे बच्चों दे रखा। यहां तक क्वेश्चन की स्टेटमेंट आपको गिवन मिलेगी कि भाई तीन लड़कों का औसत इतना है, दो लड़कियों का औसत इतना है, और सभी का कंबाइंड average 50 मार्क्स पर स्टूडेंट है। अब यहां से कहेगा यदि, यदि माने एक नया सवाल बना रहा इसी सवाल की स्टेटमेंट के बाद, यदि इफ हम पहले वाले औसत में दो बढ़ा दें, यानी अब नया औसत x प्लस दो हो जाए पहले वाले बच्चों का, समझ रहे हैं? वो इस भाषा को कैसे भी कह सकता है, वो ये भी कह देगा कि यार तीन लड़कों का औसत यदि मान लो x ना होके x प्लस टू होता, मतलब दो ज्यादा होता, तो बताओ भाई फिर नया औसत क्या हो जाता। तो आपने कुछ नहीं करना, आपने ये सोचना था यार देखो अगर x रहता औसत तो तो उसने दे ही रखा पचास, ये x हो ये y हो तो औसत पचास दे ही रखा। अब कह रहा है कि अगर इसका औसत दो ज्यादा होता तो भैया तीन बच्चों पे दो ज्यादा होता तो कितना ज्यादा हो जाता, छह ज्यादा हो जाता। अब ये छह जो है कितनों मटेगा, तीन और दो पांच में, यानी एक पॉइंट दो औसत और बढ़ा दो तो नया औसत एक पॉइंट दो बढ़ा दो, यानी इक्यावन पॉइंट दो हो जाएगा बस। समझ रहे हैं मेरी बात? अब इस चीज पे दिमाग लड़ाएगा। आइए कहता जी छह संख्याओं का औसत बत्तीस है, छह संख्या है, आराम से सुनना, छह संख्याओं का औसत बत्तीस है, दे रखा है। यदि पहली तीन संख्याओं का, कहता जी तीन नंबर का जो average है <clears throat> वो क्या है हमें नहीं पता, मान लो एक्स है, और अगली तीन नंबर का, छह में से तीन हो गई तो लास्ट की तीन है, इनका औसत मान लीजिए वाई है, लेकिन कह रहे हैं छठवां नंबर का जो औसत है वो बत्तीस है, छठवां संख्याओं का जो औसत है वो बत्तीस है। यहां तक की बात करा, कह रहा पहले तीन नंबर का औसत मान लो एक्स है, अगले तीन का वाई है, और छठवां संख्याओं का औसत बत्तीस है। अब कह रहा है कि अगर पहली तीन संख्याओं में दो दो बढ़ा दे, कहता है अगर यहां हर एक संख्या का औसत दो दो बढ़ा दिया जाए तो भाई तीन नंबर पे दो दो से बढ़ाओगे तो कितनी वृद्धि हो जाएगी, छह की, यानी कुल मिला के वो कह रहा है भाई पहले में छह बढ़ा दें और आखिरी तीन संख्याओं में हर एक से चार चार घटा दिया जाए, तो अगर हर एक से चार चार घटाओगे तो तीन नंबर में कितना घट जाएगा, बारह, तो यहां बारह घटाओगे, यहां छह जोड़ोगे, इसका मतलब सर इसका मतलब ये हो गया कुल मिला के छह की कमी कर दोगे, क्योंकि एक्स और वाई के हिसाब से औसत तो उसने दे रखा था बत्तीस, आप कुछ अल्टरनेट करने जा रहे हैं, आप कुछ चेंज करने जा रहे हैं, तो मेरे बच्चे जो चेंज होगा उसे और सेट करो, तो तीन और तीन छह नंबर, छह पे छह घटाओगे तो मतलब औसत में एक की कमी करोगे, तो नया औसत इकतीस हो जाएगा, नया औसत इकतीस हो जाएगा, नया औसत मेरे प्यारे बच्चों इकतीस हो जाएगा। समझे मेरी बात को? अगर आप नहीं समझे हैं और आप इसके साथ कुश्ती करना चाहते हैं तो फिर आपको ऐसे करना पड़ेगा सवाल कि भाई छह संख्याओं का औसत बत्तीस है तो छह संख्याओं का योग कितना होगा, बत्तीस गुना छह, ठीक है जी। अब कह रहा है कि पहली तीन संख्याओं में दो दो बढ़ा दो, तो दो के हिसाब से तीन संख्याओं में कितना बढ़ गया, इतना, और कहता है आखिरी तीन में चार चार घटा दो तो इतना घट गया। तो अब ये आ गया नया जोड़, और कहता है छह संख्या नया औसत बताओ। तो क्यों इतने झमेले में जाना जब हमें अच्छी बातें पता है, अनपढ़ों वाला दिमाग है, तो सीधा सीधा सोल्व करेंगे। अब आइए आगे।
आइए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम चलते हैं टाइप थ्री पर। टाइप थ्री क्या कहता है? टाइप थ्री में क्या होगा कि आपको average दिया हुआ होगा, औसत दिया गया होगा और जो संख्याएं मिसिंग है वो निकालनी होगी, मिसिंग नंबर निकालना होगा व्हेन average इज गिवन. आइए मेरे दोस्त, यानी यहाँ आपको औसत निकालना नहीं है, औसत दे रखा है और फिर संख्याएं पूछी हुई है। कहते हैं यदि चार संख्याओं का औसत पचास है, तीन संख्याएं चालीस, अड़तालीस, इक्यावन और एक चौथी संख्या। कह रहे हैं इन चारों ही संख्याओं का औसत पचास है, चारों ही संख्याओं का औसत पचास है, मतलब औसत में कोई चेंज नहीं होगा, औसत गिवन है, चेंज होगा तो केवल किसमें मेरे प्यारे बच्चों, नंबर। अब आप ऐसे सोचिए कि औसत है पचास, होना चाहिए पचास, ये कितना कम है दस, ये कितना कम है दो, ये कितना ज़्यादा एक। और सर औसत की कहानी है कि अगर कोई नंबर average होगा तो वो हर एक डाटा से जितना कम जितना ज़्यादा है लास्ट में उसे बैलेंस कर देगा, जीरो ले आएगा। तो ये देखिए दस और दो बारह ज़्यादा एक कम, दस और दो बारह ज़्यादा एक कम, यानी अभी भी ग्यारह कम, दस और दो बारह कम एक ज़्यादा यानी ग्यारह कम। इसका मतलब हर हाल में यह आंकड़ा औसत से ग्यारह ज़्यादा होगा, क्योंकि तभी तो ये बैलेंस जीरो होगा, तभी तो ये बैलेंस जीरो होगा। तो पचास से ग्यारह ज़्यादा मतलब मेरे प्यारे बच्चों ये आंकड़ा होगा इकसठ। कितना होगा मेरे बच्चे, इकसठ। आइए, जहां पर भी जिस भी बिंदु पर आपको दिक्कत हो वीडियो रोकिए, दोबारा से करने की कोशिश करिए। हर एक बार नियम यही लगाना है। कहते हैं यदि पांच संख्याओं का औसत चालीस है, चार संख्या, ये सवाल मैं अपनी तरफ से दे रहा हूँ, थोड़ी देर में फिर आपको कराऊंगा पेपर के क्वेश्चन। एक नंबर तीस है, एक उनचास है, एक बयालीस है, एक सैंतीस है। पांचवी संख्या क्या है हमें निकालनी है और पांचों संख्याओं का औसत है चालीस। आपने कहा ठीक है सर, होना चाहिए औसत चालीस है तीस, कितना कम दस, कितना ज़्यादा सर नौ, कितना ज़्यादा सर दो, कितना ज़्यादा सर ना कम तीन। तो मेरे बच्चे दस और तीन तेरह कम, नौ और दो ग्यारह ज़्यादा, ग्यारह ज़्यादा तेरह कम, तो अभी भी दो कम हुआ और ये दो कम है तो मेरे बच्चे ये संख्या दो ज़्यादा होगी, तो ये नंबर चालीस और दो बयालीस होगा, यानी ये जो नंबर होगा ये औसत से दो ज़्यादा होगा, औसत से दो ज़्यादा होगा। क्या आप सहमत हैं? ये इस बार के मेंस का क्वेश्चन है, कितना आसान सा सवाल देखिए। कह रहा पच्चीस छियालीस वाई, ये कोई तीसरा नंबर है, सभी का औसत ग्यारह है, तो ये तीसरा नंबर बताना है क्या हो। तो मेरे बच्चे आप ये तो समझते ही हैं कि होना चाहिए पच्चीस, ना होना चाहिए औसत ग्यारह है, पच्चीस कितना ज़्यादा सर चौदह ज़्यादा, ये कितना ज़्यादा सर होना चाहिए ग्यारह, ये है कितना पैंतीस ज़्यादा।
तो बाबू ये पैंतीस और चौदह कितना हो गया, उनचास। अगर ये उनचास ज़्यादा है तो इसे फोर्टी नाइन ज़्यादा है तो इसे उनचास कम करना होगा। हाँ जी, यानी ये जो नंबर होगा ये औसत से उनचास कम, यानी ग्यारह माइनस उनचास, तो ये आएगा अड़तीस। किसका, माइनस का, क्योंकि जो बड़ा नंबर है उसी का साइन आता है, यानी माइनस थर्टी एट। बहुत सारे मेरे प्यारे बच्चे यूँ कहेंगे कि सर हम करते क्या है कि तीन संख्याओं का औसत ग्यारह है, तो तीन संख्याओं का योग ग्यारह तीन तैंतीस हो गया, दो संख्याओं का योग है पच्चीस और छियालीस कितना हो, छः पाँच ग्यारह, चार दो छः एक सात इकहत्तर, तो तैंतीस में से इकहत्तर घटा देंगे तो आएगा सीधा माइनस अड़तीस। बिल्कुल ठीक बात है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे हमें अच्छा मेथड सीखना है जो बड़े से बड़े लंबे से लंबे चौड़े सवाल में भी काम आए, है ना। यहीं पर अगर आंकड़े थोड़े ज़्यादा होते तो आपको ये वाला मेथड आसान लगता। आइए आराम से समझिए, दोनों चीज़ें समझा रहा हूँ। अब इसे मन ही मन में करिए, अब जोड़ने की जरूरत नहीं, मन ही मन में करिए। मन ही मन में करेंगे तो ये कहेंगे सर वो सर दीर्घा पंद्रह, कितना कम एक, चार ज़्यादा, तीन कम, जीरो। तो भैया तीन और एक चार कम और ये चार ज़्यादा, तो यानी कुल मिला के जीरो का डिफरेंस आया। फिर से समझा दो, कहता पांच आंकड़े हैं, एक दो तीन चार पाँच, सभी का औसत पंद्रह, एक्स का मान ज्ञात करना। ये पंद्रह से एक कम, ये चार ज़्यादा, ये पंद्रह से तीन कम, ये जीरो, तो तीन और एक चार कम, चार ज़्यादा, मतलब जीरो आ गया। इसका मतलब ये आंकड़ा औसत के बराबर ही होगा, मतलब पंद्रह ही होगा, यानी औसत से जीरो कम या ज़्यादा ही होगा, मतलब पंद्रह आंसर होगा। समझे कि नहीं? अब देखिए कह रहा है इन सभी का औसत पंद्रह, भाई इसका होना चाहिए था पंद्रह है सात, कितना कम आठ, ये कितना कम सर चार, ये जीरो, इसके बारे में तो पता लगाना है कितना कम एक, ये कितना कम छः, ना छः ज़्यादा, ये पंद्रह से कितना ज़्यादा दस। अब बुद्धि दौड़ानी क्या सर, आठ और चार बारह, बारह और एक तेरह, तेरह कम है, दस और छः सोलह ज़्यादा, तो सोलह ज़्यादा तेरह कम, यानी अभी भी तीन ज़्यादा बन रहा है, जबकि average दिया हुआ है तो मुझे डिफरेंस जीरो लाना होगा, तो हर हाल में मुझे ये आंकड़ा औसत से तीन कम करना होगा, तभी तो जीरो आएगा। तो औसत कितना है जी पंद्रह, पंद्रह से तीन कम करूंगा तो ये औसत आंकड़ा आएगा बारह, ये आंकड़ा आएगा बारह। क्या आप सहमत हैं मेरी बात से? ये आंकड़ा कितना आएगा मेरे बच्चे बारह। मन ही मन में कर देना, धीरे धीरे समझते जाइए। अब इसे अलग से लिख के दिखाता हूँ। कहता जी बीस, चालीस, सत्तर, सत्तर, अस्सी। इस सूची में एक और नंबर शामिल करना है ताकि सभी का औसत साठ हो जाए। कह रहा जी वो नंबर बताइए क्या होगा। तो मेरे बच्चे आपने दिमाग दौड़ाना कि नंबर क्या होगा। तो ये बीस से कितना, साठ से कितना कम है चालीस, ये साठ से बीस कम है, ये दस ज़्यादा दस ज़्यादा, दोनों को लिख देता हूँ बीस ज़्यादा, क्योंकि ये दस और दस बीस, ये कितना ज़्यादा जी बीस ज़्यादा, तो बीस और बीस चालीस ज़्यादा, चालीस से चालीस गया। अगर यहाँ मेरे बच्चे बीस कम है तो इस आंकड़े को बीस ज़्यादा करना होगा, क्योंकि औसत का मतलब है डिफरेंस जीरो करना। अगर ये बीस कम है कुल मिला के तो यहाँ बीस ज़्यादा करना होगा, तो साठ में बीस जोड़ेंगे तो अस्सी। तो यह आंकड़ा मेरे बच्चे आपको क्या करना होगा, अस्सी करना होगा। क्या आपको समझ आई मेरी बात? बहुत बढ़िया।
ये पेपर का सवाल है, करिए। कह रहा है 24 मई 2008 को मैक्सिमम टेम्परेचर है दिल्ली, कोलकाता और मुंबई का। तो आपने बताना है चेन्नई का मैक्सिमम टेम्परेचर क्या होगा कि सभी का औसत 35 आ जाए, कि सभी का औसत 35 आ जाए। मन मन में करना है भाई, ऐसे देखो सभी का औसत क्या लाना है 35 है, यहाँ इसका कितना है 35 है, तो ये तो खत्म। हमें तो कितना ज़्यादा कितना कम उस पर जाना है, कितना कम है 2 कम है, ये कितना कम है 1 कम है, तो मेरे भाई ये 2 कम, ये 1 कम, ये 0 है, तो अभी कुल मिला के 3 कम आ गया। तो जो चेन्नई होगा उसका औसत टेम्परेचर 3 ज़्यादा होगा, तो औसत दे रखा है 35, 35 से 3 ज़्यादा मतलब नया आंसर होगा 38। क्या होगा मेरे बच्चे 38। अगर मैं लिख के समझाऊं तो मन ही मन ना करके आप ऐसे करेंगे भाई, एक शहर का 35 है, अगले का 33 है, उससे अगले का 34 है, उससे अगले का आपको बताना है सभी का 35 है। तो भैया ये तो 0 ज़्यादा कम है, ये 2 कम, ये 1 कम, तो कुल मिला के पूरा ग्रुप 3 कम बता रहा है, तो इसे 3 ज़्यादा करना होगा। तो 35 में 3 जोड़ा 38, तो यह आंकड़ा मेरे प्यारे बच्चों 38 हो जाएगा। सहमत है? देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये आपके पेपर का क्वेश्चन है, ये आपके पेपर का क्वेश्चन है। सवाल में कह रहा है during a donation drive week of a school student determined to donate an an average sum of rupees eight thousand on each working day. यानी उन्होंने ये निश्चय किया कि भाई हम हर दिन का आठ हज़ार रुपये का दान इकट्ठा करेंगे और इसमें संडे शामिल नहीं है, मतलब छः दिन हम काम करेंगे और आठ आठ हज़ार रुपये हर दिन के हिसाब से हम दान करेंगे। कहता है पाँच दिनों का डोनेशन दे रखा है मंडे टू फ्राइडे, तो कह रहा है जी बताइए फिर छठा दिन यानी शनिवार को डोनेशन कितना होगा। तो आप कहेंगे average हमें कितना चाहिए आठ हज़ार, तो ये आठ हज़ार से कम है, ये भी है, ये भी, ये भी, ये भी, यानी सारे ही सब पाँचों के पाँचों दिन जो है मेरे बच्चे वो आठ हज़ार से कम है। तो इसका मतलब जो छठा दिन होगा उस दिन हर हाल में मुझे आठ हज़ार से बहुत ज़्यादा डोनेशन करनी पड़ेगी इकट्ठी, क्योंकि ये तो सारे कम है। तो ये देखो आठ हज़ार से कम है, ये भी आठ हज़ार से कम है, ये भी आठ हज़ार से कम है। केवल एक ऑप्शन था ही मेरा आंसर हो गया, केवल एक ऑप्शन था मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर हो। ये पेपर का क्वेश्चन है। अब मैं इसे तरीके से बताता हूँ पेपर में सोल्व, अगर आपको डिटेल करना हो तो कैसे सोल्व करना, बहुत ध्यान से समझिए हर एक चीज को।
देखिए मेरे दोस्त, कहता जी डोनेशन आठ हजार रुपये डेली की उठानी है। पहले दिन बहत्तर सौ तीस है, अगले दिन चौंसठ सौ पैंतीस है, अगले दिन उनहत्तर सौ सत्ताईस है, उससे अगले दिन अड़सठ सौ पचपन है और उससे अगले दिन पैंसठ सौ बासठ है, पैंसठ सौ बासठ है। आइए मेरे दोस्तों, अब हमें देखना ये आठ हजार से कितना कम है, तो सर ये है सात सौ सत्तर कम। ये आठ हजार से कितना कम है भैया, ये आएगा पंद्रह सौ पैंसठ, ये भैया तिहत्तर, एक हजार तिहत्तर कम, ये आएगा मेरे भाई ग्यारह सौ पैंतालीस और भैया ये आएगा चौदह सौ अड़तीस। पक्का। अब इन्हें जोड़ लीजिए, देखो पाँच पाँच दस आठ अठारह और तीन इक्कीस का एक असल दो, दो और सात नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, बाईस चार छब्बीस, छब्बीस तीन उनतीस का नौ हासिल दो, दो सात नौ, नौ और पाँच चौदह, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस हासिल एक, एक और एक दो तीन चार पाँच, तो यानी कुल मिला के ये सारे आंकड़े औसत से पांच हजार नौ सौ इक्यानवे कम है। तो जो आखिरी आंकड़ा होगा वो औसत से, औसत कितना है आठ हजार, आठ हजार से इतना ज्यादा होगा, जोड़ोगे तो आएगा तेरह नौ सौ इक्यानवे, जो कि आपका ऑप्शन बी। पेपर वाला जानता है कि मुझे इतनी कैलकुलेशन नहीं करानी, इसलिए वो बेसिक समझ पे सवाल डाल गया, ऑप्शन ऐसे बना गया कि आप आसानी से सोल्व करें, बट कोई नहीं, आप समझने की कोशिश करते रहें और कुछ नहीं। पढ़िए जी, the average weight of the first thirteen percent among fourteen percent is seventy eight kilogram. चौदह व्यक्तियों में से पहले तेरह व्यक्तियों का औसत वजन अठहत्तर किलोग्राम, यानी कुल मिला के लोग हैं चौदह, चौदह में से तेरह आदमी, यानी तेरह मेंबर हैं, समझाने के लिए तेरह मेंबर का औसत है अठहत्तर किलोग्राम। बहुत बढ़िया। कहते हैं चौदहवें व्यक्ति का वजन भी सभी सब, अगर इसमें कहता है जो एक मेंबर और आ गया, जिसे हम इस एक मेंबर को हम फोर्टीन्थ नंबर कहेंगे, कौन से नंबर का आदमी है ये, फोर्टीन्थ नंबर का। अगर कहता है ये एक आदमी भी शामिल कर लें, यानी चौदहवें व्यक्ति का वजन भी शामिल कर दें, तो औसत वजन से उनतालीस किलो, सॉरी, चौदहवें व्यक्ति का वजन सभी चौदह व्यक्तियों के औसत वजन से उनतालीस किलोग्राम अधिक है। कह रहा है इस आदमी का जो वेट है वो सभी के average वेट से, मान लो सभी का average वेट ए है, तो इसका वजन average वेट से कितना ज्यादा है मेरे बच्चे, उनतालीस किलो ज्यादा, उनतालीस किलो ज्यादा है। तो कह रहा है चौदहवें व्यक्ति का वजन ज्ञात करिए क्या होगा, चौदहवें व्यक्ति का वजन ज्ञात करिए क्या होगा, ये लैंग्वेज है। अब जरा ध्यान देना, ऐसे समझो मेरे प्यारे बच्चों, हमारा नियम क्या है? हमारा नियम यह है कि भाई अगर औसत ए है तो होना कितना चाहिए था? ए है कितना? उनतालीस, यानी ये उनतालीस ज्यादा है। औसत हमने माना हुआ है ए है तो ए ही रहेगा क्योंकि ए से उनतालीस ज्यादा था। अगर मेरे भाई ये उनतालीस ज्यादा है तो ये उनतालीस क्या होना चाहिए? कम। ये उनतालीस कम होना चाहिए। और उनतालीस कम कितने लोगों पे होना चाहिए? तेरह लोगों पे। तो इसका मतलब हर एक का औसत से तीन किलोग्राम कम वेट है, यानी इन लोगों का औसत से तीन किलोग्राम कम है, यानी औसत होगा अठहत्तर और तीन इक्यासी किलो। यही सवाल में पूछा हुआ है कि भैया औसत क्या होगा। फिर से समझाता हूं। सवाल में कह रहा है तेरह आदमियों का वजन औसतन अठहत्तर है, एक आदमी और शामिल कर दे तो सभी का जो वजन है वो अगर मान लीजिए ए है तो इस आदमी का वजन ए प्लस थर्टीन है। हमारा नियम यह है कि अगर सभी का औसत ए है और इसका ए प्लस उनतालीस है तो ये औसत से उनतालीस ज्यादा है तो हर हाल में इनका वजन औसत से उनतालीस कम होगा, यानी उनतालीस कम होगा कितने लोगों पे? तेरह पे, तो हर एक में कितने की कमी होगी? तीन की। यानी यहाँ हर किसी का जो औसतन वजन है वो सभी के औसत से तीन किलो कम है, तो यानी सभी का औसत से तीन कम है और अठहत्तर है तो सभी का कितना होगा? अठहत्तर और तीन इक्यासी। उसने कहा कि ना ये मत बताओ, ये बताओ चौदहवें आदमी का वजन कितना है, तो average वेट कितना है? इक्यासी, और इसका average से उनतालीस ज्यादा है, तो आंसर आ जाएगा एक सौ बीस किलो, ऑप्शन डी। सहमत है भाई? छोटी छोटी बातें वर्बली सोल्व करने की। कहता जी एक स्कूल में चौंतीस बच्चे, कितने बच्चे मेरे बच्चे? थर्टी फोर स्टूडेंट है, एस माने स्टूडेंट है। सवाल में कह रहे हैं इन सबका औसत वजन बयालीस किलोग्राम है। कहता जी एक टीचर और शामिल हो गया और अब सभी का जो वजन है वो कहता है चार सौ ग्राम बढ़ गया, सभी का वजन चार सौ ग्राम बढ़ गया, यानी अब सभी का वजन बयालीस किलो चार सौ हो गया, बयालीस पॉइंट चार सौ किलोग्राम हो गया। आपने कहा ओके। तो भाई दो तरीके से बनेगा, एक थोड़ी देर बाद समझाऊंगा। एक तरीका ये होगा कि भाई टीचर के आने से सभी का वजन वजन चार सौ ग्राम बढ़ गया, मतलब टीचर का वेट सभी से इतना ज्यादा था कि हर एक केस में चार सौ ग्राम आ गया। उसे थोड़ी लेटर ऑन सीखेंगे, लेकिन अभी यही वाले मेथड से सीखते हैं। अब आप ये देखिए औसत होना कितना चाहिए था भाई? बयालीस चार सौ। देखिए कह रहा है चौंतीस बच्चों का इतना वजन है, टीचर शामिल कर दिया तो वजन इतना हो गया, तो होना चाहिए था बयालीस चार सौ है, बयालीस कितने की कमी? चार सौ ग्राम की, कितनों पे? चौंतीस पे। तो यानी चौंतीस बच्चों का चार सौ ग्राम के हिसाब से कितना वेट कम आया है, तो गुना करेंगे तो डबल जीरो, चार चौक सोलह, चार तीन बारह और एक तेरह, तो आंसर होगा तेरह हजार छह सौ ग्राम। एक हजार से भाग देंगे तो तेरह किलो छह सौ ग्राम ये कम आया। अगर ये तेरह किलो छह सौ ग्राम, तेरह पॉइंट छह किलोग्राम कम आ रहा है मेरे बच्चे, तो इसका टीचर का वेट सभी से तेरह पॉइंट छह ज्यादा होना चाहिए। क्या मेरी बात समझ पाए भाई? हाँ है ना। कह रहे एक स्कूल के चौंतीस विद्यार्थियों का औसत वजन बयालीस किलोग्राम है, यदि एक अध्यापक को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत चार सौ ग्राम बढ़ जाता है। अध्यापक का वजन बताइए क्या है। तो मेरे बच्चे अब ये बताइए कि जो टीचर है उसका वेट औसत से कितना ज्यादा होगा? तेरह किलो छह सौ ग्राम ज्यादा होगा। तो बयालीस में तेरह छह सौ जोड़ेंगे, बयालीस और तेरह पचपन और एक छप्पन, तो टीचर का वेट होगा छप्पन किलो। फिर से समझाता हूं, ध्यान देना। सवाल में क्या कह रहा है मेरे बेटे? सवाल में कह रहा है एक स्कूल के चौंतीस बच्चे, थर्टी फोर स्टूडेंट है, इसको दो तरीके से समझाऊंगा, पहले एक से समझा रहा हूं, बाद में जब सीक्वेंस आएगा तो वहां दूसरे से समझाऊंगा। कहते हैं एक स्कूल के चौंतीस विद्यार्थियों का औसत वजन बयालीस किलोग्राम, ठीक है जी, बयालीस के जी। कहता है इसमें एक टीचर भी आ गया, सिर्फ समझाने के लिए लिख रहे हैं, तो अब वजन हो गया बयालीस पॉइंट चार, बयालीस पॉइंट चार किलो, ठीक है जी। तो कहता है टीचर का वेट बताओ। तो इसे आप ऐसे सोचो कि होना चाहिए था बयालीस, औसत बयालीस पॉइंट चार होना था, है बयालीस, कितना कम, पॉइंट चार। तो पॉइंट चार की कमी कितनों पे भाई, चौंतीस पे। तो चौंतीस से गुना करोगे चार चौक सोलह, चार तीन बारह और एक तेरह, यानी हम ये कह सकते हैं कि इस ग्रुप का वजन औसत से तेरह पॉइंट छह कम है। और औसत क्या करता है, बराबर कर देता है, औसत दिया हुआ है। तो अगर मेरे भाई ये तेरह पॉइंट छह कम है तो ये तेरह पॉइंट छह ज्यादा होगा, किससे, औसत से। औसत कितना है, बयालीस पॉइंट चार, तो बयालीस पॉइंट चार में तेरह पॉइंट छह जोड़ोगे तो छह चार दस, तीन दो पाँच और एक हासिल आई थी छह, चार दो चार एक पाँच, तो यानी इसका वजन होगा छप्पन किलोग्राम। जो टीचर है इसका वजन कितना होगा मेरे भाई, छप्पन किलोग्राम। बात आई समझ? मैं इनको हर एक तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, आपको हर तरीके से पता होना चाहिए। देखिए मेरे दोस्त, सवाल में कह रहा है अड़तीस विद्यार्थियों की औसत आयु चौदह वर्ष है। कहता है जी अड़तीस विद्यार्थियों की औसत आयु चौदह साल है। मैं लिख रहा हूं, आपको लिखने की जरूरत नहीं। अड़तीस बच्चों की average एज है चौदह साल, बहुत सुंदर। कहता है जी इसमें टीचर को भी शामिल कर देते हैं तो सभी का औसत चौदह साल चार महीने बैठता है। टीचर का वजन बताओ ना, टीचर की आयु होता है। तो आप कैसे देखनी चाहिए कि भाई औसत होना चाहिए चौदह साल चार महीने है, कितना चौदह साल, कितना कम, चार महीने कम। चार महीने कितने लोगों पे कम है जी, अड़तीस बच्चों पे। तो चार आठे बत्तीस, चार तीन बारह और एक तेरह, यानी एक सौ बत्तीस महीने कम है। औसत से एक सौ बत्तीस महीने की कमी, औसत से एक सौ बत्तीस महीने की कमी। आपने कहा जी रिपोर्ट ओके, औसत से एक सौ बत्तीस महीने की कमी। फिर से समझे, कह रहा अड़तीस विद्यार्थियों की औसत आयु चौदह वर्ष है। यदि एक अध्यापक को शामिल कर लिया जाए तो औसत आयु चौदह साल चार महीने हो जाती है। तो भाई ये बताओ, होनी चाहिए चौदह साल चार महीने है, चौदह साल कितने की कमी है, चार महीने की। कितने पे, अड़तीस पे। अड़तीस को चार से गुना किया, चार आठे बत्तीस, सॉरी ये आया कितना, चार आठे बत्तीस, दो हासिल कितना है तीन, चार तीन बारह और तीन पंद्रह, यानी यहाँ एक सौ बावन महीने की कमी आई। अब एक सौ बावन महीने यहाँ कम है तो इसका मतलब यहाँ एक सौ बावन महीने ज्यादा करने होंगे, तभी तो average बैलेंस करेगा। इनको मैं दूसरे तरीके से भी एक्सप्लेन करूंगा इसी क्लास में, रुकिए। आपने कहा ठीक है जी, एक सौ बावन महीने ज्यादा होना चाहिए औसत से। अब ये ईयर मंथ है, ये मंथ है, तो भैया मंथ को ईयर में बांटो, तो बारह से भाग दो, बारह एकम बारह, बचा कितना जी तीन, बारह दूनी चौबीस, बचा कितना आठ, यानी इसका मतलब बारह साल आठ महीने, भाई एक सौ बावन महीने को बारह से भाग दोगे तो बारह साल आठ महीने बचेगा। ऐसे भाग दो मेरे भाई, एक सौ बावन महीने को बारह से भाग दोगे, बारह एकम बारह, बचा कितना भाई तीन, उतारा दो तो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तीन ज़्यादा चला जाएगा तो दो पे जाएगा, तो बारह दूनी चौबीस, बचा कितना आठ। तो इसे लिखेंगे बारह सही आठ बटे बारह, यानी मैं ये कह दूंगा भाई बारह साल तो पूरे हो गए और आठ महीने बचे, तो यानी जो टीचर होगा उसकी उम्र औसत से बारह साल आठ महीने ज़्यादा होगी, बारह साल आठ महीने ज़्यादा होगी।
तो जोड़ोगे तो आठ और चार बारह, महीने महीने जोड़ोगे तो आठ और चार बारह महीने, बारह महीने का एक साल, चौदह बारह छब्बीस और एक सत्ताईस, यानी जो टीचर है मेरे भाई वो सत्ताईस साल का। जो टीचर है मेरे प्यारे बच्चों कितने साल का? सत्ताईस साल का। क्या आप मेरी बात समझ पाए? बहुत बढ़िया। देखिए जी, सवाल में कह रहा है क्लास में पैंतीस बच्चे हैं। कितने बच्चे भाई? पैंतीस बच्चे। पैंतीस स्टूडेंट की क्लास है। इनका जो औसत है वो साढ़े सैंतालीस किलो, सैंतालीस पॉइंट पाँच किलोग्राम। कहता है अगर इसमें हम टीचर को शामिल कर दें तो औसत 500 ग्राम बढ़ जाएगा, यानी आधा किलो बढ़ जाएगा, मतलब साढ़े सैंतालीस से अड़तालीस हो जाएगा। कहता है जी टीचर का वजन बताओ, तो बेटा ये बताओ होना चाहिए अड़तालीस है सैंतालीस पॉइंट पाँच, कितने की कमी? आधा किलो की, यानी जीरो पॉइंट पाँच की कमी। कितनों पे है जी? पैंतीस पे। तो पैंतीस से भाग दोगे इसे, तो पाँच से गुना करोगे पाँच पाँच पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, यानी ये औसत से साढ़े सत्रह किलो कम है, तो टीचर का वजन औसत से साढ़े सत्रह ज्यादा होना चाहिए। तो अड़तालीस में साढ़े सत्रह जोड़ोगे तो आठ सात पंद्रह, चार एक पाँच एक छह, पैंसठ पॉइंट पाँच किलो का टीचर होना चाहिए, साढ़े पैंसठ किलो का मास्टर होना चाहिए। तो साढ़े पैंसठ किलो का मास्टर मतलब ऑप्शन डी। समझे भाई? कह रहा जी एक कर्मचारी की एक कंपनी में छह कर्मचारी हैं, छह एम्प्लॉय हैं। कहता है जी इनकी औसत आयु सैंतीस साल है, थर्टी सेवन ईयर। कहता है भाई एक और एम्प्लॉय हमने शामिल कर दिया, नया एम्प्लॉय शामिल कर दिया, न्यू एम्प्लॉय शामिल हो गया। इस वजह से सभी की जो औसत है वो दो महीने कम ना दो वर्ष कम हो जाती है, यानी ये होगी मेरे भाई पैंतीस साल। कह रहा जी दो महीने कम हो गए। अब आप ऐसे सोचिए, औसत होनी चाहिए थी पैंतीस, है सैंतीस, कितनी ज्यादा? दो, कितनों पे? छह पे, तो इसका मतलब बारह साल ज्यादा हो गई है। अगर यहाँ बारह ज्यादा है तो इसे बारह कम करना होगा, तो पैंतीस में से बारह घटाओगे तो इसकी उम्र लानी होगी तेईस साल। तो न्यू एम्प्लॉय की उम्र क्या होगी मेरे बच्चे? तेईस साल। हाँ जी, देखो मेरे बच्चे, यहाँ जीरो पॉइंट दो वर्ष दिया है तो इसी को पॉइंट में ही लेंगे, ऐसे ही जैसे दिया वैसे ही लेंगे। कहता भाई कक्षा की बीस लड़कियों की औसत आयु भाई बारह वर्ष। कहता बीस लड़कियां हैं, उनकी उम्र है बारह साल, औसत आयु है बारह साल। कहता बीस में से एक लड़की किसी दूसरी क्लास में चली गई, इस वजह से जो बाकी लड़कियां उन्नीस बच गई उनका औसत वजन जीरो पॉइंट दो साल कम हो जाता है, यानी कितना हो जाता है, बारह में से जीरो पॉइंट दो घटाएंगे तो ग्यारह पॉइंट आठ साल हो जाता है। तो कहता है जी जो गई है उसकी आयु क्या थी? तो मेरे बेटे ऐसे सोचो, होनी चाहिए थी बारह, है ग्यारह पॉइंट आठ, कितने की कमी? जीरो पॉइंट दो की कमी, कितनों पे? उन्नीस पे। तो जीरो पॉइंट दो की कमी उन्नीस पे, तो मेरे बच्चे उन्नीस दूनी अड़तीस, तीन पॉइंट आठ की कमी। अगर यहाँ तीन पॉइंट आठ की कमी है तो यहाँ तीन पॉइंट आठ ज़्यादा होना चाहिए। आप कहेंगे हाँ, तो किससे? औसत से तीन पॉइंट आठ, तो बारह और तीन पंद्रह पॉइंट आठ, यानी जो लड़की गई है उसकी उम्र पंद्रह पॉइंट आठ साल होगी।
बड़े आराम से समझो, वर्बली ही टूटेंगे सारे सवाल, लिखने की जरूरत नहीं है। आपको पता था भाई 20 लड़कियां हैं, उनकी औसत थी 12, एक लड़की गई तो बची 19, तो 19 में हर एक में 0.2 साल की कमी हो गई, तो उन्नीस दूनी अड़तीस, तीन पॉइंट आठ की कमी हो गई, यानी जो गई है उसकी उम्र 3.8 ज़्यादा औसत से, तो 12 में 3.8 जोड़ा 15.8, ऑप्शन ए मेरा आंसर। देखिए सीखने के तीन स्तर होते हैं, पहला सुनना जो आप कर रहे हैं, फिर चिंतन मनन करना जो आप थोड़ा थोड़ा भी कर रहे हैं, इस रिकॉर्डिंग के बाद, इस क्लास के बाद आप उस पर काम करेंगे, और तीसरा मेरे प्यारे बच्चों वो होता है प्रयोग करना, प्रयास करना, अभ्यास करना, यानी जो आपने सुना, जो आपने चिंतन मनन किया और जो उस पर आप अभ्यास कर रहे हैं, ये किसी चीज़ को सीखने के तीन चरण होते हैं। अभी आप पहले पे हैं, तो जब पहले से दूसरे पे जाएंगे तब आप इसको वर्बली धीरे धीरे कनेक्ट करेंगे, और फिर जब तीसरे पे आएंगे तो आपका कोई तोड़ ही नहीं। आइए देखिए यार, देयर आर 6 बास्केट्स, कहता भाई ये 6 टोकरियां हैं, प्रत्येक टोकरी में कुछ छल्ले हैं, सभी 6 टोकरियों के छल्लों की औसत संख्या 38 है। कहता जी औसतन 38 है। कह रहा है यदि इसमें से नीली टोकरी हटा दे, ब्लू कलर हटा दे, ब्लू कलर हटा दे तो बची कितनी, 6 में से एक हटा दी तो बची कितनी, 5। तो 5 टोकरियां जो बची, कहता उनका औसत, मतलब उनमें जो छल्ले हैं उनका औसत 34 हो जाता है। तो बताओ ब्लू टोकरी में कितना है। तो बेटे वही सोचो मन में, होना चाहिए 38 है, 34 कितना कम, 4, कितनों पे, 5 टोकरियों पे, कितने की कमी, 20 की। तो अगर यहाँ 20 की कमी है मेरे बेटा, मेरे लल्ला, तो यहाँ क्या होना चाहिए, 20 ज़्यादा। तो 38 में 20 जोड़ा 58, यानी ब्लू टोकरी में 58 होने चले। Option D is my dear student is your right answer. आइए मेरे बच्चे, देखिए पहले, इससे पहले मैं आपको एक छोटी बात सिखाना चाह रहा हूँ मेरे बच्चे, ध्यान से देखिए। मेरा उद्देश्य पहले ये है कि आप उम्र को घटाना जोड़ना जानते हो। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपसे कहूँ कि भाई 15 साल 5 महीने में से 12 साल 1 महीना घटा के बताओ कितना बचा, तो आप कहेंगे बड़े आसानी से घटा देंगे सर, 5 में से गया 4 महीने और 15 में से 12 गया 3 साल, तो आंसर आ गया 3 साल 4 महीने। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं इसी सवाल में चेंज करके यहाँ 5 की जगह 9 महीने कर दूं तो, तो दिक्कत आ जाएगी। तो दिक्कत आ गई तो उसे दूर कैसे किया जाए सर? यहाँ 15 है ना, 15 की जगह 14 कर दो। अगर ये नंबर कम है तो यहाँ 14 साल, तो एक साल में कितने महीने, 12 महीने, तो यानी 12 महीने अब आप यहाँ हासिल के रूप में ले आए, तो यहाँ कितने हो गए, 12 और 5 17 महीने, 17 में से 9 गया कितना बचा, 8 महीने, और यहाँ 14 में से 12 गया 2 साल, तो डिफरेंस आया 2 साल 8 महीने। डिफरेंस आया मेरे बच्चे 2 साल 8 महीने। हाँ जी, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ मेरे भाई, 39 साल 3 महीने में से 12 साल 11 महीने घटाओ क्या आएगा? तो तरीका यह है बेटे कि अगर ये नंबर महीने वाला इस महीने से छोटा है तो यहां से 39 की जगह 38 करो, यानी एक साल काटो, एक साल यहां आएगा 12 महीने, यानी साल को महीने में बदलो, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह में से ग्यारह गया, ग्यारह गया चार महीने, अड़तीस में बारह गया छब्बीस, तो छब्बीस साल चार महीने मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर होगा। छब्बीस साल चार महीने मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर होगा। क्या आप समझ पाए? तो सबसे पहली चीज़ है कि उम्र को घटाना बढ़ाना कैसे करते हैं वो आपको समझ आए, और मुझे पूरी उम्मीद आपको आया होगा। एक लास्ट एग्जाम्पल ले लेता हूँ। एक साल दो महीने में से नौ महीने कैसे घटाए? तो आप कहेंगे कि सर घटाना है तो इस एक साल को यहाँ से ले जाओ, तो यहाँ बचा कितना? जीरो साल। एक साल इधर लगे कितने होंगे? बारह महीने। तो यहाँ हो गया बेटे बारह और दो चौदह, चौदह महीने में से नौ महीने गया तो बचा पाँच महीने। तो जीरो साल पाँच महीने मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही उत्तर है। जीरो साल पाँच महीने मेरे भाइयों मेरा सही आंसर है। हाँ जी, अब हम अपने सवाल पर आते हैं। कहता है जी दस बच्चों की कक्षा की औसत आयु नौ साल नौ महीने थी। घबराना नहीं, सिर्फ सीखना है। नौ साल नौ महीने थी। नौ बच्चों की औसत आयु, दस बच्चों की औसत आयु इतनी थी। कहता है इसमें से नौ बच्चों की औसत आयु यानी नौ स्टूडेंट की जो एवरेज एज है वो कहता है आठ साल ग्यारह महीने। तो कह रहा है जी दसवें की उम्र बताओ क्या होगी? दस की नहीं, टेंथ की, दसवें स्टूडेंट की, दसवें, दसवें की उम्र बतानी क्या होगी। तो आसान तरीका क्या है, अभी बेसिक से समझेंगे। तो आपका लड़ाई ये होनी चाहिए सर कि हमें पहले ये देखना है कि ये औसत से कितना कम है। तो भाई नौ साल नौ महीने होना चाहिए औसत, बिल्कुल है कितना? आठ साल ग्यारह महीने। तो मन ही मन यहाँ क्या करना था सर? सर हमें पता था नौ महीने में से ग्यारह महीने नहीं जाएंगे, तो क्या करो सर, यहाँ नौ साल की जगह आठ करो, यहाँ बारह नौ इक्कीस, इक्कीस महीने में से ग्यारह घटाते तो आता दस महीने। ऐसा लिखना था सर डिफरेंस कि ये दस महीने कम है। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको बेसिक से सिखाऊंगा, भैया नौ से ग्यारह नहीं घट रहा तो नौ महीने हटा के ना नौ साल लगा हटा के आठ साल करो या एक साल और ले आओ, तो बारह नौ इक्कीस में से ग्यारह गया दस महीने। हाँ जी आई बात समझे? यानी सर ये दस महीने कम है, कितने पे? नौ पे, नौ ढाई नब्बे, तो नब्बे महीने कम है। तो इसका मतलब दसवें बच्चे की उम्र नब्बे महीने ज़्यादा होगी औसत से। अब नब्बे महीने को बनाए कैसे? बारह से भाग दे दो साल बनाने के लिए, बारह का पहाड़ा पढ़ो, बारह सात चौरासी, हाँ सर, बारह अट्ठे छियानवे, हाँ सर, लेकिन वो बढ़ा गया तो बारह सात चौरासी, यानी औसत जो होगा वो सात साल, बारह सात चौरासी, बचा कितना? छह महीने ज़्यादा हो, यानी दसवें आदमी की उम्र औसत से सात साल छह महीने ज़्यादा होगी। तो नौ और छः पंद्रह, पंद्रह महीने में बारह महीने निकाल देंगे तो बचे कितने? तीन महीने, तो एक साल और हासिल आ गए, तो नौ और एक दस और सात सत्रह, तो सत्रह साल तीन महीने इस दसवें खिलाड़ी की आयु होगी। सत्रह साल तीन महीने इस खिलाड़ी की आयु होगी। आराम से समझे, कोई जल्दबाजी नहीं।
एक एग्जाम्पल मैं अपनी तरफ से लेता हूँ और देखता हूँ कितने बच्चे आंसर देंगे। मैं कह रहा हूँ भाई क्लास में आठ बच्चे हैं, आठ स्टूडेंट हैं। इन आठ बच्चों की औसत आयु तेरह साल ग्यारह महीने। एक बच्चा मैंने और शामिल कर दिया, एक स्टूडेंट और शामिल कर दिया, वन स्टूडेंट है। तो इन सभी की औसत आयु जो है वो पंद्रह साल दो महीने हो गई। तो मुझे इस एक बच्चे की उम्र बताइए कितनी है। तो मेरे बच्चे जो मेरे स्टूडेंट हैं वो ऐसे कहेंगे कि सर होनी चाहिए पंद्रह दो है, तेरह ग्यारह नहीं घटेगा सर, अपराध हो जाएगा। तो क्या करें सर, यहाँ से एक हासिल ले जाओगे बारह, बारह और दो चौदह महीने, यानी चौदह साल चौदह महीने। तो चौदह साल चौदह महीने में से घटाएंगे तो चौदह महीने में से घटाएंगे ग्यारह महीने, कितना बचा तीन महीने। और चौदह साल में से तेरह साल गया तो एक साल। फिर से समझाता हूँ मेरे प्यारे बच्चों, देखो पंद्रह साल दो महीने है यार, यहीं बेसिक मजबूत करेंगे। घटाना है तेरह साल ग्यारह महीने, जब घटाएंगे तो यहाँ दो में से ग्यारह नहीं घटेगा तो पंद्रह की जगह चौदह लिखो और यहाँ एक साल का बारह महीने ले आओ, तो बारह और दो कितने हो गए चौदह महीने, चौदह में से ग्यारह गया तीन महीने और चौदह में से तेरह गया एक साल, यानी एक साल तीन महीने औसतन कम है। मैं कह रहा हूँ पेपर में क्या करो, सीधा यहाँ चौदह करके यहाँ बारह महीने ले आओ, बारह और दो चौदह, चौदह महीने में से ग्यारह महीने के तीन महीने और चौदह में से तेरह साल गया तो एक साल, एक साल तीन महीने कम। अब एक साल में कितने महीने होते हैं जी, बारह महीने और तीन महीने ये पंद्रह, यानी ये जो वैल्यू है ये पंद्रह महीने कम है बेटे, ये पंद्रह महीने कम है। लेकिन पंद्रह महीने कम किस पे है, आठ पे, तो यानी एक सौ बीस महीने मेरे बेटे कम हो गए, एक सौ बीस महीने कम हो गए। अगर ये एक सौ बीस महीने कम है तो मेरे बेटे ये एक सौ बीस महीने ज़्यादा होगी। अब महीने को साल बनाएंगे मेरे भाई तो दस से भाग देंगे या बारह से, बारह से, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। हाँ जी, तो बारह महीने में एक साल तो एक सौ बीस महीने में कितने हैं, दस साल, यानी औसतन जो वैल्यू है वो दस साल ज़्यादा होगी। तो पंद्रह साल दो महीने में दस साल जोड़ोगे तो इसकी वैल्यू आएगी पच्चीस साल दो महीने। मुझे उम्मीद है अब आपको पसंद आया होगा सवाल, अब कुछ कुछ पल्ले पड़ा होगा, चिंता बिल्कुल ना करें, करिए। आइए मेरे भाई, कहता था average age of nineteen children is twenty three. कहता उन्नीस बच्चों की औसत आयु तेईस साल, एक बच्चा और आ जाता है, उन्नीस बच्चे हैं, इनकी औसत आयु तेईस साल है। आपने नहीं लिखना है, अभी सिर्फ सुनना है, उसके बाद फिर चिंतन करना है, फिर अभ्यास प्रयोग करना है। कह रहा है उन्नीस बच्चे जिनकी औसत आयु तेईस साल, एक बच्चा और आ गया, एक चाइल्ड और आ गया, एक स्टूडेंट और आ गया। अब औसत आयु सभी की कहता है पच्चीस साल हो जाती है। तो कह रहा भाई उस बच्चे की उम्र बताओ जो आया है। तो बेटे होनी चाहिए पच्चीस, क्योंकि सभी की पच्चीस है, है तेईस, कितने की कमी, दो की, तो दो की कमी मेरे बच्चे उन्नीस पे, तो अड़तीस साल कम है।
अगर ये अड़तीस साल कम है तो ये मेरे भाई अड़तीस साल ज़्यादा होगा। किससे अड़तीस साल ज़्यादा होगा? औसत से। तो औसत में अड़तीस जोड़ोगे तो आठ और पाँच तेरह, तीन दो पाँच और एक छः, यानी जो नया बच्चा है वो तिरसठ साल का, वो बच्चा नहीं बच्चे का बाप आ गया, तो नए बच्चे की उम्र तिरसठ साल। ये एक भी क्वेश्चन ऐसे नहीं है जो मेरे हो, सारे के सारे एग्जाम के बिल्कुल करंट लेटेस्ट अपडेटेड। आपको एक एक चीज़ टाइप वाइज करा रहा हूँ, लेवल वाइज करा रहा हूँ, बिल्कुल छोटे छोटे step by step step by step सिखा रहा हूँ। आई मेरी बात समझ में? आइए, अट्ठाईस बच्चों का औसत वजन तिरासी किलोग्राम है। एक बच्चा और आ जाता है तो औसत दो किलोग्राम कम हो जाता है। पहले लिख के दिखाऊंगा, सब कुछ समझाऊंगा, छोटी छोटी बातें बताऊंगा। कहता है जी अट्ठाईस बच्चे हैं, अट्ठाईस स्टूडेंट हैं, इनका औसत वजन तिरासी। कुछ नई बात बताई? नहीं बताई सर। सर जो क्लास जो सवाल में लिखा वही आपने लिखा। एक बच्चा और आ गया, एक स्टूडेंट और आ गया। कहता है अब सभी का जो औसत है वो दो किलोग्राम कम हो जाता है, यानी तिरासी से दो किलोग्राम यानी इक्यासी किलो हो गया। तो कहता है बच्चे का वजन बताओ कितना है। तो आप ऐसे सोचो, होना चाहिए इक्यासी है, तिरासी कितना ज़्यादा दो, तो अट्ठाईस यानी दो ज़्यादा हर एक पे, तो अट्ठाईस पे कितना ज़्यादा मेरे भाई छप्पन। तो अगर यहाँ छप्पन ज़्यादा है तो यहाँ छप्पन की कमी करनी होगी। तो भैया इक्यासी में से छप्पन घटाओगे तो ग्यारह में से छः गया पाँच और सात में पाँच गया दो, यानी नया जो लड़का आया उसका वजन पच्चीस किलोग्राम, ऑप्शन सी। नए लड़के का वजन पच्चीस किलोग्राम मेरे भाई। इसके दूसरा मेथड भी एक्सप्लेन करूंगा, चिंता ना करें, लेकिन मेरा तरीका पढ़ाने का बहुत छोटे छोटे स्टेप में लेवल वाइज, एक लेवल, दो लेवल, तीन लेवल, चार लेवल, फिर और बढ़िया मेथड, और बढ़िया मेथड, इस तरह से चलेगा पिरामिड की तरह। आइए, कहता है अट्ठारह बच्चों की औसत आयु सत्ताईस साल, एक बच्चा चला गया, यानी अट्ठारह टोटल थे, अट्ठारह की टोटल एज कितनी थी सत्ताईस साल। कहता जी एक बच्चा चला गया, ये एक भाई चला गया, तो बचे कितने सत्रह। तो सत्रह जो स्टूडेंट थे, कहता उनकी औसत आयु अट्ठाईस साल हो जाएगी। मेरी बात ध्यान से सुनिए मेरे भाई। कहता टोटल अट्ठारह बच्चे थे, एक बच्चा चला गया, एक बच्चा चला गया, इस कारण अब जो बाकी सत्रह बच गए उनकी औसत अट्ठाईस हो गई। इसी बात को घुमा के कह सकता है कि एक साल बढ़ गई, ठीक है जी, जाने से सब समझाऊंगा। कह रहा what is the age of the child who left, तो जो गया है उसकी उम्र बताओ। तो मेरे बेटे ऐसे सोचो, होनी चाहिए सत्ताईस है अट्ठाईस, कितनी ज़्यादा है सत्रह, ना एक साल ज़्यादा है, कितनों पे सत्रह। तो अगर यहाँ सत्रह ज़्यादा है मेरे भाई तो इसे सत्रह कम करना होगा। तो सत्ताईस में से सत्रह घटाओगे तो जो बच्चा गया है उसकी उम्र कितनी होगी दस साल, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी मेरे बच्चे। हाँ जी, कहता जी बारह संख्याओं का औसत बीस है, बारह संख्याओं का औसत बीस है, बारह संख्या है उनका औसत बीस है। कहता जी पहली पांच संख्या है, फर्स्ट फाइव, इनका औसत है कितना अट्ठारह, लास्ट सिक्स, एल माने लास्ट सिक्स, अंतिम छह संख्याओं का औसत बाईस है।
छठी संख्या ज्ञात करो तो पाँच यहाँ हो गई, छह यहाँ, ग्यारह, और संख्याएँ कितनी थी मेरे भाई? बारह। तो बारह में से ग्यारह होगी तो बीच वाली संख्या कौन सी होगी? सिक्स्थ नंबर। सिक्स्थ माने छठी, छठी, छठी का दूध याद दिलाना, यानी छठी संख्या। अब ध्यान से देखिए भाई, होना कितना चाहिए औसत? बीस है कितना? अट्ठारह, कितने की कमी? दो की कमी, कितनों पे जी? पाँच पे, तो यानी औसतन दस की कमी। यहाँ होना चाहिए बीस है कितना? बाईस, कितना ज्यादा मेरे भाई? दो, कितनों पे? छह पे, तो बारह ज्यादा मेरे बेटे, बारह ज्यादा दस कम, अभी भी दो ज्यादा बन रहा है। और औसत क्या करता है? इस गैप को जीरो कर देता है, औसतन जीरो हो जाएगा। तो अगर ये दो ज्यादा है तो नेचुरल सी बात है कि ये आंकड़ा औसत से दो कम करना होगा, तो ये बीस से दो कम हो गया यानी ये अट्ठारह होगा। अब देखो दस कम और दो कम बारह कम, और यहां बारह ज्यादा, डिफरेंस जीरो आ गया। यही तो खेल है सारा। अरे हाँ है ना, बात समझे कि नहीं? अच्छा ये सब लिखो नहीं, अब इसे सुन रहे हो इसलिए, बाकी तो मन में करो कि भाई बारह का बीस है, पहली पांच का औसत अट्ठारह है तो दो कम पांच पे दस की कमी, अगली छह का औसत मतलब आखिरी छह का औसत बाईस है, होना चाहिए बीस है बाईस, कितना दो ज्यादा छह दूनी बारह ज्यादा, तो बारह ज्यादा दस कम, अभी भी दो ज्यादा बैठ रहा है। इसका मतलब जो छठवीं संख्या होगी वो औसत से दो कम होगी, तो बीस में से दो घटाए अठारह, मन ही मन उत्तर दे दोगे। समझ रहे हो मेरी बात? मैं वो टीचर हूं जो कॉन्सेप्ट देता हूं, ट्रिक क्या होगी इसमें लगेगी, इसमें नहीं लगेगी, समझ रहे हैं? और ट्रिक लेंदी होती है, बस ट्रिक नाम ही छोटा है। अगर कॉन्सेप्ट जान गए तो हर सवाल को एक से दो सेकंड में उड़ा दोगे, क्रैक कर दोगे। समझ रहे हो? ये लिखने की जरूरत नहीं है, तो शुरुआत में बेसिक कॉन्सेप्ट है, डिलीवर करने में वक्त लगता है। जैसे इस सवाल में कहता है जी चौबीस संख्याएँ, उनका औसत है पच्चीस, इस पे फोकस करेंगे। पहली पंद्रह संख्याओं का औसत बीस है, होना चाहिए पच्चीस है कितना कम? पांच, कितनों पे? पंद्रह पे, तो पिचहत्तर की कमी है। कह रहा अंतिम आठ संख्याओं का औसत पैंतीस है, होना चाहिए पच्चीस है पैंतीस, कितना ज्यादा? दस, तो आठ पे कितना ज्यादा? अस्सी ज्यादा। तो मेरे बेटे अस्सी ज्यादा पिचहत्तर कम, अभी भी पांच ज्यादा है, तो यानी जो बीच की मिसिंग नंबर है वो औसत से पांच कम होगा, तभी तो बैलेंस जीरो आएगा। पांच कम होगा यानी पच्चीस से पांच घटाओगे मतलब क्या होगा? बीस, तो सोलहवीं संख्या बीस हो गई है ना। मन ही मन में तोड़ दोगे, दुनिया ट्रिकबाजी में लगी रहेगी। आओ फिर से समझा दो। कहता है जी चौबीस संख्याओं का औसत पच्चीस है, बहुत सुंदर। कह रहा है पहली पंद्रह का फर्स्ट फिफ्टीन नंबर, कह रहा है पहली पंद्रह, कह रहा है पहली पंद्रह संख्याओं का औसत बीस है, आखिरी आठ संख्याओं का औसत लास्ट, एल माने लास्ट, लास्ट आठ संख्याओं का औसत पैंतीस है, तो पंद्रह और आठ तेईस, एक संख्या बच गई, तो ये होगी सिक्सटीन्थ नंबर, सोलहवीं संख्या। इसकी वैल्यू बताओ। तो मेरे बेटा ऐसे देखो, होना चाहिए पच्चीस है बीस, कितना कम? पाँच, पाँच पंद्रह पे कितना कम? पिचहत्तर, होना चाहिए पच्चीस है पैंतीस, दस ज्यादा, दस आठ अस्सी ज्यादा। अब मुझे ये बैलेंस जीरो करना है, तो यार ये अस्सी ज्यादा है पिचहत्तर कम, तो इसे पाँच कम करो ना औसत से, तभी तो पिचहत्तर पाँच अस्सी कम अस्सी ज्यादा खत्म होगी कहानी, है ना। तो औसत से पाँच कम, पच्चीस में पाँच गया, यानी सोलहवीं संख्या बीस है। क्या आप मेरी बात समझ पाए कि नहीं? कमेंट करके बताइए, बताइए।
देखिए मेरे बच्चे ध्यान से, कह रहे जी 50 बच्चों के क्लास में 22 लड़कियां हैं, लड़कियां हैं 22, 22 गर्ल हैं, तो 50 में से 22 गर्ल हैं तो लड़के कितने हुए? 28, 28 बॉय। कहता है लड़कियों के औसत 35 है, लड़कों का औसत बताना है और सारी क्लास का जो औसत है वो है 42। मेरे बच्चों मैंने आपको अक्सर बताया है ये बात कि आप चाहो तो आंकड़ों का अनुपात भी ले सकते हो, एक्यूरेट आंकड़ा उठाना जरूरी नहीं है। You can take the ratio of the data. आप कहेंगे हाँ सर बताया तो है, तो फिर क्या करें, तो ले लो कि लड़कियां हैं 11 और लड़के हैं 14, ऐसे मान लो। तो भैया सभी का औसत है 42, ठीक है जी, 11 लड़कियों का औसत, माफ करिए 11 का 35 है, 14 का निकालना है, सभी का औसत 42। तो भैया 42 से कितना कम है सर? 7 कम है। कितनों पे? 11 पे, 77 कम। अगर बाबू एक बात थोड़ा सा दिमाग दौड़ाएं कि अगर ये 77 कम है तो नेचुरल इधर 77 बढ़ाना होगा। सर जी हाँ, 77 कितनों पे बढ़ेगा भाई? 14 पे बढ़ेगा। तो हर एक पे औसतन क्या प्रभाव पड़ेगा? 7 11 77, 7 दूनी 14, यानी औसतन 5.5 का इंक्रीज करना होगा। तो 42 में 5.5 जोड़ेंगे तो इनका औसत आएगा 47.5, इनका औसत आएगा 47.5, यानी option C is my dear student is your right answer. हाँ जी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल ठीक उत्तर है। देखिए सवाल में कह रहा है 60 छात्रों की एक कक्षा में 20 लड़कियां हैं, तो 20 लड़कियां हैं बेटे, तो बाकी 40 क्या हुए? लड़के। लड़कियों को टेस्ट में 40 अंक मिले, लड़कों के औसत अंक कितने होंगे यदि कक्षा का औसत अंक 60 है? देखो बेटा रेशियो ले लो, बताया था 20 से कम 20, 20 दूनी 40, यानी एक लड़की है तो दो लड़के। अब मेरे बेटे सेटल करना है, होना चाहिए 60 है, 40 कितना कम 20, तो 20 एक पे कम कितना रह गया? 20 ही रह गया। तो यहाँ 20 कम है तो यहाँ 20 ज्यादा करना होगा। 20 ज्यादा कितनों पे करना होगा बेटे? 2 पे करना होगा। तो औसतन कितना इंक्रीज करोगे? 10 का। तो 60 में 10 जोड़ा, यानी इन लड़कों का औसत होगा 70। कितना होगा मेरे भाई? 70। समझे कि नहीं? अब क्या करेगा, धीरे धीरे जब आपसे इतनी बातें पूछ रहा है तो ये नंबर ऑफ गर्ल्स पूछ लेगा, नंबर ऑफ बॉय पूछ लेगा, ऐसे घुमाएगा सारी कहानियों को, आपने डरना नहीं है। आइए, कह रहा जी 50 बच्चों की एक कक्षा का औसत वजन अड़तालीस पॉइंट छह, अड़तालीस पॉइंट छह किलोग्राम। कहता 20 लड़के हैं, अगर बेटा 20 लड़के हैं तो बाकी 30 क्या होंगी? बची हुई 50 में से 20 क्या 30 कन्याएं होंगी, लड़कियां होंगी। कहता लड़कों का औसत वजन 54 किलो है तो लड़कियों का कितना है? तो बेटे बताया इसका रेशियो लिया करो, यानी आपने मान लेना दो लड़के हैं तो लड़कियां हैं 3। बहुत सुंदर सर। अब सर आप ऐसे देखिए कि औसत होना चाहिए था 48.6, कितना ज्यादा सर? 4 तो 1 और 1.4 यानी पाँच पॉइंट पाँच, पाँच पॉइंट चार ज्यादा है।
कितनों पे सर? दो पे। तो सर दस पॉइंट आठ ज़्यादा है। तो बाबू आंख बंद करके कहिए दस पॉइंट आठ ज़्यादा है तो इधर दस पॉइंट आठ की कमी करनी होगी। कितनों पे? तीन पे। तो यह आएगा तीन पॉइंट छः, है ना। आपको मेरी तरह गुना करके सब कुछ नहीं लिखना, आपने करना है कि भाई इतना ज़्यादा है तो यहाँ इतने की कमी होगी, यानी पाँच पॉइंट चार गुना दो की कमी करनी होगी। कितनों पे? तीन पे। तो अठारह दूनी छत्तीस, यानी तीन पॉइंट छः की कमी, यानी औसत से तीन पॉइंट छः घटाना, तो अड़तालीस में तीन क्या पैंतालीस, यानी लड़कियों का औसत होगा पैंतालीस। समझे? देखिए एक ही क्वेश्चन को आप मिक्सचर एलिगेशन से ब्रेक कर सकते हैं और average के तीन मेथड है, तीनों से ब्रेक कर सकते हैं। अभी जो सिखा रहा हूं उस पर फोकस रखिए। कह रहा जी सात आंकड़ों का औसत चौंतीस है, पहले तीन का औसत अट्ठाईस है, पहले तीन डाटा का औसत मेरे भाई अट्ठाईस है, अगले दो का, अगले दो डाटा का औसत सैंतालीस है, अंतिम दो आंकड़े जो बच गए, कह रहे इनका औसत बताओ अगर सभी का औसत चौंतीस है। मेरी बात को ध्यान रखिएगा, मुझे समझाना होता है इसलिए एक चीज लिख के धीरे धीरे बता रहा हूं। आप समझदार हैं, आप इतना समय नहीं गंवाएंगे मेरे साथ। ये सोचेंगे कि सर होना चाहिए था चौंतीस है कितना अट्ठाईस, कितना कम छः, तीन पे कितना ज़्यादा कम हो गया अट्ठारह, छः तीन अठारह। लिख के दिखाता हूँ भाई, औसत से छः कम, कितनों पे तीन पे, तो अट्ठारह की कमी। ये होना चाहिए था सर चौंतीस है कितना सैंतालीस, कितना ज़्यादा तेरह, कितनों पे दो पे, तो छब्बीस ज़्यादा। बेटे अभी छब्बीस ज़्यादा अट्ठारह कम, आठ आठ सोलह, आठ ज़्यादा। अभी अगर यहाँ आठ ज़्यादा है तो मेरे लल्ला इधर आठ उठाना होगा, कम करना होगा, कितनों पे दो पे, तो चार की कमी, यानी औसत में चार की कमी, चौंतीस में चार गया तीस, इन दो आंकड़ों का औसत तीस होगा। हाँ जी, मन ही मन ब्रेक करो भाई, सात आंकड़ों का औसत चौंतीस है, पहले तीन का औसत अट्ठाईस, तो चौंतीस से अट्ठाईस कितना कम है छः, छः तीन अट्ठारह की कमी। फिर कह रहा है अगले दो आंकड़ों का औसत सैंतालीस है, होना चाहिए चौंतीस है, सैंतालीस कितना ज़्यादा तेरह, दो पे छब्बीस, तो भैया छब्बीस ज़्यादा अट्ठारह कम, यानी अभी भी आठ ज़्यादा है, तो दूसरे पे आठ की कमी करनी होगी, बाकी दो पे तो हर एक पे कितने की कमी होगी चार की। भाई average क्या करता है, एक ही तो काम है, डिफरेंस नील करना, ज़्यादा है उसे ले लो, कम है उसे दे दो, सिंपल। देखिए जी सवाल में कह रहा है एक परिवार के सात सदस्यों की औसत आयु चालीस वर्ष है, मन ही मन ब्रेक करेंगे। कहता है परिवार में तीन पुरुष है, तीन महिलाएं और एक लड़का है, यानी सात लोग हैं। यदि तीन पुरुषों की औसत आयु अड़तालीस होनी चाहिए थी चालीस है अड़तालीस, कितने की कमी आठ पे, तीन की मतलब आठ की कमी तीन पे, चौबीस की कमी ना चौबीस ज्यादा।
कह रहा जी सातों सदस्यों की औसत आयु चालीस है, उसमें से तीन पुरुषों की अड़तालीस है, मतलब होनी चाहिए चालीस है अड़तालीस, आठ ज्यादा तीन पे चौबीस ज्यादा, लिख दिया, ठीक है। तीन महिलाओं की औसत आयु चवालीस वर्ष है, तीन महिलाएं उनकी चवालीस है, होनी चाहिए चालीस है चवालीस कितनी ज्यादा चार, कितनों पे तीन पे, कितनी ज्यादा बारह, तो बेटे चौबीस और बारह कितना ज्यादा छत्तीस ज्यादा, तो अगर इनकी छत्तीस ज्यादा है तो उसकी छत्तीस कम करनी पड़ेगी, किससे, औसत से। और भैया लड़के कितने हैं, एक ही लड़का है, तो छत्तीस कम करो औसत से, तो चालीस में से छत्तीस घटाए चार साल का लड़का हुआ। मन ही मन टूटेगा। सीखने के तीन चरण, सुनना, चिंतन करना, फिर अभ्यास करना। अभी सुनने पे हो, फिर चिंतन करना है। एक बार मेहनत कर जाओगे ना, जीवन भर के लिए पिंडा छूट जाएगा आपका average से। दोबारा पेपर में रिवीजन करने की भी जरूरत नहीं है। मैंने सात साल पहले जब परसेंटेज पढ़ाया तो बच्चे के रोम रोम में बसा दिया परसेंटेज। ऐसे ही आज average पढ़ा रहा हूं तो आपके रोम रोम में बस जाएगा, चाह के भी नहीं भूल पाओगे। समझ रहे हो? ध्यान से सीखो। मेरा काम बहुत धीरे पढ़ाना, मैं वही कर रहा हूं। भाई सवाल में कह रहा है सात सदस्यों के परिवार की औसत आयु चालीस साल। कहता है जी तीन मेल है, तीन मेल है, इनकी है अड़तालीस, तीन फीमेल है, इनकी है चवालीस, एक बच्चा है, इसकी बतानी। तो सोचो होनी चाहिए अड़तालीस, ना माफ करिए, होनी चाहिए चालीस है अड़तालीस कितनी ज़्यादा आठ, आठ तीन पे चौबीस ज़्यादा, होनी चाहिए चालीस है चवालीस, चार ज़्यादा तीन पे बारह ज़्यादा, तो चौबीस और बारह छत्तीस ज़्यादा। अगर यहाँ छत्तीस ज़्यादा है तो इधर छत्तीस की कमी, तो औसत से छत्तीस कम यानी लड़की की आयु होगी चार साल। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही आंसर होगा। हाँ जी आइए मेरे भाई, कह रहा है बारह में से ग्यारह व्यक्तियों का औसत वजन पिचानवे, बारह में से ग्यारह मेंबर है, कहता जी पिचानवे किलोग्राम। कहता जो बारहवां व्यक्ति है, जो ट्वेल्थ मैन है, ट्वेल्थ मैन है, बारह नहीं बारहवां, ट्वेल्थ मैन है, उसका जो वेट है average वेट, वो सभी के वेट से तैंतीस किलोग्राम अधिक, यानी सभी का औसत ए है तो बारहवीं का औसत वजन ए प्लस तैंतीस होगा। कह रहा औसत बताओ। औसत का एक सिंपल फंडा है सर, औसत अगर ए है तो ये ए से तैंतीस ज्यादा है, तो सर आंख बंद करके कह दो ये तैंतीस कम होगा, क्योंकि डिफरेंस जीरो आना है। अगर ये तैंतीस ज्यादा तो ये तैंतीस कम, कितनों पे, ग्यारह पे, यानी यहां औसत में तीन की कमी होगी, यानी औसत से तीन कम है ये, और है कितना पिचानवे, तो औसत कितना होगा पिचानवे और तीन अट्ठानवे। अब आपसे पूछेगा क्या बारहवें व्यक्ति का वजन बताओ, तो बारहवें व्यक्ति का वजन है ए प्लस तैंतीस, तो ए की वैल्यू अट्ठानवे जमा तैंतीस, तो भैया आठ तीन ग्यारह, नौ तीन बारह और एक तेरह, एक सौ इकतीस साल का, एक सौ इकतीस किलोग्राम माफ करिएगा, ऑप्शन ए।
कहता है किसी विशेष सप्ताह में ताजमहल देखने वाले लोगों का औसत 40 है, यानी 40 में लोग पर डे के हिसाब से ताजमहल देखने पहुंचते हैं। पहली line, if we exclude the holiday then the average increase by 16। कहता है अगर इसमें से छुट्टियां हटा दें, अब कितनी छुट्टियां मुझको नहीं पता, कितनी छुट्टियां बाबू मुझको नहीं पता। कहता अगर वो छुट्टियां हटा दें, छुट्टियां हटा दें, छुट्टियां हटा दें, मान लेते हैं नंबर ऑफ हॉलीडे जो है, हॉलीडे जो है वो कुछ होंगी, एच मान लेते हैं, कितनी मान लेते हैं मेरे बेटे, एच। भाई सप्ताह में कितने दिन होते हैं बेटे, 7 दिन। कहता 7 दिन में जो औसतन लोग आ रहे हैं देखने वो डेली के 40 आ रहे हैं। कहता छुट्टियां हटा दो, छुट्टी मुझे नहीं पता एक दिन की, 2 दिन की, 3 दिन की, कितने दिन की है। कहता छुट्टी हटा दो, हटा दीजिए, मान लेते हैं छुट्टियां एच है, तो 7 में से अगर मैं एच दिन हटा दूं छुट्टी वाले, तो वर्किंग डे कितने बचे जिस दिन टूरिस्ट घूमने आए, सेवन माइनस एच दिन, इतने दिन काम, मतलब इतने दिन आए और इतने दिन के लिए छुट्टी हो गई। तो कह रहा है अगर हॉलीडे को एक्सक्लूड कर दे, हटा दें, तो औसत 16 बढ़ जाता है, यानी इनका जो औसत है वो 40 से 16 बढ़ जाता है, 40 और 16 56 हो जाता है। तो कहता है हॉलीडे कितनी थी ये बताइए। अब देखिए मेरे बेटे, इस सवाल में अगर ध्यान दोगे ना तो आपसे कुछ मजे लिए हुए, क्या मजे लिए हुए, इस लाइन की जरूरत ही नहीं। Further we exclude also the day on which the maximum number one to visited the Taj Mahal the average become 42, इसकी जरूरत ही नहीं। कहता है यदि हम उस दिन को भी हटा दें जिस दिन अधिकतम 112 लोग थे, तो बताइए क्या कहानी, इसकी जरूरत ही नहीं है। ये सिर्फ सवाल में टाइम पास के लिए रखा, पहली दो से ही निकाल देंगे सवाल। अब ऐसे देखिए मेरे बेटे, औसत होना चाहिए कितना, 40 है 56, उसने पहले का 16 ज्यादा है, तो 16 कितने दिनों पे ज्यादा हो गया, 16 गुना 7 माइनस एच दिन। आपने कहा हाँ। अगर ये इतना ज्यादा है तो भैया ये यहां पे लोग कितने आए होंगे डेली, आप कहेंगे जीरो। सर जीरो क्यों? क्योंकि सर जिस दिन हॉलीडे रही होगी उस दिन तो कोई भी नहीं आया होगा। तो अगर एच हॉलीडे रही है और हर दिन जीरो आए हैं तो भाई होना चाहिए था 40 है जीरो, कितने की कमी, 40 की कमी, कितने दिन तक, एच दिन तक। तो इतने यहां कम है औसत से और इतना ही ज्यादा है। और मेरे बच्चे बताया था जितना कम हो उतना ही ज्यादा हो तो ही वो औसत ठीक होता, नहीं तो नहीं। औसत का मतलब यही होता है जितना ज्यादा जितना कम हो घटा तो खत्म कहानी। आपने कहा ओके रिपोर्ट है, अगर ओके रिपोर्ट है तो सोल्व करते हैं। अब ये प्लस माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो सिर्फ आपको समझाने के लिए दिया है कि भैया यहां औसत से 40 गुना एच कम था और यहां औसत से इतना ज्यादा था, तो ये ज्यादा कम वाली कहानी हटा दी, ये दोनों डिफरेंसेस बराबर होंगे, जितना यहां होगा उतना यहाँ, यानी यहां औसत से जितना ज्यादा होगा उतना ही औसत से यहां कम होगा, तभी तो जीरो आएगा, तभी तो औसत सही माना जाएगा। अब भैया इसको सोल्व करें क्या? हाँ सर सोल्व करो। सोलह सात एक सौ बारह माइनस सोलह एच, सॉरी सोलह एच बराबर चालीस एच, सोलह उधर जाएगा छप्पन का, तो छप्पन एच बराबर एक सौ बारह, छप्पन से काटोगे तो एच की वैल्यू आ जाएगी दो, तो छुट्टियां हो गई मेरे भाई दो, एच की वैल्यू आ गई दो। हम इसे ऑप्शन से भी कर सकते हैं, हम इसे मेरे भाई ऑप्शन से भी कर सकते हैं।
हाँ जी, देखिए ऐसा नहीं है इन सवालों को करने के और तरीके नहीं हैं, अनेकों तरीके। इनको बहुत छोटे छोटे रूप में भी समझाया जा सकता है। अभी आने वाले वक्त में मैं समझाऊंगा भी। अगर हम इसे मिश्रण से करें तो मिश्रण से और आसानी से हो जाएगा। कैसे कि भाई अगर सभी दिन कोई आदमी आता है तो 40 लोग हो जाते हैं डेली के, अगर छुट्टी रहती है तो जीरो आते हैं औसतन, और कहता है कि मिश्रण जो है वो 16 बढ़ जाता है, यानी कहता है कि सातों दिन का जो औसतन देखने वाले लोग हैं उनका औसत है 40। अगर सातों दिन लोग आए तो 40 औसत होगा। ठीक है जी, सातों दिन लोग आए तो 40 औसत होगा। मेरी बात समझ रहे हैं? फिर से समझाता हूं। सवाल में कह रहा है एक विशेष सप्ताह में 7 दिन होते हैं, कुछ दिन छुट्टी रहती होगी जी और कुछ दिन लोग आते होंगे। कहता है जी जिस दिन छुट्टी रहती है उस दिन तो जीरो आदमी आता है। आपने कहा ओके। जिस दिन छुट्टी नहीं रहती, मतलब जिस दिन छुट्टी रहती है उस दिन जीरो, अगर ये छुट्टी वाले दिन हटा दे तो बाकी दिनों में औसतन छप्पन आदमी आ रहे हैं। और कह रहा है इन सातों दिनों की मिला लीजिए, जिसमें छुट्टी वाले भी और बिना छुट्टी वाले के, तो औसतन चालीस है। तो कह रहा है जी बताओ कितने दिन छुट्टी है, तो भाई छप्पन में से चालीस गया सोलह और चालीस में से जीरो गया चालीस, तो रेशियो निकालोगे आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, दो पाँच अनुपात दो, यानी पांच यूनिट दिन आया होगा तो दो यूनिट दिन छुट्टी रही होगी, तो पांच और दो सात, सात को बांटेंगे पांच दो में तो पांच दिन और सात दिन ही आएगा। हाँ जी, तो मिश्रण में शॉर्ट है, लेकिन उसकी जरूरत ही नहीं है। मैं तो आपको इनको average में ही घुमा के दे दूंगा शॉर्ट, मिश्रण की तो बहुत लेटर में जरूरत है, लेकिन अभी आप average का कॉन्सेप्ट पकड़ के चलो, वो बहुत जरूरी है। देखिए मेरे बच्चे, सवाल में कह रहा है कि कक्षा में कुछ विद्यार्थी हैं, कितने विद्यार्थी मुझे नहीं पता, वही बेसिकली निकालने हैं, तो मैंने मान लेना एस नंबर ऑफ स्टूडेंट है, और कहता है इनका औसत तैंतालीस किलोग्राम है, तैंतालीस किलोग्राम। कहता है चार बच्चे और आ गए, चार नए बच्चे आ गए, इस वजह से सभी का जो औसत है वो कहता है बयालीस पॉइंट पांच हो गया, बयालीस पॉइंट पांच किलोग्राम हो गया। जबकि इन चार बच्चों का भी वजन बांटा हुआ उसने, कह रहा जी एक का वजन बयालीस है, एक का वजन छत्तीस पॉइंट पांच है, एक का वजन उनतालीस है, एक का बयालीस पॉइंट पांच है। जोड़ोगे पाँच पाँच दस, दो और छः आठ और नौ सत्रह, दो उन्नीस और एक बीस, चार तीन सात तीन दस, चार चौदह और दो सोलह, सभी का वजन आया एक सौ साठ। अगर चार बच्चों का टोटल एक सौ साठ है तो चार बच्चों का average कितना बना, चालीस, यानी जो चार नए बच्चे आए इनका वजन है चालीस किलोग्राम पर स्टूडेंट। मेन लड़ाई यहां तक की थी, अगर आप ये समझ गए हैं तो बाकी कुछ है ये नहीं सवाल में, बस इतनी बात समझिए, आगे बढ़ जाइए। अब ये देखिए औसत होना कितना चाहिए था मेरे बच्चे, बयालीस पॉइंट पांच है, तैंतालीस कितना ज्यादा है, पॉइंट पांच, कितनों पे, एस पे, तो पॉइंट पांच ज्यादा है एस बच्चों पे, होना चाहिए था बयालीस पॉइंट पांच है कितना, चालीस, कितने की कमी, ढाई की, ढाई की कमी कितनों पे है, चार पे। तो मेरे बच्चे ये बात तो आपको पता है कि यहाँ जितना कम होगा उतना ही यहाँ ज्यादा होगा, यहाँ जितना ज्यादा होगा उतना यहाँ कम होगा, यानी ये दोनों की वैल्यूज आपस में बराबर होंगी क्योंकि average दी हुई है, ये जितना कम होगा कुल मिला के उतना ही ये ज्यादा होगा। सोल्व करेंगे तो देखो पॉइंट से पॉइंट कटा, पांचू पांचू पच्चीस, पांच चौक बीस, यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट जो पहले थे वो बीस थे। आओ सवाल में पूछ रहा है कि बताइए कक्षा में कुल कितने छात्र थे।
तो आंसर होगा मेरे भाई बीस। आंसर हो जाएगा कितना? बीस। कह रहा है the average weight of some student in a class is this. कहते हैं कक्षा में ये वैन, ये एक नई सिचुएशन दी है कि चार नए बच्चे आ जाए, तो चार नए बच्चे आ जाते हैं, तो इन कक्षा में बच्चे कितने होंगे मेरे भाई? बीस। क्लियर है? अगर कहे कि अब क्लास में कितने बच्चे हो गए, तो बीस और चार नए बच्चे आ गए तो चौबीस बच्चे हो गए। समझे भाई? देखिए मेरे भाई सवाल में क्या कह रहा है, कहता है उन्नीस आदमी इकट्ठा होकर पार्टी में गए, उनमें से पंद्रह लोगों ने हर एक ने अपने पे पचहत्तर रुपए खर्च किया। उन्नीस में से कहता है पंद्रह लोगों ने, पंद्रह मेंबर ने हर एक ने चौहत्तर रुपए खर्च किया, और हर कोई जो खर्च कर रहा है वही तो औसत है, यानी इन पंद्रह लोगों का जो औसत है वो चौहत्तर रुपए है। कहता बाकी बचे लोग, तो भाई अब उन्नीस लोग थे, पंद्रह गए तो बचे कितने? चार मेंबर। कहता इन चार लोगों ने जो खर्चा किया है वो उन्नीस आदमियों के, यानी पंद्रह चार उन्नीस, सभी के औसत से बाईस पॉइंट पांच ज्यादा खर्च किया, यानी इन्होंने जो खर्चा किया है वो सभी के औसत से बाईस पॉइंट पांच ज्यादा खर्च किया है। एक बार लैंग्वेज पढ़ें और देखिए क्या यही लिखा है कुछ और है, आराम से समझे। आइए मेरे भाई, तो अब ये देखिए होना चाहिए औसत ए है बाईस पॉइंट पांच ज्यादा, कितनों पे? चार पे, तो बाईस पॉइंट पांच ज्यादा चार पे, तो बाईस चौक अट्ठासी, चार पांच बीस, यानी नब्बे ज्यादा। अगर यहाँ नब्बे ज्यादा है मेरे बच्चे तो इधर नब्बे कम रहा होगा। ये तो नियम है कि जितना ज्यादा उतना कम। <coughs> कितनों पे? पंद्रह पे। हाँ जी, तो मेरे बच्चे हर एक में कितने की कमी रही होगी? छह, यानी यहां औसत से छह कम खर्च किया गया, तो औसत कितना है? चौहत्तर। छह कम खर्च किया गया, औसत था कितना? अस्सी, अस्सी से छह कम चौहत्तर आ गया। कह रहा भाई सभी आदमियों द्वारा, तो आदमी कितने थे? पंद्रह चार उन्नीस, और हर आदमी ने कितना खर्चा किया? अस्सी रुपए, क्योंकि उन्नीस आदमियों का औसत आ गया अस्सी, और उन्नीस आदमियों ने टोटल कितना खर्च किया गुना कर देंगे। तो देखो यार उन्नीस आठे कितना होता है? एक सौ बावन, और जीरो एक और है, तो option D is your answer, one five two zero, पंद्रह सौ बीस आपका सही उत्तर होगा। कहता जी nine girls and one boy go to a restaurant for lunch. कहता भैया नौ लड़कियां हैं और एक लड़का है, ये रेस्टोरेंट में गए। If each girl spend rupees thirty, हर लड़की ने तीस रुपया खर्च किया, यानी हर लड़की का औसत खर्चा तीस रुपए, जबकि लड़के ने सभी के औसत खर्च से, यानी नौ एक दस बच्चों के सभी के औसत खर्च से बहत्तर हजार रुपये ज्यादा खर्च किया, यानी सभी का औसत ए है तो लड़के ने ए प्लस बहत्तर हजार रुपये ज्यादा खर्च किया। बहुत बढ़िया जी। अब मेरे बेटे थोड़ा सा दिमाग दौड़ाओ, बुद्धि खोलो कि भैया औसत है कितना, आप कहेंगे ए, खर्च कितना किया है? ए प्लस बहत्तर हजार, कितना ज्यादा खर्च किया? बहत्तर हजार। तो अगर मेरे भाई यहाँ बहत्तर हजार ज्यादा खर्च हुआ है तो आंख बंद करके कम कह दो कि इधर बहत्तर कम हुआ होगा।
क्योंकि औसत का मतलब ये है कि इधर जितना ज्यादा उधर उतना कम, यानी यहाँ एक्स ज्यादा है तो यहाँ एक्स कम होगा, तभी तो average बैलेंस होगा, जीरो होगा। average का मतलब यही होता है। अब मेरे भाई बहत्तर हजार कम कितनों पे जी, नौ पे, तो यानी हर एक में कितने की कमी, आठ हजार की। इसका मतलब हर किसी ने औसत से आठ हजार कम खर्च किया, यानी जो औसत है वो इस तीस से आठ हजार ज्यादा है, तो तीस में आठ हजार जोड़ेंगे तो औसत है आठ हजार तीस। देखो आठ हजार तीस से ही कितना कम है, आठ हजार कम। अब उसने पूछा कि लड़के द्वारा कुल खर्च ज्ञात करो, तो लड़के ने कितना खर्चा किया भाई, ए प्लस बहत्तर हजार, तो ए की वैल्यू कितनी है, आठ हजार तीस। ए का मतलब सभी का औसत आठ हजार तीस, लड़के ने कितना खर्च किया, बहत्तर हजार। जीरो तीन जीरो आठ दो दस सात और एक आठ, यानी अस्सी हजार तीस रुपए मेरे भाई लड़के ने खर्च किया, अस्सी हजार तीस रुपए लड़के ने खर्च किया। कह रहा जी नौ व्यक्तियों में से प्रत्येक आठ व्यक्ति, नौ व्यक्तियों में से आठ व्यक्ति प्रत्येक अपने खाने पर eight percent spend rupees thirty each. कहता आठ आदमी है, इन्होंने हर एक ने अपने खाने पे तीस तीस रुपए खर्च किया है, तीस तीस रुपए खर्च किया है। हाँ जी, तो जो एक मेंबर रह गया, यानी जो नाइन्थ मेंबर है, नौ नहीं नाइन्थ मेंबर, नौवां आदमी, कहता उसने सभी के औसत से बीस अधिक खर्च किए, यानी सभी का औसत ए है तो इसने ए प्लस बीस खर्च किया। तो कहता है सभी व्यक्तियों द्वारा खर्च धन ज्ञात करें। तो मेरे बेटे ऐसे सोचिए, होना चाहिए औसत ए है, ए प्लस बी कितना ज्यादा खर्च किया, बीस, तो अगर यहाँ बीस ज्यादा है तो यहाँ बीस कम होगा, और यहाँ बीस कम किया होगा कितनों पे, आठ पे, तो आठ से भाग दोगे तो आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस, यानी दो पॉइंट पाँच कम खर्च किया गया, यानी औसत से दो पॉइंट पाँच कम, यानी औसत में दो पॉइंट पाँच घटाएंगे तीस, तो तीस में दो पॉइंट पाँच जोड़ेंगे, यानी औसत होगा बत्तीस पॉइंट पाँच, यानी हर एक का औसतन खर्च है बत्तीस पॉइंट पाँच। तो कह रहा है टोटल खर्चा बताओ, तो भाई औसतन खर्च है बत्तीस पॉइंट पाँच, लोग कितने हैं, आठ और एक नौ, ये एक ही आदमी है, नौ नहीं है, ये आठ यहाँ एक है, यहाँ नाइन्थ है, तो नौ आदमियों का खर्चा नौ पाँच पैंतालीस, नौ दूनी अठारह और चार बाईस, नौ तीस सत्ताईस और दो उनतीस, दो सौ बानवे पॉइंट पाँच जीरो रुपीज। हाँ या ना मेरे भाई, समझे? आइए मेरे बच्चे, बहुत ही प्यारा सवाल, SSC CGL मेंस का क्वेश्चन है। यहां पता चलेगा कि आपने जो average सीखा उसमें एज घटानी बढ़ाने का कितना कॉन्सेप्ट आपको आया है। देखिए कह रहा है किसी कक्षा में तीस छात्रों की औसत आयु चौदह साल चार महीने है। तीस बच्चे मेरे बच्चे, कितने बच्चे, तीस बच्चे, थर्टी स्टूडेंट। कहता है तीस बच्चों की औसत आयु चौदह साल चार महीने, चौदह साल चार महीने, बहुत बढ़िया। पांच नए बच्चे दाखिला होने के कारण कहता है पूरी क्लास का संयुक्त औसत तेरह साल नौ महीने हो जाता है।
कहता है पाँच बच्चे नए आ गए जिस कारण सभी का औसत तेरह साल नौ महीने हो गया। कहता पाँच नए छात्रों में जो सबसे छोटा छात्र था उसकी उम्र नौ साल ग्यारह महीने। तो पाँच में जो सबसे आ, क्या बोलेंगे एल्डर या यंगर, पाँच में से जो यंगर स्टूडेंट था, वाई माने छोटा, यंगर स्टूडेंट था, उसकी उम्र कहता है नौ साल ग्यारह महीने, नौ साल ग्यारह महीने। तो पाँच में से एक यंगर जो स्टूडेंट था, सबसे छोटा जो स्टूडेंट था, उसकी उम्र थी नौ साल ग्यारह महीने। तो बचे कितने? चार। तो चार नए स्टूडेंट और हैं, चार नींव और बच गए, एक नींव तो यहां हो गया, चार ही हो गए। तो कहता है कि भैया जो शेष चार नए छात्र उनकी औसत आयु ज्ञात करें। आपका पहला काम ये होना चाहिए कि सवाल को दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ें। मेरे बेटे अरिथमेटिक है, जब तक आप लैंग्वेज से गो थ्रू नहीं होंगे तब तक सीखेंगे नहीं। उसके बाद फिर करने का प्रयास करिए रोक के। आइए मेरे दोस्त, अब चुटकियों का खेल चुटकियों में उड़ाएँगे। बेटे अभी सिखाया था तेरह साल नौ महीने में चौदह साल चार महीने, भाई होना चाहिए तेरह साल नौ महीने है, चौदह साल चार महीने, कितना ज्यादा है सर ये नहीं आता तो घटाओ भाई, चौदह साल चार महीने में से तेरह साल नौ महीने घटाओ। पीछे प्रैक्टिस जिसने की वो समझ गया कि चौदह में से एक गया तेरह साल बचा, एक साल यहाँ लिया तो बारह महीने और चार महीने सोलह, सोलह महीने हो गया सात महीने। यानी जो समझदार होगा वो ये कहेगा कि सर देखो चौदह चार में से तेरह नौ नहीं घट रहा, चार में से नौ नहीं घट रहा, तो चौदह की जगह तेरह साल और बारह महीने या सोलह महीने, तेरह साल सोलह महीने में से तेरह साल नौ महीने घटाएँगे बचेगा सात महीने। यानी ये औसत से सात महीने ज्यादा है। कितने बच्चों पे जी? तीस बच्चों पे। तो ये औसत से कुल मिला के दो सौ दस महीने ज्यादा हो गया। बहुत सुंदर सर, बहुत सुंदर, मजा आ गया ये बात, आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। अगली बात आई सर, ये बताइए ये औसत से कितना कम? तो तेरह साल नौ महीने होना चाहिए, है नौ साल ग्यारह महीने, तो कितना कम है? जो बावले बच्चे हैं वो ऐसे करेंगे, तेरह साल नौ महीने होना चाहिए, है नौ साल ग्यारह महीने, भाई कम है ना ये तो, तो कितना कम है निकालो, तेरह की जगह बारह साल करो, एक साल यहाँ ले आओ, तो बारह नौ इक्कीस, इक्कीस में से ग्यारह गया दस महीने, और बारह में से नौ गया तीन साल। तो ये बेसिकली औसत से कितना कम है मेरे बच्चे? तीन साल दस महीने। अब एक साल में कितने महीने? बारह, तो तीन साल में छत्तीस महीने और दस महीने ये तीन, एक साल में बारह तो तीन साल में छत्तीस महीने, दस महीने, छत्तीस और दस छियालीस महीने। यानी मेरे भाई ये औसत से छत्तीस और दस छियालीस महीने कम, आराम से समझो, ये औसत से छियालीस महीने कम। तो मेरे बेटे ये दो सौ दस महीने ज़्यादा, ये छियालीस महीने कम, दो सौ दस ज़्यादा छियालीस कम, अभी भी कितना ज़्यादा हो रहा है? तो आप कहेंगे सर एक सौ चौंसठ महीने ज़्यादा हो रहा है, यानी अभी भी एक सौ चौंसठ महीने ज़्यादा हो रहा है। अगर ये एक सौ चौंसठ महीने ज़्यादा मेरे बेटे, तो इसे एक सौ चौंसठ महीने कम करना होगा, और एक सौ चौंसठ महीने कितनों पे कम करना होगा? चार नए बच्चों पे। तो हर एक पे कम करेंगे, चार चौक सोलह, चार एकम चार, इकतालीस महीने कमी करनी होगी, यानी इनकी उम्र औसत से इकतालीस महीने कम होगी। अब इकतालीस महीने को साल बनाएँगे तो बारह से भाग देंगे, तो बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तीस छत्तीस, तो तीन साल तो सीधा सीधा बन गया, बारह तीस छत्तीस, छत्तीस महीने में तीन साल बचे कितने महीने? पांच महीने, यानी तीन साल पांच महीने की औसत से कमी होगी। तो नौ में से पांच गया चार महीने और तेरह में से तीन गया दस साल, यानी इनकी उम्र दस साल चार महीने होगी, दस साल चार महीने। समझे कि नहीं? फिर से समझाता हूं।
कह रहा भाई तीस बच्चे थे, उनकी औसत थी चौदह साल चार महीने, पांच और आगे तो सबकी औसत होगी तेरह साल नौ महीने। इन पांच में एक बच्चा जो सबसे छोटा था उसकी थी नौ साल ग्यारह महीने। तो सवाल में पूछ रहा है कि जो चार नए बच्चे और रह गए उनकी औसत आयु बताइए। तो आपका जवाब इस तरह से होना चाहिए कि सर औसत है कितनी, तेरह साल नौ महीने, यहाँ है चौदह साल चार महीने, कितना ज्यादा है तेरह साल नौ महीने से, तो घटाओगे तो देखो इधर तेरह साल और यहाँ बारह चार सोलह महीने, तो तेरह साल सोलह महीने या तेरह साल नौ महीने कितना ज्यादा था, सात महीने। सात महीने कितने बच्चों पे, तीस पे, दो सौ दस, दो सौ दस महीने ज्यादा। ये कितना कम है, छियालीस महीने कम, अभी भी एक सौ चौसठ महीने ज्यादा, एक सौ चौसठ ज्यादा। तो average दे रखा है तो बैलेंस करना पड़ेगा जीरो, तो यहाँ एक सौ चौसठ कम, कितनों पे जी, चार नए बच्चों पे, तो इकतालीस महीने की कमी। इकतालीस महीने के साल बनाएंगे तो एक साल में बारह महीने होते हैं, तो बारह तीन छत्तीस, छत्तीस महीने तक तीन साल हो गया, बचा कितना, पांच महीने। यानी इनकी जो उम्र होगी वो औसत से तीन साल पांच महीने कम, तो तेरह साल नौ महीने में से तीन साल पांच महीने घटाएंगे तो आएगा दस साल चार महीने। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही सवाल है, दस साल चार महीने मेरे प्यारे बच्चों मेरा बिल्कुल सही सवाल है। अब हम आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों टाइप फोर में। टाइप फोर में क्या होगा कि जो मिसिंग नंबर होगा, टाइप थ्री में हमने देखा कि मिसिंग नंबर निकालना है, लेकिन टाइप फोर में क्या होगा कि मिसिंग नंबर बहुत सारे होंगे और उन नंबर्स के बीच में आपस में कोई रिलेशन दे रखा होगा, गठजोड़ दे रखा होगा, तो लुप्त संख्याओं के बीच में जो संबंध होगा उस संबंध को तराशना है। आइए, लेकिन इससे पहले मैं एक चीज जानना चाह रहा हूं कि अगर मैं आपको तीन नंबर लिख दूं या चार लिख दूं, एक्स एक्स माइनस छह, एक्स प्लस ग्यारह, एक्स माइनस दो, एक्स माइनस तीन, और यहां पे भी एक्स की जगह एक्स प्लस एक लिख दूं। अब मैं जानना चाहूं कि यार मुझे इन सबका औसत निकाल के बताओ क्या होगा। आप कहोगे सर इनका औसत तो सिखाया आपने, अपनी तरफ से कुछ भी मान लो, तो सर बेटर मैं यहाँ एक्स मान लूं तो ये कितना ज्यादा, एक ज्यादा, ये छह कम, ये ग्यारह ज्यादा, ये तीन कम, तो देखो सर छह और तीन नौ कम, ग्यारह और एक बारह ज्यादा, तो बारह में से नौ गया, अभी भी तीन ज्यादा। अब तीन ज्यादा औसत मैंने माना है, दे नहीं रखा था, माना है, तो औसत से तीन ज्यादा करना होगा, कितनों पे, चार पे, यानी औसत में जीरो पॉइंट सात पांच की वृद्धि करनी है, यानी नया औसत एक्स जमा जीरो पॉइंट सात पांच होगा। समझते हैं भाई बात को। अब आ जाइए सवाल पे। ये एक बेसिक लिया है, इसके बाद फिर रिलेशन ले रहे हैं। कहते हैं नौ आंकड़ों का औसत सतासी, पहले पांच आंकड़ों का, कहते हैं पांच नंबर है, इन पांच नंबर का जो औसत है वो उनासी, बहुत बढ़िया। अगले तीन आंकड़ों का औसत बानवे, अगले तीन नंबर का जो average है वो नाइन्टी टू है, तो पांच तीन आठ, एक नंबर बच गया। तो कहता वो एक नंबर जो होगा वही नौवां नंबर होगा, नाइन्थ नंबर होगा, बिल्कुल। तो कहता नौवां आंकड़ा बताइए क्या होगा अगर सभी का औसत सतासी, तो हम कहेंगे यार होना चाहिए सतासी, है कितना उनासी, कितना कम है आठ, पांच पे चालीस कम होना चाहिए सर, पांच ज्यादा, तीन पे पंद्रह ज्यादा, तो पंद्रह कम चालीस कम, पंद्रह ज्यादा चालीस कम यानी पैंतीस कम या पच्चीस कम, आप कहेंगे जी पच्चीस कम है, तो औसत जो भी होगा वो उससे पच्चीस ज्यादा होगा नौवां आंकड़ा, है ना, नहीं है, ठीक है, चालीस पंद्रह, ठीक है, पच्चीस कम है तो पच्चीस ज़्यादा होगा, सतासी में पच्चीस जोड़ा सात पाँच बारह, आठ दो दस और ग्यारह, यानी ये आंकड़ा एक सौ बारह होगा। नौवां आंकड़ा जो होगा मेरे भाई वो क्या होगा, एक सौ बारह। ठीक है जी, अब इससे आगे रिलेशन के क्वेश्चन। आइए मेरे बच्चे सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे the average of twelve number is thirty nine, बारह संख्याओं का औसत उनतालीस है, बारह संख्याओं का औसत उनतालीस है। The average of the last five number is thirty five and that of the first four number is forty. कितनी संख्या है जी, बारह संख्या है। कहते हैं उसमें आखिरी पांच नंबर का औसत, लास्ट फाइव नंबर का जो average है वो पैंतीस है, बहुत सुंदर। And that of the first four number, और पहले चार नंबर का जो औसत है मेरे बच्चे वो चालीस है। पहली चार संख्याओं का औसत चालीस है, आखिरी पांच संख्याओं का औसत पैंतीस है। The fifth number is six less than the sixth number and five more than the seventh number. अब भैया चार और पांच कितनी होगी, नौ, नंबर कितना था बारह, तो चार नंबर हो गए तो यहाँ फिफ्थ नंबर आएगा, आपने कहा ओके, यहाँ फिफ्थ नंबर आएगा, यहाँ फिफ्थ नंबर आएगा, यहाँ सिक्स्थ नंबर आएगा और यहाँ सेवंथ नंबर आएगा। ठीक है जी, इन पे चर्चा करते हैं पहले। कहते हैं इन बारह की बारह संख्याओं का औसत थर्टी नाइन, पहली लाइन में क्लियर है। अब इनके बीच में क्या रिलेशन है इसको बाद में पढ़ेंगे, यानी ये जो लाइन है the fifth number B C this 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 and five more than that seven, इसको बाद में पढ़ेंगे, इसे बाद में पढ़ेंगे। पहले जो मेन चीज है कि इसका औसत निकालना उस पर आते हैं। तो अब ये बताइए औसत होना कितना चाहिए, उनतालीस है, कितना चालीस, कितना ज्यादा एक ज्यादा, कितनों पे चार पे होना चाहिए, उनतालीस है पैंतीस, कितना कम चार कम, पांच पे बीस। तो मेरे बेटे ये बीस कम है, ये चार ज्यादा है। तो अभी भी देखोगे तो जीरो करने के लिए क्या करना होगा, बीस और चार सोलह कम आ रहा तो इसे सोलह बढ़ाना होगा, और सोलह कितने नंबर पे बढ़ेगा, एक दो तीन पे, तो तीन से बढ़ाएंगे तो ये आएगा पांच सही एक बटे तीन, यानी इन तीन संख्याओं का औसत सभी के औसत से पांच से एक बटे तीन ज्यादा होगा, उनतालीस और पांच चवालीस, यानी इन सब का औसत चवालीस सही एक बटे तीन। सबसे पहला काम हमारा ये होना चाहिए कि भैया इन तीन संख्याओं का औसत क्या होगा जो मिसिंग है, जिसके बारे में विशेष चर्चा वो करना चाह रहा। तो सबसे पहला काम इन पे, तो भैया होना चाहिए उनतालीस है पैंतीस इतना कम होना चाहिए, उनतालीस है चालीस इतना ज्यादा, अभी भी इतना कम, मतलब अभी भी सोलह कम था तो इसे सोलह ज्यादा करना होगा तभी तो जीरो होगा, सोलह चार बीस माइनस बीस जीरो हो गया, तो सोलह ज्यादा कितनों पे, एक दो तीन पे, तो औसतन पांच सही एक बटे तीन की वृद्धि करनी होगी। अब मेरे बच्चों लड़ाई आ गई, ध्यान देना, अब इनकी जरूरत ही नहीं, अब तो इनमें आपस में संबंध जानना चाह रहा है। अब पहली लाइन पढ़िए जो मैंने अंडरलाइन की हुई है। सवाल में कह रहा था fifth number is six less than the sixth number. पांचवा जो संख्या है वो छठे से छह कम है, पांचवी जो संख्या है वो छठे से छह कम है, and five more than the seventh number. कह रहा पांचवी जो संख्या है मेरे भाई छठी संख्या से छह कम है। The fifth number is six less than the sixth number. कहता है छठी संख्या से छह कम है, यानी अगर पांचवी संख्या एक्स है तो छठी एक्स प्लस छह होगी। आपका ये छह कम थी तो देखना ढक्कन छह ही तो कम है अभी भी। और कह रहा पांचवी जो संख्या है वो सातवीं संख्या से पांच ज्यादा है। कहता है पांचवी जो संख्या वो छठी से छह कम है और सातवीं से पांच अधिक है। कहता है पांचवी संख्या सातवीं से पांच अधिक है, यानी इस नंबर से ही पांच ज्यादा थी, नंबर एक्स माइनस पांच होगा, तभी तो बेटा ये पांच ज्यादा होगी। आप कहेंगे ओके रिपोर्ट है सर। अब मेरे बच्चों वही सवाल आ गया कि तीन आंकड़े हैं, एक एक्स है, एक एक्स प्लस छह और एक एक्स माइनस पांच, इनका औसत है चवालीस सही एक बटे तीन। तो कह रहा है जी एक्स की वैल्यू बताओ क्या होगी। तो देखो मेरे दोस्त मेरे भाई इस बात पे आओ, अगर मैं इनका औसत निकालने को कहूं कि भाई इनका औसत बताओ तो आप क्या कहोगे इनका औसत निकालने का तरीका कि सर अपनी तरफ से कुछ औसत मान लीजिए, मान लिया एक्स है तो ये तो जीरो है, ये कितना ज़्यादा छः है, ये कितना कम पाँच है, तो कुल मिला के अभी भी कितना ज़्यादा बन रहा है एक है, कितनों पे एक दो तीन पे तीन से भाग देंगे, यानी नया जो औसत होगा वो एक्स जमा एक बटे तीन होगा, यानी इन तीनों आंकड़ों का औसत एक्स जमा एक बटे तीन होगा, या फिर इन जोड़ के तीन से भाग दे लो, जबकि एक्चुअल में औसत दे कितना रखा है इन तीनों का चवालीस सही एक बटे तीन, तो ये चवालीस सही एक बटे तीन, और इसका मतलब जानते ही होंगे मिक्स फ्रैक्शन का, चवालीस एक बटे तीन का लो या प्लस वन बाई थ्री है, तो वन बाई थ्री से वन बाई थ्री कैंसिल, उधर जाएगा माइनस का, तो एक्स की वैल्यू फोर्टी फोर आ गई। और अगर एक्स की वैल्यू चवालीस आ गई बेटे तो ये चवालीस है, ये चवालीस और छः पचास है, और चवालीस में पाँच क्या उनतालीस है। आपसे सवाल में पूछ रहा है छठी और सातवीं संख्या का औसत, छठी और सातवीं संख्या का औसत, तो छठी संख्या पचास है, सातवीं संख्या उनतालीस है। कहता जी औसत बताओ, दोनों को जोड़ के दो से भाग दे दो, नवासी नवासी का आधा करोगे कितना आएगा भाई चवालीस पॉइंट पाँच। ये आपसे सवाल में पूछ रहा है, तो option B is your right answer, option B is my dear student is your right answer. समझे क्या आप मेरी बात समझ पाए कि नहीं, जल्दी से बताओ मेरे दोस्तों। आइए आइए मेरे बच्चे, सवाल में कह रहा है नौ आंकड़ों का the average of nine data is seventy nine, the average of first two data is this and the average of the next four data is this, find the relation between eighth seventh and ninth. Okay आइए आइए मेरे बच्चे ध्यान से देखिए, सवाल में कह रहा है नौ आंकड़ों का औसत होना चाहिए, the average of first two data, पहले दो आंकड़ों का औसत सवाल ने कहा है कितना है सेवेंटी फाइव, next four data and the average of next four data is 87। तो टोटल डाटा कितने भाई? 9, और सबका average कितना है? 79। तो भैया 2 और 4 6 हो गए, तो बच्चा यहाँ सेवंथ डाटा होगा, यहाँ एट्थ होगा और यहाँ मेरे भाई नाइन्थ डाटा होगा। इनका औसत हमें निकालना है सबसे पहला काम। तो आप ये देखो मेरे भाई, होना चाहिए 79 है, 75 कितना कम है सर? 4 की कमी है, कितनों पे सर? 2 पे, तो औसतन 8 की कमी होना चाहिए भैया। 79 है, 87 कितना ज़्यादा? 8 ज़्यादा, कितनों पे? 4 पे, तो 32 ज़्यादा, तो 32 ज़्यादा 8 कम, अभी भी 24 ज़्यादा, तो इसका मतलब यहाँ 24 की कमी करनी होगी, और 24 की कमी कितने आंकड़ों पे? 1 2 3 पे, यानी औसतन 8 की कमी करनी होगी। तो इकहत्तर, उनासी में से 8 गया मेरे भाई, आया 71, यानी इन तीन आंकड़ों का औसत 71 होगा। पहली बात, सेवंथ, एट्थ और नाइन्थ तीनों डाटा का average होगा 71। पहला काम तो आपको ये करना ही होगा। अब अगले काम पे आते हैं कि सर अब हमें इनकी जरूरत नहीं, अब हमें इन्हीं से लड़ना है। सवाल में कह रहा है क्या, if the eighth data is 5 more than seventh, कहता है आठवां आंकड़ा सातवें से 5 अधिक है, ये एक्स है तो ये एक्स प्लस 5 है, ठीक है जी। If the eighth data is 5 more than seventh data and 1 more than nine data, और कहता है आठवां जो आंकड़ा है वो नौवें से एक ज्यादा, तो ये एक्स प्लस 5 है, तो इससे एक ज्यादा है तो ये एक्स प्लस 4 होगा, तभी तो इससे एक ज्यादा हो गई। कह रहा जी औसत बताओ। तो मेरे बेटे जरा ध्यान देना, इन तीनों आंकड़ों का औसत निकालना है तो क्या तरीका होगा, आप खुद सोचो। मूर्ख से मूर्ख बालक भी बताएगा इनका औसत। कहेगा जी मान लेते हैं एक्स है, ये 0 ज़्यादा, ये 5 ज़्यादा, ये 4 ज़्यादा, मन ही मन में सोचो तो कुल मिला के 9 ज़्यादा, 9 ज़्यादा कितनों पे? 1 2 3 आंकड़ों पे, तो औसत में 3 का इंक्रीज होगा, यानी नया औसत होगा एक्स प्लस 3। यानी अगर इनका औसत निकालेंगे तो आएगा एक्स प्लस 3, जबकि औसत दे रखा है 71, एक्स की वैल्यू आ गई 68। कह रहा नौवां बताओ, तो 68 और 4 72, तो नौवां आंकड़ा होगा 72, नाइन्थ डाटा होगा मेरे बच्चे 72। हाँ जी, नौवां आंकड़ा होगा मेरे भाइयों 72। क्या आप सहमत है? बहुत सुंदर। देखिए मेरे दोस्त, सवाल में कह रहा है the average of 8 number is 20, the average of first two number, पहली दो संख्याओं का औसत फर्स्ट टू नंबर इज 15.5, कहता है ये 15.5 है, and the average of next 3 number, अगले 3 नंबर का औसत 21:1/3 है, तो 3 और 2 5, बचे कितने नंबर भाई? 3 नंबर, 3 नंबर बच गए। कौन कौन से? सिक्स्थ, सेवंथ और एट्थ। और कहता है इन सभी नंबर का जो औसत है, आठों नंबर का औसत वो 20 है। तो हमारा पहला काम ये होगा कि इन तीनों का औसत निकालें। तो भैया होना चाहिए 20 है कितना? 15.5, 4.5 की कमी है मेरे बेटे, कितने पे? 2 पे, तो यानी 9 की कमी है। ये 20 से 1 से 1/3 ज्यादा, सोल्व करोगे तीन कम तीन और एक चार बटे तीन ज़्यादा, कितने आंकड़ों पे? तीन पे, तो ये चार ज़्यादा। तो मेरे बेटे नौ कम चार ज़्यादा, अभी भी कितना कम? पाँच। तो अगर यहाँ पाँच की कमी है मेरे भाई तो यहाँ पाँच का इंक्रीज करना होगा, आप कहेंगे बिल्कुल। कितनों पे? एक दो तीन पे, यानी यहाँ औसतन एक सही दो बटे तीन का इंक्रीज है। तो भैया बीस में एक सही दो बटे तीन जोड़ेंगे तो आएगा इक्कीस सही दो बटे तीन, इक्कीस सही दो बटे तीन, इक्कीस सही दो बटे तीन का मेरे प्यारे बच्चों यहाँ औसत होगा छठी सातवीं और आठवीं संख्या, छठी सातवीं और आठवीं संख्या में इक्कीस सही दो बटे तीन का औसत होगा। अब देखिए, अब सवाल में खुद ही कह रहा है क्या, if sixth number is four and seven less than by, if the sixth number is four and seven less by, if the sixth number is four and seven less than by seventh and eighth number, कहता है जो छठी संख्या है वो सातवीं और आठवीं से चार और सात कम है, तो इसे एक्स मान लो तो सातवीं एक्स प्लस फोर हो जाएगी और भैया ये हो जाएगी एक्स प्लस सेवन। ये तो कह रहा है कि छठी संख्या इससे चार कम है, इससे सात कम है, हो गया। अब आओ मेरे दोस्त, अब हमें मतलब है किससे? इन तीन से, बाकियों से नहीं। अब कैसे सोल्व किया जाए? तो बेटा ऐसे सोचो, इनका औसत निकालना होगा तो क्या आएगा, एक्स मान लेते हैं एक्स है, ये चार ज़्यादा सात ग्यारह ज़्यादा, तो ग्यारह कितनों पे ज़्यादा? तीन पे, तो नया औसत हो जाएगा ग्यारह बटे तीन जोड़ोगे इसमें तो तीन तीन नौ, दो बटे तीन ज़्यादा, यानी नया औसत मेरे भाई एक्स प्लस तीन बटे तीन सही दो बटे तीन ज़्यादा होगा। ये होगा नया औसत, जबकि नया औसत है कितना? इक्कीस सही दो बटे तीन। तो भैया इक्कीस में से तीन गया मेरे भाई कितना बचा? अट्ठारह, सीधा आंसर आ गया अठारह। पूछ रहा आठवीं संख्या क्या था, तो अट्ठारह और सात पच्चीस, आठवीं संख्या होगी मेरे भाई पच्चीस। कितनी? पच्चीस। आइए मेरे बच्चे, सवाल में कह रहा है चालीस विद्यार्थियों की औसत ऊंचाई एक सौ तिरसठ, टोटल चालीस बच्चे, इनकी हाइट है एक सौ तिरसठ। कहता है किसी खास दिन तीन बच्चे ए बी और सी, ए बी और सी, कहता है तीन बच्चे एब्सेंट हो गए ए बी और सी, और सी सैंतीस, तो ये तीन हटा देते हैं तो चालीस में से तीन गए तो बच्चे कितने? सैंतीस। तो कहता है जी जो सैंतीस स्टूडेंट है इनकी औसत हाइट जो है वो एक सौ बासठ हो गई। देखो मेरे भाई, सबसे पहले आपको इन तीन का औसत निकालना होगा। कैसे निकलेगा? सोचो सभी का चालीस का औसत एक सौ तिरसठ है, होना चाहिए एक सौ तिरसठ है, एक सौ बासठ कितनी कमी? एक की, कितनों पे? सैंतीस में। यानी अगर यहाँ सैंतीस कम है तो यहाँ सैंतीस बढ़ाना होगा। सैंतीस कितनों पे बढ़ाओगे? एक दो तीन बच्चों पे, तो बारह सही एक बटे तीन का इंक्रीज करना होगा। तो एक सौ तिरसठ में बारह से एक बटे तीन जोड़ोगे मेरे बच्चे तो आएगा एक सौ पिचहत्तर सही एक बटे तीन, यानी इन तीनों का औसत मेरे भाई एक सौ पिचहत्तर सही एक बटे तीन होगा। ठीक है जी। सवाल में कह रहा है ए और बी दोनों की ऊंचाइयाँ बराबर है, सी की ऊंचाई ए से दो सेंटीमीटर कम है, कहता है सी की हाइट ए से दो कम है, और हमसे पूछ रहा है ए की वैल्यू बताओ, तो ए की एक्स मान लो, बी की भी एक्स मान लो, तो सी की हाइट ए से दो कम है यानी एक्स माइनस टू।
अब मेरे बच्चे हमारा जो मतलब है इन तीन आंकड़ों से, बाकी सारी कहानी से नहीं। कैसे निकालें देखिए ध्यान से। मेरे बेटा होना चाहिए कितना, मान लेते हैं एक्स इन तीनों का औसत, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ दो कम है तो दो की कमी कितनों पे, एक और एक दो और एक तीन पे, तो दो बटे तीन की कमी, यानी नया औसत एक्स माइनस दो बटे तीन होगा। अगर आपको ये औसत निकालने में दिक्कत है तो आप खुद ही सोचिए, एक्स है, एक एक्स है और एक एक्स माइनस दो है। मैंने शुरुआत की टाइम पे ही ये चीज समझाई है average की पहले पॉइंट पे ही कि भाई रो डाटा का average कैसे निकाला, अपनी मर्जी से कोई भी औसत मान लीजिए, मैंने मान लिया एक्स है तो ये कितना कम ज्यादा जीरो, ये कितना कम ज्यादा जीरो, ये कितना कम दो, तो कुल मिला के कितने की कमी, दो की, कितनों पे, एक दो तीन पे, तो नया औसत एक्स माइनस दो बटे तीन होगा। कुछ है ही नहीं सवाल में। जबकि असलियत में एक्चुअल में औसत है कितना, एक सौ पिचहत्तर सही एक बटे तीन, इसे लिखेंगे तो एक सौ पिचहत्तर जमा एक बटे तीन लिख देंगे। अब माइनस दो बटे तीन इधर लाओगे किसका हो जाएगा, प्लस का, तो दो बटे तीन और एक बटे तीन, तीन बटे तीन, तीन बटे तीन कट के एक, एक सौ पचहत्तर और एक, एक सौ छिहत्तर, तो एक्स की वैल्यू आ गई वन सेवेंटी सिक्स। तो ये जो नंबर है ये वन सेवेंटी सिक्स है। तो जो पहली संख्या है यानी जो ए है या जो नंबर ए है या जो लड़का ए है, स्टूडेंट ए, उसकी हाइट वन सेवेंटी सिक्स है। आइए मेरे बच्चे, बहुत प्यारा सवाल है, सुनिए। कहता है चार आदमी है, ए बी सी और डी, ए बी सी और डी, ए बी सी और डी। कहता है इन चारों आदमियों का औसत वजन है चालीस किलोग्राम। ऐसा मैं नहीं सवाल कह रहा है। कहता है यदि ई को भी इसमें शामिल कर दे, एक नया आदमी लिया है ई, तो कहता है फिर सभी का औसत वजन एक किलोग्राम बढ़ जाएगा, यानी चालीस की जगह हो जाएगा इकतालीस किलो। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, सवाल कह रहा। कहता है ए बी सी डी का चालीस है, ई को भी शामिल कर लोगे तो वजन कर ले तो वजन एक किलोग्राम बढ़ जाता है सभी का। ठीक है, बस इतनी ही लाइन पे आओ। एक तो औसत वजन, तो औसत वजन एक किलोग्राम बढ़ जाता है। जिस जगह अंडरलाइन किया केवल इन्हीं लाइनों पे आओ। In new person E is also include in the group, then the average weight of the group is increased by one kilogram. बस इतने में। तो भाई ई का वेट बताओ क्या होगा? तो आप कहोगे सर होना चाहिए कितना, इकतालीस है, चालीस कितने की कमी, एक की है, कितनों पे, एक दो तीन चार पे, तो औसत यहाँ चार की कमी है तो यहाँ चार इंक्रीज करना होगा, तो इकतालीस में चार जोड़ा पैंतालीस किलो। क्या आप यहाँ तक की बात से सहमत हैं कि ई का वजन पैंतालीस किलोग्राम? आपने कहा सर बिल्कुल मान लेते हैं कि ई का वजन पैंतालीस किलोग्राम, ई का वजन पैंतालीस किलोग्राम में हम मान लेते हैं। अब अब सर एक बात करिए, अगर ई का वजन पैंतालीस है तो सवाल ये कह रहा है क्या कहता है भाई इस वाले ग्रुप में ए बी सी डी ई जो ग्रुप था, अगर इसमें हम ए की जगह एफ को लेकर आ जाए, ए की जगह एफ को लेकर आ जाए, यानी ए को हटा के एफ शामिल कर दे, तो एफ बी सी डी ई, तो कहता है पाँच व्यक्तियों का नया औसत वजन बयालीस हो जाएगा। कहते हैं इन पाँच व्यक्तियों का औसत वजन बयालीस किलोग्राम हो जाएगा, पाँच व्यक्तियों का औसत हो जाएगा बयालीस किलोग्राम। तो कह रहा है बी सी डी एफ, इन चारों का औसत बताओ कितना होगा। तो मेरे बच्चे अब यहाँ ये समझिए ई का वेट कितना है पैंतालीस, तो भैया है पैंतालीस ई का वेट है। तो कह रहे हैं इन चारों का औसत बताओ, तो आसान है निकालना, मिसिंग डाटा चार दे दिए इस बार, तो कैसे करें, होना चाहिए बयालीस है, पैंतालीस कितना ज्यादा तीन, तो अगर ये तीन ज्यादा है तो यहाँ तीन की कमी होगी कितनों पे, एक दो तीन चार पे, तो चार तीन से भाग दोगे तो जीरो पॉइंट सात पांच की कमी होगी, यानी औसत में जीरो पॉइंट सात पांच कम, यानी बयालीस से जीरो पॉइंट सात पांच घटाएँगे तो इनका औसत आएगा इकतालीस पॉइंट दो पांच किलो। और यही आपसे पूछा है कि भैया इन चारों का औसत बताइए, तो आंसर होगा इकतालीस पॉइंट दो पांच किलो, इकतालीस पॉइंट दो पांच किलो मेरे प्यारे। ये मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, नन्हे मुन्ने बच्चों मेरा सही आंसर होगा forty one point two five. देखो मेरे भाई अब हम आ रहे हैं टाइप फाइव पे। टाइप फाइव में क्या है कि रेशियो दे रखा होगा कुछ नंबर का और फिर उनमें average निकलवा रहा होगा। जैसे अगर मैं चर्चा करूं इस सवाल में, कह रहा है तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरी संख्या की दो गुनी और तीसरी संख्या की तीन गुनी। कहते हैं तीन संख्या, ये पहली संख्या मेरे बच्चे, ये दूसरी संख्या और ये तीसरी संख्या। कह रहा है जी पहला जो नंबर है वो दूसरे का डबल है, यानी दूसरे का डबल है, और पहला जो नंबर है वो तीसरे का तीन गुना है। तो मेरे प्यारे बच्चों आप ऐसे में करा क्या करेंगे, पहला नंबर इसका डबल है, इसका तीन गुना है, तो करिए क्या, दो और तीन का एलसीएम छह, इस नंबर को छह मान लीजिए। अगर ये दूसरे वाले का डबल है तो छह का मतलब किसी नंबर का डबल करके छह आया तो इसका ये नंबर क्या होगा तीन, और इस नंबर का तीन गुना करके छह आया तो ये नंबर क्या होगा दो, यानी पहली दूसरी और तीसरी संख्याओं का जो अनुपात होगा वो छह अनुपात तीन अनुपात दो होगा। क्या आप सहमत हैं इतनी बात से? आपने कहा ओके रिजल्ट है सर। अगर ओके रिजल्ट है तो इसको हटाता हूं। अब सवाल में कह रहा है जिन तीनों संख्याओं का औसत निकाला, तो औसत कितना होगा, छह और तीन नौ और दो ग्यारह बटे तीन यूनिट, ये average आया। जबकि दे रखा है औसत उनचास पॉइंट पाँच, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी बटे ग्यारह पलट के तीन, ये आ गया मेरे बच्चे एक यूनिट की वैल्यू। तो कह रहा है पहली संख्या और तीसरी संख्या के बीच का अंतर बताओ, तो पहली संख्या और तीसरी संख्या का अंतर कितना है चार, तो चार यूनिट की वैल्यू हमको बतानी है। ये मेरे बच्चे मेरे सवाल का सही उत्तर। अब देखो यार इसे सोल्व करते हैं, यानी चार यूनिट की वैल्यू बतानी है, तो ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह पंजे पचपन, चार तीन बारह, बारह पंजे साठ और बारह चौक अड़तालीस और छः चौवन, तो आंसर आया चौवन पॉइंट जीरो, यानी चौवन, कि उनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है फिफ्टी फोर। इस सवाल में कह रहा है मेरे दोस्त तीन संख्याओं में जिनका औसत बाईस है, पहली संख्या अन्य दो संख्याओं के योग का तीन बटे आठ है। कहता है जी जो पहला नंबर है वो अन्य दो संख्याओं के योग का तीन बटे आठ है, अन्य दो संख्याओं के योग का, यानी इन दोनों संख्याओं का योग आठ है, तो कह रहा है जी पहली संख्या है तीन, बहुत बढ़िया। कहता है इनका average है बाईस, तो average के लिए तीनों का जोड़ कर लो बटे तीन से भाग, तो तीन और आठ ग्यारह, तीनों संख्याओं का योग ग्यारह है तो average हुआ ग्यारह बटे तीन यूनिट, और average दे कितना रखा है बाईस, तो एक यूनिट की वैल्यू बाईस बटे यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू निकालोगे बाईस divide by eleven by three, by three पलट के ऊपर। पहली संख्या क्या करिए, पहली संख्या कितनी है जी? तीन। तो ग्यारह दूनी बाईस, तीन दूनी छः, तीन अठारह, तो ऑप्शन डी आंसर। अब देखिए मेरे बच्चे, सवाल में कह रहा है there are five numbers where first number is double of second number, पहली संख्या दूसरे की डबल है, and two third of third number, और तीसरी संख्या की टू थर्ड है। The average of five number is sixty, the sum of the remaining two number is one twenty, find the value of third number. आओ मेरे बच्चे, कहता जी पांच संख्याएं, जब पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी और तीसरी संख्या की दो तिहाई। देखिए तीन नंबर लेते हैं पहले, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। जहां पहली संख्या दूसरी संख्या की डबल है और तीसरी संख्या की टू थर्ड है, तो सवाल में कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या की डबल है, यानी दूसरी संख्या एक है तो पहली संख्या उसकी डबल होगी। आपने कहा जी ओके। और तीसरी संख्या की दो तिहाई, और कह रहा है पहला जो नंबर है वो तीसरे नंबर का टू थर्ड है, यानी तीसरा नंबर अगर दो होगा तो पहला नंबर होगा दो। तो ये आ गया मेरे बच्चे रेशो, पहली संख्या दूसरी का डबल है और पहली संख्या तीसरी का टू थर्ड निकाल दिया जी। यहां तक की बात आ गई समझ में, बहुत बढ़िया। पहले इतना समझो। अब देखिए मेरे भाई, तीन संख्याओं कितनी बनी, एक दो है, एक एक, एक तीन यूनिट में, तो टोटल कितना हुआ, तीन और एक चार और दो छह, तो तीन संख्याओं का योग हो गया छह यूनिट। और कह रहा है इसके बाद चौथी संख्या और पांचवी संख्या, दो संख्या ले लो और इनका योग एक्चुअल में दे रखा है कितना, 120, इनका योग दे रखा है 120। तो संख्याएं हो गई पांच, और पांच संख्याओं का कहता है जी औसत है साठ, पांच संख्याओं का औसत है साठ, तो अगर पांच संख्याओं का औसत साठ है तो योग कितना हो गया, साठ गुना पांच। देखिए पहली तीन संख्याओं का योग यूनिट में निकाल लिया, चौथी और पांचवी का योग दे रखा है, पांचों संख्याओं का average साठ है तो टोटल इतना, तो छह यूनिट जो रिप्रेजेंट करेगा साठ पंजे तीन सौ, तीन सौ में से एक सौ बीस क्या एक सौ अस्सी, तो एक यूनिट की वैल्यू आएगी मेरे बच्चे तीस। तो कह रहा है तीसरी संख्या बताओ, तो तीन यूनिट, तीन गुना तीस नब्बे, तो तीसरी संख्या मेरे प्यारे बच्चों क्या होगी, नब्बे होगी। तीसरी संख्या आपकी नब्बे होगी। मेरे प्यारे बच्चों अब ये वीडियो खत्म हुई, अगला सेशन तीन दिन बाद हम रखेंगे। मैं आप सभी से प्रार्थना करूंगा हाथ जोड़कर कि आप अपना फीडबैक जरूर दें, किस जगह पर आपको हम हम में सुधार की ज़रूरत है, किस बिंदु पर आपको ऐसा लगता है कि हमें और किन किन चैप्टर्स पे आपके साथ डिस्कस करना चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, जो रंग सात साल पहले परसेंटेज में जमाया था वही रंग इस चैप्टर में जमाने जा रहे हैं। आप सभी जुड़े रहें और अगली वीडियो का इंतजार करें। धन्यवाद।